Yes, so hello everyone, Hitesh here. Today we're gonna talk about a web series called Lucifer. इस कहानी की शुरुआत होती है लूसीफर से, जिसे स्वर्ग से निकालकर नर्क में भेज दिया जाता है अनंत काल तक शासन के लिए, जब तक कि उसने वेकेशन का नहीं डिसाइड किया होता है। यानी कि अब लूसीफर मॉर्निंग स्टार ने नर्क से निकलकर धरती पर आकर छुट्टियां मनाना स्टार्ट कर दिया होता है। ये बात होती है सन 2016 की। यहाँ पर हमें हेल का डेविल एक इंसानी रूप में दिखाया जाता है और वो अपनी गाड़ी में तेज रफ्तार कहीं आगे जा रहा होता है। तभी पुलिस की नज़र उस पर पड़ जाती है और वो उसका पीछा करते करते उसके पास पहुंचती है। इसी वजह से लूसीफर को अपनी गाड़ी रोकनी पड़ती है। तो लूसीफर पुलिस वाले से कहता है कि आखिर तुम मेरा पीछा क्यों कर रहे हो, मुझसे क्या चाहते हो? तो पुलिस वाला कहता है कि तुम अपनी गाड़ी काफ़ी तेज़ भगा रहे हो, तुमने शहर के रूल्स तोड़े। तो लूसीफर कहता है कि क्या तुमने कभी रूल्स नहीं तोड़े? तब वहाँ पर वो पुलिस वाला हिप्नोटाइज होकर अपनी सारी गुनाह, अपनी सारी सच्चाई उससे कह देता है। हालांकि वो कहना तो नहीं चाहता था, मगर वो उसे ये बता देता है कि मैंने भी कई बार अपनी गाड़ी के रूल्स तोड़े और तेज़ स्पीड में गाड़ी चलाई है, फुल वॉल्यूम में हॉर्न को बजाकर। इस बात से लूसीफर हंसने लगता है और पैसे निकालता है और उसे पूछता है कि क्या तुम्हें पैसे चाहिए? तो पुलिस वाला कहता है कि हाँ, मुझे इसकी ज़रूरत है, मगर नेक्स्ट टाइम से गाड़ी थोड़ी स्लो चलाना। और इसके बाद में लूसीफर एक क्रीपी स्माइल देकर वहां से निकल जाता है और पहुंचता है खुद के बार में। वहां पर हमें हेल की एक और डीमन दिखाई जाती है जिसका नाम होता है मेज़किन, जिसे हर बार लूसीफर मेज नाम से बुलाता है। मेज लूसी से कहती है कि आखिर तुम ये इंसानी काम छोड़कर वापस नर्क में कब जाओगे, क्योंकि वहां पर तुम्हारी ज़रूरत है। तुम मेरी बात क्यों नहीं मान रहे हो, मेरी बात को समझ रहे क्यों नहीं हो? और तभी वहां पर सारा समय धीमा हो जाता है और तभी वहां पर इस कहानी के एक और कैरेक्टर की एंट्री होती है जिसका नाम होता है अमेनडील। वो बेसिकली लूसीफर का भाई होता है और वो उसे धमकाता है। वो कहता है कि हमारे पिता तुम पर ज़्यादा मेहरबान नहीं होंगे, अब अगर तुम्हारी जान बचाना चाहते हो तो जितना जल्दी हो सके वापस से नर्क में आ जाओ, क्योंकि तुम नहीं जानते कि बिना नर्क के देवता के नर्क के अंदर क्या क्या हो रहा है। मगर लूसीफर उसकी कोई बात नहीं मानता और उसे वहां से जाने के लिए कह देता है। इसके बाद में लूसीफर एक लड़की से मिलता है, उसका नाम होता है डलाइला, और वो डलाइला से बातें करने लगता है। तो डलाइला कहती है कि मैं काफ़ी ज़्यादा परेशान हूँ। तब वहाँ पर लूसीफर कहता है कि तुमने तो लाइफ चुनी थी, सेक्स, तस्वीरें और काफ़ी सारा पैसा, अब तुम इनसे परेशान क्यों हो? तो डलाइला कहती है कि कुछ लोग ऐसे हैं जो मुझे परेशान कर रहे हैं, मैं तुम्हारी मदद चाहती हूँ। तो लूसीफर कहता है मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ, लेकिन इसके बदले में मुझे कुछ चाहिए। तो डलाइला कहती है कि वो क्या है? तो लूसीफर कहता है कि मैं बस तुमसे यही चाहता हूँ कि तुम कभी बिखरना मत। और इसके बाद में वो दोनों अपनी गाड़ी में बैठकर कहीं जा रहे होते हैं, मगर तभी एक इंसान उन पर गोलियां चलाना शुरू कर देता है। अब क्योंकि लूसीफर तो इमॉर्टल होता है इसलिए उस पर गोलियों का कुछ असर नहीं होता, मगर वहीं डलाइला जान से मारी जाती है। वहीं कुछ ही दूरी पर उसकी गाड़ी भी टकरा जाती है और वो भी जान से मारा जाता है। लेकिन लूसीफर में उसे फिर से जिंदा करने की ताकत थी और वो उसे फिर से जगाता है और उससे पूछता है कि आखिर तुमने उस पर गोलियां क्यों चलाई? तो वो कहता है कि मैंने उसे पैसों की वजह से मारना चाहा, और ये कहकर वो फिर से मर जाता है। उसी रात वहां पर दो डिटेक्टिव पहुंचते हैं, जिनमें से एक का नाम होता है क्लॉय डेकर और उसके पति का नाम होता है डैन एस्पिनोजा। वो दोनों इसी केस के ऊपर अपनी कार्रवाई कर रहे होते हैं। तो वहां पर क्लोई कहती है कि तुम कोई काम तो मेरे लिए छोड़ो, इस काम को मैं देखना चाहती हूँ, तुम इसके अंदर अपनी टांग मत अड़ाना। और इस हादसे की छानबीन करते हुए वो सीधा पहुंच जाती है लूसीफर के पास में और वो उससे पूछती है कि क्या तुम चश्मदीद गवाह थे उस वारदात के? तो लूसीफर कहता है कि हाँ, ये सारी वारदात मेरे सामने हुई थी।
तो वो कहती है कि गोलियां तो फिर तुम पर भी चली होगी, पर तुम पर उसका असर क्यों नहीं हुआ? तो लूसीफर कहता है कि मैं इमॉर्टल हूँ, न जाने तुम ये इंसान ये बात कब समझोगे। हालांकि उस वक्त क्लोई को उसकी बातें कुछ समझ में नहीं आती है, तो वो उससे कहती है कि इस बारे में मैं तुमसे बाद में बात करूंगी, और ये कहकर वो वहां से चली जाती है। अगले दिन लूसीफर एक शादी को अटेंड करता है जहां पर दो जोड़े आपस में शादी कर रहे होते हैं। तो लूसीफर उस आदमी को धमकाने लगता है, उसका नाम होता है जिमी बार्न्स। वो उससे कहता है कि तुमने पैसों के लालच में तुम्हारी बेस्ट फ्रेंड डलाइला को जान से मार दिया, आखिर तुमने ऐसा क्यों किया? तो वहां पर जिमी कहता है कि आज मेरी शादी है, मेरी शादी को बर्बादी में मत बदलो। मैं जानता हूँ कि उसकी डेथ हुई है, मगर उसकी डेथ का असली रीज़न मैं नहीं, उसकी डेथ का असली रीज़न ट्रू वाइल है। तुम मुझसे जाकर क्यों नहीं बात करते हो? और अब ना चाहते हुए भी लूसीफर को वहां से जाना पड़ता है। इसके बाद में वो सीधा पहुंचता है ट्रू वाइल के पास में और उसे जान से मारने की धमकी देता है और उसे सच उगलवाता है कि आखिर डलाइला ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा था, तुमने उसे जान से क्यों मरवाना चाहा? तब ट्रू वाइल उससे कहता है कि उसकी दिमागी स्थिति बिगड़ी हुई थी, तुम ही जाकर उसकी साइकाइट्रिस्ट से क्यों नहीं पूछती, क्योंकि उसके तो काफ़ी सारे चक्कर चल रहे थे, उसकी साइकाइट्रिस्ट तुम्हें सब कुछ सच सच बता सकती है। और इस बात को सुनने के बाद में वो उसे छोड़ देता है। मगर तभी वहां पर क्लोई पहुंच जाती है और क्लोई उससे कहती है कि मुझसे पहले तुम यहाँ पर कैसे पहुंच गए, क्योंकि इस केस की इन्वेस्टिगेशन तो मैं कर रही हूँ, तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? तब लूसीफर उससे कहता है कि डलाइला मेरी काफी अच्छी दोस्त थी। तो वहां पर क्लोई कहती है कि आखिर तुम ऐसा कर क्यों रहे हो? तो लूसीफर बताता है कि आज उसकी जो हालत हुई है वो मेरी वजह से हुई है, अगर उसने मुझसे ऐसी जिंदगी नहीं मांगी होती तो आज वो जिंदा होती। तो क्लोई उससे कहती है कि आखिर तुम इन लोगों से सच कैसे उगलवा लेते हो? तो लूसीफर कहता है कि यही तो मेरी पावर्स हैं, मैं किसी की भी आंखों में देखता हूं तो वो मुझे अपनी सारी ख्वाहिशें, अपनी सारी सच्चाइयां बताने लगता है। चलो ठीक है, मैं तुम पर भी ट्राई करता हूँ। और वो उससे पूछता है कि आखिर तुम्हारी क्या ख्वाहिश है। मगर थोड़ी देर बाद में जब उसका उस पर कुछ असर नहीं होता तो वो काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज हो जाता है, क्योंकि आज तक कभी ऐसा हुआ ही नहीं था। लूसीफर किसी से भी बात करता है, उसकी आंखों में घूर कर देखता, सच्चाई पूछता तो हर इंसान उससे वो बातें शेयर कर देता, मगर उन सभी का क्लोई पर कुछ असर ही नहीं हो रहा था। और थोड़ी देर बाद में उन्हें उस साइकाइट्रिस्ट के बारे में भी पता चलता है। तब वो साइकाइट्रिस्ट से मिलने जाते हैं जिसका नाम होता है लिंडा मार्टिन। मगर तब वहाँ पर लूसीफर कहता है कि उसे पेनी लेंस के नाम से जाना जाता है और इसी के साथ अब वो उसके पास जाने लगते हैं। मगर तभी वहाँ पर क्लोई को एक कॉल आता है, वो होता है उसकी बेटी के स्कूल से। कॉल पर बताया जाता है कि आपकी बेटी का एक लड़की के साथ में झगड़ा हुआ है और आपको अब भी एंड टू एंड स्कूल आना पड़ेगा। वहाँ पर उसका पति डैन भी मौजूद होता है और वो दोनों आपस में लड़ने लगते हैं। तो लूसीफर कहता है कि तुमसे बड़ा ढक्कन तो मैंने कभी नहीं देखा, तुम दोनों इतने बड़े हो फिर भी एक छोटी बच्ची के सामने लड़ रहे हो। यहाँ पर हमें क्लोई की बेटी भी दिखाई जाती है जिसका नाम होता है ट्रिक्सी एस्पिनोजा। और अब वो दोनों से घर छोड़कर अपने केस की इन्वेस्टिगेशन में फिर से लग जाते हैं और सीधा पहुंचते हैं पेनी लेंस के पास में। वहां पर वो उससे पूछताछ करते हैं कि तुम डलाइला के बारे में क्या जानती हो। तो पहले तो पेनी लेंस उन्हें बताने से मना कर देती है, मगर जब लूसीफर अपनी आंखों से उसे घूरता है और कहता है कि तुम्हारी इच्छा क्या है मुझे बताओ, तो उसकी नज़रों में था कि वो लूसीफर के साथ में सेक्स करना चाहती है। तो लूसीफर उससे कहता है कि तुम मुझे सच बता दो और उसके बाद में मैं तुम्हारी सारी ख्वाहिशें पूरी कर दूंगा। तब वहाँ पर पेनी लेंस उसे बताती है कि उसका एक लड़के के साथ में चक्कर चल रहा था, उसका नाम था ग्रे कूपर, जो कि एक हॉलीवुड हीरो है। इस बात को सुनने के बाद में वो दोनों वहां से जाने लगते हैं, मगर पेनी लेंस उन्हें रोकने लगती है और वो कहती है कि तुमने मुझसे वादा किया था कि तुम मेरे साथ सेक्स करोगे। तो क्लोई उसे कहती है कि क्या तुम सचमुच ऐसा करोगे?
तो वहाँ पर लूसीफर कहता है कि मैंने वादा किया तो वो तो मुझे करना ही पड़ेगा, मगर अभी मुझे यहाँ से जाना है पैनी, इसलिए मैं वापस आऊँगा और अपना काम पूरा ज़रूर करूँगा, मैं अपने वादे कभी नहीं तोड़ता। और इसी के साथ अब दोनों पहुंच जाते हैं ग्रे कूपर के पास में, जो कि एक हॉलीवुड एक्टर होता है, और उससे पूछताछ करने के बाद में उन्हें पता चलता है कि उसके हाथ में भी सेम टू सेम एक वैसी ही महंगी घड़ी है जो कि वारदात के वक्त उस आदमी के हाथों में थी। वो दोनों ही घड़ियां काफ़ी महंगी और सेम टू सेम मैच कर रही थी। तो लूसीफर उससे सच्चाई पूछता है कि आखिर डलाइला को तुमने जान से क्यों मारा? तो वो कहता है कि मैं डलाइला से प्यार ज़रूर करता था, मगर मैंने लेने की कोशिश नहीं करी। और उनकी ये बातें चली रही थी तभी वहाँ पर ग्रे कूपर की पत्नी आ जाती है और उसकी पत्नी साफ पता चलता है कि ग्रे कूपर ने डलाइला को कभी जान से नहीं मारा होगा। अब इस बातों को सुनने के बाद में लूसीफर और क्लोई वापस से खुद के बार में आ जाते हैं और तभी क्लोई वहां पर टीवी देखने लगती है, जहां पर उसे पता चलता है कि डलाइला जो कि एक पॉप स्टार थी, आज उसके सारे रिकॉर्ड्स की कीमत दुगनी हो चुकी है। तो वहां पर उन दोनों की बत्ती जलती और उन्हें याद आता है कि जब भी कोई पॉप स्टार मारा जाता है तो उसका क्रेडिट सबसे पहले तो उसके प्रोड्यूसर को जाता है, क्योंकि प्रोड्यूसर ने ही उसके पॉप रिकॉर्ड्स में पैसा लगाया होता है। और अब उन दोनों को क्लियर होता है कि उसकी मौत का असली जिम्मेदार और कोई नहीं बल्कि खुद जिमी बार्न्स है। और इसी के साथ अब वो दोनों उसके घर पर पहुंच जाते हैं। वहां पर जिमी बार्न्स अपनी एक रिकॉर्डिंग कर रहा होता है और तभी वहां पर लूसीफर उससे कहता है कि आखिर तुमने उसे जान से मारने की कोशिश क्यों की? तो जिमी कहता है कि वो मुझे परेशान कर रही थी, मुझे शादी के लिए बात रही थी, जबकि मैं उसके साथ में नहीं रहना चाहता था, इसीलिए मैंने एक किराए के गुंडे को हायर किया। मेरे पास पैसे नहीं थे, इसलिए मैंने उसे अपनी महंगी घड़ी दे दी और उससे डलाइला को जान से मरवा दिया। इस बात को सुनने के बाद तो अब लूसीफर का दिमाग और ज़्यादा सरक जाता है और वो उसे मारने के लिए आगे बढ़ता है, मगर तभी उसके हाथों से गोली चल जाती है और वो गोली सीधा जाकर लगती है क्लोई को। तो वहां पर लूसीफर क्लोई को बचाता है और कहता है कि मुझे बस 2 मिनट दो, मुझे एक अधूरा काम पूरा करना है। और वो अब आकर जिमी बार्न्स को अपनी असली फेस रिवील करता है, वो थी डेविल की। उसे देखकर जिमी बार्न्स काफ़ी ज़्यादा डर जाता है। और थोड़ी देर बाद में हमें सीन दिखाया जाता है हॉस्पिटल में, जहाँ पर अब क्लोई की आंखें खुलती है। तो वो लूसीफर से पूछती है कि आखिर मुझे यहाँ पर रहते हुए कितना टाइम हो गया? तो वो उसे मजाक में कहता है कि तुम्हें 3 साल हो गए, तुम्हारी आंख 3 सालों बाद खुली। पहले तो वो सुनकर काफ़ी ज़्यादा डर जाती है, लेकिन जब उसे लगता है कि वो मजाक कर रहा था तो वो उसे कहती है कि ठीक है, लेकिन एक बात बताओ, गोलियां तो हम दोनों पर ही चली थी, मगर मैं तो यहाँ पर हॉस्पिटलाइज्ड हो गई और तुम्हें कुछ भी नहीं हुआ। तो लूसीफर कहता है कि तुम इस बात को कब समझोगी कि मैं इमॉर्टल हूँ। और तभी उनकी बेटी ट्रिक्सी भी वहां पर आ जाती है। अब उन दोनों को बातें करता छोड़ लूसीफर वापस से अपने बार में आ जाता है और जैसे ही वो अपनी गाड़ी पार्क करता है तभी वहां पर उसका सौतेला भाई अमेनेडील वहां पर पहुंच जाता है। जैसे ही वो वहां पर आता है वहां का समय धीमा हो जाता है और वो उससे कहता है कि अब भी तुम्हें मैं एक मौका दे रहा हूँ, तुम्हारे पास में एक डील है, अगर तुम अब भी नर्क में वापस चले गए तो मैं तुम्हें जान से नहीं मारूंगा। मगर तब वहाँ पर लूसीफर कहता है कि भाड़ में जाओ और मेरे को परेशान करने कभी मत आना। और इसके बाद लूसीफर अपने काम यानी कि अपने वादे को पूरा करने के लिए पहुंचता है सीधा लिंडा मार्टिन के पास में। और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पर खत्म होता है। आज हम इसके एपिसोड 2 को एक्सप्लेन करेंगे। सो विदाउट वेस्टिंग टाइम चलिए आते हैं इस कहानी की मेन स्टोरी लाइन की तरफ।
इसके लास्ट पार्ट में हमने देखा कि किस तरीके से लूसीफर और क्लोई ने मिलकर एक पूरी केस मिस्ट्री को सुलझा दिया, जिसके अंदर उन्होंने जिमी बार्न्स को जेल की सलाखों के पीछे लगा दिया। और इसी के साथ इस कहानी की शुरुआत होती है। हमें दिखाया जाता है लूसीफर जो कि आम सड़कों पर चल रहा होता है। वहीं पर एक पादरी लोगों को इस दुनिया के बीच में भगवान और डेविल के होने की बात बताता है। तो वहां पर लूसीफर उससे कहता है कि हाँ तुम बिल्कुल सच कह रहे हो। तो पादरी उससे कहता है कि क्या तुमने कभी डेविल को देखा है? तो लूसीफर मुस्कुराते हुए कहता है कि रोज सुबह कांच में देखता हूँ। तो वो पादरी कहता है कि हाँ तुम बिल्कुल सही कह रहे हो, डेविल हमेशा हमारे दिल में होता है और हमें इसे पहचानना होता है कि आखिर हम कर क्या रहे हैं। तो लूसीफर उसकी बातों पर हंसने लगते है और उसे कहता है कि मुझे झूठों से नफरत है और उससे भी ज्यादा तो ढोंगियों पर। तुम एक ढोंगी हो और तुम सब कुछ झूठ कह रहे हो, तुम्हें तो पता भी नहीं कि आखिर लूसीफर है कहाँ। इस बात को सुनने के बाद में पादरी कहता है कि तुम क्यों यहाँ पर मेरी दुकान बंद करने पर तुले हो, यहाँ से जाओ और चुपचाप निकलो, मुझे मेरा पैसा कमाने दो। इस बात से तो लूसीफर को और ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और वो अपना रियल डेविल फेस उसको रिवील कर देता है, जिसकी वजह से वो पादरी डर कर वहाँ से भाग जाता है। और इसके बाद में अब लूसीफर पहुंचता है लिंडा के पास में और उसे कहता है कि मुझे लगता है कि धीरे धीरे मैं बदलने लगा हूँ, मगर मैं नहीं जानता कि इसके पीछे का रीज़न क्या है। लिंडा उसे कहती है कि हम इंसान होते ही ऐसे हैं, मगर अब धीरे धीरे तुम सब कुछ समझ जाओगे। वहाँ से लूसीफर सीधा अपने बार में पहुंचता है, मगर तभी उसका पीछा करते करते वहाँ पर क्लोई भी पहुंच जाती है और क्लोई से कहती है कि मुझे तुमसे एक बात करनी थी, मगर हर बार तुम गायब हो जाते हो। मैं बस ये जानना चाहती हूँ कि जिस टाइम जिमी बार्न्स ने तुम्हारे और मेरे ऊपर गोली चलाई थी तो मैं तो हॉस्पिटलाइज हो गई, मगर तुम्हें कुछ भी नहीं हुआ, इसके पीछे का रीज़न क्या है? तो लूसीफर उससे कहता है कि मैंने तो तुम्हें पहले भी कहा था कि मैं इमॉर्टल हूँ, मगर तुम्हें तो मेरी बात माननी ही नहीं है। उनकी ये बातें चली रही थी, मगर तभी वहां पर क्लोई को एक कॉल आता है और उस कॉल के बाद में वो पहुंच जाती है एक वारदात की जगह पर, जहां में दिखाया जाता है कि रॉबी नाम का एक सेलिब्रिटी लड़का जिसकी अभी भी एक कार एक्सीडेंट में मौत हुई है। साथ ही वहां पर वो शख्स भी मौजूद होता है जिसने उसका कत्ल किया होता है एक्सीडेंट के थ्रू। उसका नाम होता है निक, जो कि एक फोटोग्राफर होता है। वहां पर क्लोई डैन से बातचीत करने लगती है। वो उसे कहती है कि आखिर यहाँ पर हुआ क्या था। तो डैन बताता है कि यहाँ पर रॉबी नाम का एक लड़का था जो कि अपनी इमेज बचाने के लिए फोटोग्राफर से भाग रहा था, मगर तभी उस फोटोग्राफर से बचने के लिए वो अपनी कार को जब तेज चला रहा था तो उसकी कार का एक्सीडेंट हो गया। अब यहाँ पर केस मिस्ट्री बिल्कुल सॉल्व हो चुकी है। यहाँ पर कातिल भी सामने है और कत्ल भी सामने है, हमें इसमें दिमाग लगाने की कोई भी जरूरत नहीं। मगर तभी वहाँ पर क्लोई कहती कि मुझे इसमें कुछ ना कुछ तो घोटाला लग रहा है, ये केस जितना इजी दिख रहा है ये उतना इजी है नहीं। और तभी वहाँ पर लूसीफर पहुंच जाता है। लूसीफर के वहां पर आने से डैन काफी नाराज तो होता है, मगर वो उसे कहता है कि तुम इसे जाने के लिए कह दो। तभी लूसीफर आकर क्लोई को कहता है कि अगर तुम्हें लगता है कि इस केस के अंदर कुछ ना कुछ अहम कड़ियां जुड़ी हुई है तो तुम उसकी तहकीकात क्यों नहीं करती हो। और इसी बात को सुनने के बाद में वो दोनों पहुंच जाते हैं निक के पास में और वो उससे पूछते हैं कि आखिर यहाँ पर हुआ क्या था। तो पहले तो निक कहता है कि ये सब कुछ मेरी वजह से हुआ है और उस लड़की की जान मेरी वजह से गई है, मैं गुनहगार हूँ, मुझे सजा मिलनी चाहिए। और तभी वहां पर लूसीफर मॉर्निंग स्टार अपनी आंखों से उसके अंदर देखता है और उसे पूछता है कि आखिर सच बताओ हुआ क्या था।
तो वो सच्चाई बताने लगता है। वो कहता है कि मैं गुनहगार हूँ, मुझे सज़ा मिलनी चाहिए और तुम प्लीज़ इस तरीके से मुझे घूरना बंद करो। इस बात को सुनने के बाद में हम लूसीफर भी क्लोई को कहता है कि केस तो बिल्कुल ईजी है, ये खुद गुनाह मान रहा है, तो आखिर तुम्हें प्रॉब्लम क्या है? तो क्लोई कहती है कि हाथी के दिखाने के और खाने के दांत अलग होते हैं, मुझे लगता है कि ज़रूर इस केस में कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है। इसके बाद में हमें सीन दिखाया जाता है लूसीफर के घर पर, जो अपनी नींद से जस्ट अभी उठा ही होता है और एप्पल खाने के लिए एप्पल को हाथ में उठाता है, मगर तभी समय बिल्कुल धीमा हो जाता है और तभी वहाँ पर अमेनेडील पहुँच जाता है। वो उससे कहता है कि तुमने क्या सोचा, मैंने तुम्हें एक डील दी थी, क्या तुम अब भी नर्क में आना चाहते हो? तो वहाँ पर लूसीफर कहता है कि मैंने तुम्हें पहले भी मना किया था और मेरा इरादा अब भी यही है, मैं वहाँ पर नहीं आना चाहता। तो अमेनेडील उससे कहता है कि मुझे लगता है लूसी कि तुम बदलने लगे हो, तुमने एक इंसान की जान बचाई जो कि एक नर्क का देवता कभी नहीं करता, आखिर तुमने ऐसा क्यों किया, तुम बदल क्यों रहे हो? मैं बस तुमसे यही चाहता हूँ कि जितना जल्दी हो सके तुम नर्क में वापस लौट जाओ, वरना अगर हमारे पिता यहाँ पर आ गए तो वो तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ेंगे। इस बात से लूसीफर कहता है कि मैं तुम्हें सोच कर बताऊंगा, अभी तुम यहाँ से जा सकते हो। और ये सुनने के बाद में अमेनेडील वहाँ से निकल जाता है। वहीं क्लोई अब उस खून की जांच पड़ताल करने लगती है। तभी उसकी बेटी ट्रिक्सी वहाँ पर आ जाती है और वो पूछती है कि मॉम आप क्या कर रहे हैं, क्या आप कोई गंदी वेबसाइट देख रहे हैं? तो उसकी मॉम कहती है कि नहीं बेटा, मैं बस एक केस की इन्वेस्टिगेशन कर रही हूँ। और तभी वहाँ पर पहुँच जाता है लूसीफर और वो उससे कहता है कि तुम्हारा घर तो काफ़ी शानदार है, मुझे तो तुम्हारी शक्ल देखकर लग ही नहीं रहा था कि तुम्हारे पास में इतना अच्छा घर भी होगा। तभी वहाँ पर क्लोई कहती है कि कोई इन्वेस्टिगेशन प्लेस नहीं बल्कि मेरा घर है, अब यहाँ से चुपचाप निकल जाओ। और इसके बाद में वो उसे अपने घर से निकाल देती है। थोड़ी देर बाद के अंदर लूसीफर जेल के अंदर पहुंच जाता है निक के पास में और उसे पूछता है कि आखिर सच्चाई क्या है। तो पहले तो निक कुछ भी नहीं बताता, तो लूसीफर उसकी आंखों में घूर कर देखता है और उसे कहता है कि मुझे सच बताओ आखिर हुआ क्या है। तो निक उससे कहता है कि तुम इस तरीके से मुझे घूरो मत, मैं जानता हूँ कि तुम सच्चाई जानना चाहते हो मगर मैं तुम्हें कुछ नहीं बताऊंगा। तो लूसीफर कहता है कि अच्छा ठीक है, चलो मैं तुम्हें इस केस के बारे में कुछ नहीं पूछूंगा, मगर कुछ और बातें हैं जो मुझे तुमसे पूछनी है। तुम क्लोई को जानते हो और मुझे तुमसे बस ये पूछना है कि आखिर क्लोई इतनी डिफरेंट क्यों है। मैं जब भी कभी अपना जादू किसी पर चलाता हूँ तो वो हर बार काम करता है, मगर क्लोई पर मेरा जादू कभी काम नहीं करता। क्या तुम इसके बारे में कुछ जानते हो कि वो इतनी अलग क्यों है? तो निक कहता है कि वो अलग ज़रूर है मगर वो अलग क्यों है इसके बारे में मुझे कुछ नहीं पता। ये आज से कई सालों पुरानी बात थी जब क्लोई ने हॉट टब हाई स्कूल की रिकॉर्डिंग करी थी, वो उसके अंदर नेकेड थी। लोगों को वो सीरीज काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आई थी, मगर उस सीरीज के कंप्लीट हो जाने के बाद में उसके पिता की डेथ हो गई। मैं उसकी न्यूज़ बनाना चाहता था, इसीलिए मैं उसके घर पर पहुंचा उसके पिता की तस्वीरें लेने के लिए, मगर क्लोई ने मेरे मुंह पर मुक्का मार दिया और साथ ही मेरा लेंस भी तोड़ दिया। हालांकि मुझे फोटोज तो मिल गई और उससे मैंने काफ़ी पैसा भी कमाया, मगर इसी बीच उसके और मेरे बीच में बात बिगड़ गई। लूसीफर ये बात जानने के बाद में और भी ज़्यादा क्यूरियस हो गया था और वो उसे पूछने लगता है कि आखिर इस कत्ल के पीछे कौन है। मगर तभी निक अपनी नजरें फिरा लेता है और वो कहता है कि यहाँ से चले जाओ, और पल भर के अंदर ही लूसीफर मॉर्निंग स्टार वहां से गायब हो जाता है। इसके बाद में हमें बाहर का सीन दिखाया जाता है जहां पर लूसीफर और मेज आपस में बैठकर बातचीत कर रहे होते हैं। तब मेज भी उसे वही बात कहती है कि तुम आखिर बदल क्यों रहे हो, मैं देख रही हूँ कि धीरे धीरे तुम इंसानों की मदद कर रहे हो, उनकी जान बचा रहे हो, एक डेविल कभी भी ऐसा नहीं करता। उनकी चल रही इन बातों के बीच में तभी वहां पर क्लोई पहुंच जाती है और वो उसे कहती है कि अभी अभी जस्ट मुझे एक सुराग मिला है, एक जॉश ब्राइंट नाम का एक लड़का है जो कि सेलिब्रिटीज पर घटी वारदातों की फोटो सबसे पहले अपनी वेबसाइट पर अपलोड करता है और लेटेस्ट फोटो जो इसने अपलोड करी वो फोटो एक थोड़ी देर पहले चल रही पार्टी के अंदर खींची गई थी, तो क्यों ना हम वहां पर जाकर उससे पूछताछ करें। और इसी के साथ अब लूसीफर और क्लोई पहुंच जाते हैं एक पार्टी के अंदर जहां पर कई सारे सेलिब्रिटीज मौजूद होते हैं और वहां पर कई सारे फोटोग्राफर्स भी होते हैं जो उनकी फोटोज क्लिक कर रहे होते हैं। और तभी वहां पर उन्हें जॉश मिल जाता है। अब जॉश नहीं चाहता था कि वो उनके हाथों पकड़ा जाए, इसी वजह से वो बाकी सभी फोटोग्राफर्स का ध्यान क्लोई पर कर देता है और वो कहता है कि ये तो वही सेलिब्रिटी है जिसने हॉट टब हाई स्कूल के अंदर काफी शानदार एक्टिंग करी थी। और अब सभी लोग क्लोई की फोटोज खींचने लगते हैं और इसी के बीच वहां से जॉश भाग जाता है। अगले दिन वो दोनों फिर से ढूंढते हुए उसे पकड़ ही लेते हैं और उससे पूछते हैं कि आखिर तुम कहाँ जा रहे हो, तुम ये सब कर क्यों रहे हो, तुम हमको देखकर भागने क्यों लगे थे? तो जॉश कहता है मैं तो बस एक फोटोग्राफर हूँ और मैं बस मूवमेंट कैप्चर करता हूँ। और थोड़ी देर में वहां पर वो एक और फोटो क्लिक करने लगता है जहां पर एक सेलिब्रिटी को एक दूसरी सेलिब्रिटी आकर थप्पड़ मार देती है। तो लूसीफर उससे कहता है कि आखिर तुम चाहते क्या हो? वो उसकी नज़रों में देखकर उसे सच्चाई उगलवाने की कोशिश करता है तो जॉश उसे सच्चाई बता देता है। वो उसे कहता है कि मैं हमेशा आगे रहना चाहता हूँ, सबसे पहले फोटोज क्लिक करना चाहता हूँ और एक कामयाब फोटोग्राफर बनना चाहता हूँ। और ये कहकर वो वहां से निकल जाता है। उसी रात निक से इन्वेस्टिगेशन करने के लिए अब क्लोई उसके सेल में पहुंचती है और उससे बातचीत करने लगती है उस घटी वारदात के बारे में। मगर तभी उसे कॉल आता है और जैसे ही वो बाहर जाती है कॉल पर बातचीत करने लगती है और जब तक वापस आती है तब तक निक वहां पर होता ही नहीं। तो वो वहां पर मौजूद पुलिस को पूछती है कि आखिर निक यहाँ से कहाँ गया, तो वो पुलिस उसे कहती है कि अभी भी एक हैंडसम लौंडा आकर उसे लेकर गया। वहीं दूसरी ओर सीन शिफ्ट होता है लूसीफर, मेस्किन, जॉश और साथ ही निक पर, जो कि चारों आपस में खड़े होकर बातचीत करने लगते हैं। और तभी वहां पर लूसीफर जॉश से कहता है कि अब तुम दोनों के पास में अपने अपने सामने एक गन है, तुम दोनों ने ही गलती करी और तुम दोनों को ही उसकी सजा मिलनी चाहिए। जॉश ने एक इंसान का कत्ल किया, वहीं पर कत्ल के इल्जाम को बचाने वाले के लिए निक ने उसका साथ दिया, इसलिए तुम दोनों को ही सजा मिलनी चाहिए और अब इस केस को ही तुम दोनों में से कोई खत्म करेगा। मगर उन दोनों की चलती बातचीत के बीच में वहां पर पहुंच जाती है क्लोई और वो लूसीफर को रोकने की कोशिश करती है। वो उसे कहती है कि आखिर तुम ये सब कर क्या रहे हो? तो लूसीफर उससे कहता है कि ये मेरा न्याय है, इसके बीच में मत आओ, इन दोनों को ही अपनी जंग खुद लड़ने दो। और सबसे पहले वहां पर जॉश गोली चला देता है, मगर जॉश की बंदूक खाली थी। हालांकि पहले तो निक गोली नहीं चलाना चाहता था क्योंकि वो उसका चेला था, उसी ने ही जॉश को फोटोग्राफी करना सिखाया था। मगर जब उसने देखा कि उसका शागिर्द उसे ही गोली मारना चाहता है तो वो भी अब अपनी हाथों से गोली चलाने के लिए तैयार हो जाता है। लेकिन अब जब न्याय हो चुका था तो लूसीफर अब इस सिचुएशन को संभालना चाहता था, इसीलिए वो प्रार्थना करना शुरू करता है और जो गोली निक ने अपनी बंदूक से चलाई थी वो वहीं समय के धीरे हो जाने के कारण रुक जाती है। और तभी वहां पर अमेनेडील पहुंच जाता है। तो अमेनेडील पूछता है उससे कि आखिर तुमने मुझे यहाँ पर क्यों बुलाया लूसीफर? तो लूसीफर उससे कहता है कि मेरे भाई तुमने मुझे सही कहा था। तो अमेनेडील कहता है कि क्या तुम वापस से नर्क में आना चाहते हो?
तो वो कहता है कि नहीं मेरे भाई, मैं वापस नहीं आना चाहता, मैं तो बस एक बिगड़ी सिचुएशन को सुधारना चाहता था और साथ ही तुम्हें थोड़ा तंग भी करना चाहता था, इसीलिए मैंने तुम्हें यहाँ पर बुला लिया। इस बात से गुस्सा होकर अमेनिडील फिर से निकल जाता है और वहीं दूसरी ओर अभी केस भी सुलझ जाता है जिसके अंदर असली कातिल को सजा हो जाती है। वहीं अगले सीन में हमें दिखाया जाता है लूसीफर लिंडा के साथ में, जो कि आपस में सेक्स कर रहे होते हैं। तो लिंडा उसे कहती है कि इंसानों का असर तुम पर हो रहा है और धीरे धीरे अगर ऐसा और होता रहा तो तुम पूरे इंसान बन जाओगे। वहीं अब क्लोई जेल में पहुंचती है जिमी बार्न्स से मिलने के लिए और वो उसे कहती है कि आखिर तुमने गोली चलाई थी ज़रूर मेरे और लूसीफर के ऊपर, तो लूसीफर का कुछ क्यों नहीं बिगड़ा, क्या तुम उसके बारे में कुछ जानते हो? तो वहां पर वो उससे डरने लगता है और वो उससे पूछता है कि लूसीफर अब भी यहाँ पर आया है, उसे प्लीज यहाँ पर मत बुलाना। और वो अपना सर कांच की दीवार में भिड़ने लगता है, उसे खून आने लगता है और वो कहता है कि लूसीफर एक डेविल है। और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पर खत्म होता है। आज हम इसके तीसरे एपिसोड को एक्सप्लेन करेंगे। सो विदाउट वेस्टिंग टाइम चलिए आते हैं इस कहानी की मेन स्टोरी लाइन की तरफ। इसकी शुरुआत में हमें एक पार्टी दिखाई जाती है जहां पर काफ़ी सारी लड़कियां, दारू और साथ ही बेशुमार पार्टी हो रही थी। वहीं पर वहां लूसीफर पहुंच जाता है और वहां पर वो एक शख्स से मिलता है जिसने ये पार्टी ऑर्गेनाइज करी। उस शख्स का नाम था टाई हॉन्टले। लूसीफर उससे कहता है कि क्या तुमने कभी किसी लड़की के साथ हसीन रात बिताई है? तो टाई कहता है कि नहीं, मैं अभी तक वर्जिन हूँ। तो लूसीफर कहता है कि तुम एक स्पोर्ट्समैन हो और साथ ही एक सेलिब्रिटी भी, क्या तुमने आज तक कभी किसी के साथ एक हसीन रात नहीं बिताई? और तभी वहां पर उनकी बातों में एली नाम की एक लड़की पहुंच जाती है और वो टाई को अपनी ओर रिझाने की कोशिश करती है। तो लूसीफर उससे कहता है कि तुम्हारे पास मौका है, तुम जाओ और जाकर बूंदिया लूटो। मगर टाई उसे मना कर देता है। वो कहता है कि मैं सिर्फ प्यार अपनी गर्लफ्रेंड से करता हूँ और उसके अलावा मैं किसी और के बारे में सोच भी नहीं सकता। तभी लूसीफर उसकी आंखों में देखता है और उसे पूछता है कि आखिर तुम्हारी इच्छा क्या है, मुझे सब बताओ। और तभी टाई उसे कहता है कि मैं किसी के साथ सेक्स करना चाहता हूँ। और इस बात को बोल देने के बाद में अब तो लूसीफर उसे कहता है कि तुम्हें तो अब जाना ही पड़ेगा। और अब टाई भी एली के साथ जाने के लिए तैयार हो जाता है। वहीं पर लूसीफर मॉर्निंग स्टार उस पार्टी के मजे लेने लगता है। वहीं से सीन शिफ्ट होता है अगले दिन सुबह की ओर और तभी वहां पर टाई भागता हुआ आता है और लूसीफर को उठाता है। वो कहता है कि लूसीफर मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत है, जल्दी से मेरे साथ चलो। तो वो उसे पूछता है कि आखिर हुआ क्या। और वहीं पर ये सीन कट होकर सीधा शिफ्ट हो जाता है क्लोई के ऊपर। क्लोई अपनी बेटी ट्रिक्सी के साथ बैठकर उसके स्कूल का होमवर्क कर रही थी और तभी उसके पास में लूसीफर का कॉल आता है और वो उससे कहता है कि एक अर्जेंट मामला है, तुम्हें जल्दी से यहाँ पर आना पड़ेगा। तो क्लोई उससे कहती है कि आखिर हुआ क्या है। तो लूसीफर उससे कहता है कि ये सब कुछ मैं तुम्हें यहाँ पर आने के बाद में बताऊंगा। इसकी बात को सुनने के बाद में क्लोई फटाफट से उसकी लोकेशन पर पहुंचती है और वहां पहुंचने के बाद उन्हें पता चलता है कि टाई ने जो कल रात को पार्टी रखी थी उसी के पूल के अंदर अब एली की लाश तैर रही होती है। इस बात को देखकर वो काफी घबरा जाती है और वो कहती है कि आखिर तुम्हें इसके बारे में कैसे पता चला। तो वहां पर लूसीफर कहता है कि मैंने ही कल एली को टाई के साथ में भेजा था कुछ अच्छा समय बताने के लिए और आज मुझे इसकी लाश मिली और ऐसी केस मिस्ट्रीज को तुम काफी अच्छे तरीके से सॉल्व करती हो, इसीलिए मैंने सबसे पहले तुम्हें ही कॉल किया। क्लोई वहां पर पूरे घर की छानबीन करने लगती है और तभी उसे छानबीन के अंदर उस एली की गाड़ी की चाबी मिलती है और जब वो उसकी गाड़ी की तहकीकात करती है तो उसके अंदर से उसकी आईडी मिलती है, जिसकी मदद से पुलिस वाले उसकी आइडेंटिफिकेशन का पता लगाते हैं।
वहीं दूसरी ओर अब लूसीफर के हाथ में लगा होता है एली का फोन, जिसके अंदर एली और साथ ही टाई की रात को सेक्स करते हुए एक छोटी सी वीडियो क्लिप थी और वो उसे देखने लगता है। तभी वहां पर क्लोई पहुंच जाती है और वो कहती है कि इस टाइम भी तुम्हें पॉर्न सूझ रहा है, तुम यहाँ पर पॉर्न देख रहे हो बैठकर। तो वहां पर लूसीफर कहता है कि यहाँ पर और भी कुछ छिपा है, तुम इसे जरूर चेकआउट करना। और वो फोन क्लोई को देकर वहां से चला जाता है। लेकिन जब क्लोई उस फोन को देखने लगती है तो उसे लगता है कि नाखून तो बिस्तर पर टूटा हुआ था और ज़रूर उस लड़की के साथ ज़बरदस्ती हुई है। इसी वजह से वो अब गिरफ्त में ले लेती है टाई को और उसे अपने साथ कस्टडी में लेकर जाने लगती है। तो उसे लूसीफर रोकते है और कहता है कि नहीं, इसके अंदर इसका कोई कसूर नहीं है, ये तो बेकसूरवार है, तुम इसे बेवजह पकड़ रही हो। तो क्लोई उससे कहती है कि तुम मुझे मेरा काम मत सिखाओ, असल वारदात पर यह मौजूद था और साथ ही इसकी एक क्लीन इमेज भी है और ये कभी नहीं चाहेगा कि मेरी क्लीन इमेज एक लड़की की वजह से वेस्ट हो, इसी वजह से इसने इस लड़की को जान से मार दिया। ये केस बिल्कुल सीधा और सिंपल है, इसी वजह से मैं इसे कस्टडी में ले रही हूँ। और लूसीफर के लाख समझाने के बावजूद भी क्लोई वहां से टाई को लेकर निकल जाती है। अब इस बात से खफा होकर सीधा लूसीफर पहुंच जाता है लिंडा के पास में और उसे आज के हुए इंसिडेंट्स के बारे में बताता है। तो लिंडा उससे कहती है कि आखिर तुम चाहते क्या हो, तुम तो हमेशा लोगों को सजा देना चाहते थे, तो तुम किसी के साथ हमदर्दी कैसे जता सकते हो। तो लूसीफर उससे कहता है कि हाँ, मैं लोगों को सजा जरूर देता हूँ, मगर मुझे गुनहगारों को सजा देने से अच्छा बेगुनाहों को इंसाफ दिलाने में ज्यादा मजा आता है। तो लिंडा उससे कहती है कि तुम्हारी नजरों में टाई बेकसूर है, तो क्यों ना तुम उसे ही जान से बचाओ और उसे इंसाफ दिलाओ। इस बात को सुनने के बाद में अब लूसीफर मॉर्निंग स्टार में एक नया जज्बा जाग जाता है और वो अब इस केस के अंदर भी क्लोई के साथ लग जाता है। लूसीफर और साथ ही क्लोई की इस केस मिस्ट्री से जुड़ी पहली कड़ी थी उनका एजेंट, जिसने ये पूरी पार्टी ऑर्गेनाइज करवाई थी, उसका नाम था जो। और तभी दोनों वहां पर पहुंच जाते हैं और वो जो से पूछते हैं कि आखिर तुमने यहाँ पर कितने लोगों को इनवाइट किया था। तो वो उसे 250 लोगों के नाम की एक लिस्ट देता है। तब वहां पर क्लोई ये सोचने लगती है कि अगर टाई की बेगुनाही साबित करनी है तो इन पूरे 250 लोगों के साथ में पूछताछ करनी पड़ेगी, जो कि कोई आसान बात नहीं है। तो लूसीफर उस बात का शॉर्टकट निकालता है और सीधा आंखों में घूर कर देखता है जो की और उसे कहता है कि आखिर तुम क्या चाहते हो, तुम्हारी ख्वाहिश क्या है। तो वहां पर जो कहता है कि मैं एक सबसे अच्छा एजेंट बनना चाहता हूँ, सबसे आगे रहना चाहता हूँ और मैं हमेशा टाई को बचाना चाहता हूँ। उसकी इन बातों को सुनकर लूसीफर और साथ ही क्लोई को लगता है कि ये कोई गुनहगार नहीं है, इसने किसी का कत्ल नहीं किया है। मगर बातों ही बातों में उन्हें ये पता चलता है कि कत्ल की रात को एजेंट जो भी वहीं पर मौजूद था, मगर ये यहाँ पर करने क्या आया था इसके बारे में अभी तक इन्हें कुछ पता नहीं चलता। और ज़्यादा पूछताछ करने पर जो उन्हें कहता है कि तुम मुझ पर शक क्यों कर रहे हो, तुम जाकर डेबरा को क्यों नहीं पकड़ती जो कि टाई की गर्लफ्रेंड थी, क्या पता उसने इन दोनों को साथ में देख लिया और उसे गुस्सा आया और उसी ने उसे जान से मार दिया हो, तो जाकर उसे क्यों नहीं पकड़ते हो। और इस बात को सुनने के बाद में लूसीफर और साथ ही क्लोई अब डेबरा के पास पहुंच जाते हैं उससे पूछताछ करने के लिए, मगर वहां से डेबरा अपनी नजर चुराकर भागने लगती है और तभी वहां पर उसकी गाड़ी में एक बहुत ही बड़ा ब्लास्ट हो जाता है। इस बात से डेबरा काफी ज्यादा डर जाती है। तो क्लोई उससे आकर कहती है कि अच्छा, तुमने एक नाटक रचा जिसकी वजह से पुलिस को तुम पर शक ना हो और तुम चुपचाप यहाँ से सीधे बचकर निकल जाओ, मगर मेरी नज़र तुम पर काफ़ी तेज़ है, मैं वहाँ की सीसीटीवी फुटेज चेक करूंगी और मुझे सब पता चल जाएगा। अगले दिन वहाँ की सीसीटीवी फुटेज को चेक किया जाता है, जो कि समय था दिन के 1 बजे से लेकर 3 बजे तक का, और तब उस सीसीटीवी फुटेज के अंदर पता चलता है कि डेबरा वहां पर आई जरूर थी रात को, मगर जिस टाइम कत्ल हुआ उस टाइम वो रो रही थी और वो एक होटल में बैठकर सिर्फ आइसक्रीम खाते जा रही थी क्योंकि उसका बॉयफ्रेंड किसी और के साथ में रंगरलियां मना रहा था। और अब इन्हीं सभी सबूतों की मदद से लूसीफर और साथ ही क्लोई को ये पता चली जाता है कि असली कातिल और कोई नहीं बल्कि इनका एजेंट जो ही था। और इसी बात से अब वो दोनों सीधा जो के पास में पहुंच जाते हैं। तब तक वहां पर क्लोई का पति डैन भी पहुंच जाता है और अब लूसीफर उससे गुस्से में आकर पूछता है कि आखिर तुमने एली का खून क्यों किया। तो पहले तो वो कुछ भी नहीं बताता, मगर जब लूसीफर उसकी आंखों में घूर कर देखता है और उससे सच्चाई उगलवाता है तो वहां पर जो अब फाइनली इस बात को रिवील कर ही देता है कि मुझे डर लग रहा था, मैं जानता था कि टाई एक बहुत ही बड़ा सेलिब्रिटी बनने वाला है और उसने एक दूसरी एजेंसी के साथ में बात करी थी जो कि उसे सिक्योरिटी प्रोवाइड कर सके, और अगर टाई किसी और से सिक्योरिटी ले लेता तो मेरा नुकसान हो जाता और मैं ऐसा नुकसान कभी नहीं चाहता था। इसीलिए मैंने उसकी इमेज को खराब करने के लिए एक लड़की से कॉन्टैक्ट किया और उसे उसके साथ में रात बिताने के लिए कहा, लेकिन उसने मुझे ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया और इसी वजह से मुझे उसे जान से मारना पड़ा। इस बात को सुनने के बाद तो लूसीफर को और ज्यादा गुस्सा आ जाता है और वो उसे एक ही हाथ से बहुत दूर फेंक देता है। और अब वहां पर मौजूद पुलिस भी जो को पुलिस कस्टडी में लेकर अपने साथ ले जाती है और इसी के साथ एक और मिस्ट्री केस सॉल्व हो जाता है। एक तरफ जेल से टाई छूट जाता है, वहीं उसकी गर्लफ्रेंड डेबरा भी अब उससे मिल जाती है। और वहीं इस कहानी के अंत में हमें दिखाया जाता है लूसीफर लिंडा के साथ में, जो कि आपस में सेक्स कर रहे होते हैं। और तब वहां पर लिंडा उससे कहती है कि तुम कभी भी किसी और का गुस्सा यहाँ पर मत उतारा करो, मैं हमेशा तुम्हें खुशी देने की कोशिश करती हूँ, बस ये है कि तुम इंसानों को समझो और उनकी ताल से ताल मिलाते चलो। और ये सुनने के बाद में लूसीफर वहां से चला जाता है। वहीं अगले सीन में हमें दिखाई जाती है क्लोई, जो कि उस सीसीटीवी फुटेज को देख रही थी जब लूसीफर ने एक ही हाथ से जो को काफी ज्यादा दूर पटक दिया था। और इस बात को देखने के बाद में अब उसका शक और भी ज्यादा यकीन में बदलने लगा। उसे हमेशा से लगा था कि लूसीफर कोई आम इंसान नहीं बल्कि कोई डेविल है। और इसी सस्पेंस के साथ में ये एपिसोड यहीं पर खत्म होता है। आज हम इसके चौथे एपिसोड को एक्सप्लेन करने वाले हैं। And guys, personally saying this one is my one of the favourite part, क्योंकि इस कहानी के अंदर कुछ ज़्यादा इंटरेस्टिंग पार्ट्स आपको देखने के लिए मिलेंगे। सो विदाउट वेस्टिंग टाइम चलिए आते हैं इस कहानी की मेन स्टोरी लाइन की तरफ। इस कहानी की शुरुआत होती है क्लोई से, जो कि बाथरूम में नहा रही होती है और इसी के साथ उसे अपनी पुरानी यादें सताने लगती है। वो बस सोच रही होती है लूसीफर के बारे में, क्योंकि उसने अपने सीने पर इतनी गोलियां खाई और साथ ही जो को काफी दूर उठाकर फेंक दिया। वो ये सोचने पर मजबूर हो जाती है कि क्या वो अपने आप की जो आइडेंटिटी हमेशा मुझे बताता है कि मैं एक डेविल हूँ, ये बात सच है या झूठ। और इन्हीं बातों को सोचते हुए उसे कुछ आवाज़ आने लगती है। उसे ऐसा लगता है कि उसके घर में कोई है और इसी बात को क्लियर करने के लिए वो बस टॉवल लपेट कर बाहर आ जाती है और अपनी गन के साथ में घर में सतर्कता से ढूंढने लगती है कि आखिर यहाँ पर कौन है। और तभी वहां पर उसे पता चलता है कि लूसीफर उसके घर के अंदर ऑलरेडी मौजूद है और वो वहां पर खड़ा खड़ा ऑमलेट बना रहा था। इसे देखकर उसका टॉवल गिर जाता है और वो नंगी उसके सामने खड़ी हो जाती है। तो वहां पर लूसीफर उसे देखकर कहता है कि वाह, देखकर मजा आ गया, हॉट टॉप हाई स्कूल के बाद में भी तुमने अपने फिगर को मेंटेन करके रखा है, आखिर इसके पीछे का क्या राज है। तभी वहां पर क्लोई अपना टॉवल उठाती है और उसे कहती है कि अभी के अभी मेरे घर से बाहर निकलो।
और वो उसे बिना कुछ सोचे समझे घर के बाहर निकालने वाली होती है। लेकिन तभी वहां पर डैन और साथ ही उसकी बेटी ट्रिक्सी पहुंच जाती है और तब वहां पर डैन कहता है कि क्लोई क्या तुमने कल रात लूसीफर के साथ बिताई? लेकिन तभी वहां पर लूसीफर कहता है कि इसकी किस्मत इतनी अच्छी नहीं कि ये मेरे साथ सो सके। इस बात को तो सुनने के बाद में क्लोई का मूड और ज्यादा खराब हो जाता है। वो उसे कहती है कि अभी के अभी मेरे घर से बाहर निकलो और वो उसे घर से बाहर निकाल देती है। उसके बाद में डैन उसे बताता है कि थोड़ी देर पहले मेरे पास लेफ्टिनेंट का कॉल आया और उसने मुझे बताया कि दो भाई बहन जिनका नाम था लिंसी और साथ ही केविन, वो काफ़ी टाइम पहले मैक्सिको से यहाँ लॉस एंजलिस आए थे, लेकिन 3 दिन से लिंसी गायब है और उसके भाई का भी कुछ अता पता नहीं है। तब वहाँ पर क्लोई कहती है कि क्या तुमने तहकीकात करने की कोशिश करी? तो वहाँ पर डैन कहता है कि हाँ, मुझे कुछ सुराग लगे हैं। उन सुराग के अंदर किसी कार्वर क्रू का नाम आया है जो कि प्लेयर्स क्लब का हेड है। तो क्लोई कहती है कि तुम मुझसे पूछताछ क्यों नहीं करते हो? तो डैन कहता है कि मैंने ये काफी बार कोशिश करी लेकिन हर बार उसका वकील बीच में आ जाता है और उसे छुड़ा कर ले जाता है, इसीलिए अगर उससे बातचीत करनी है तो पुलिस कस्टडी में नहीं बल्कि उसी के प्राइवेट प्लेस पर करनी पड़ेगी। तब वहां पर क्लोई कहती है कि उसके प्लेस पर पहुंचने का क्या तरीका है? तो वो कहता है कि आज रात उसने एक बहुत ही बड़ी पार्टी ऑर्गेनाइज करी है जहां पर उसने लॉस एंजलिस के काफी बड़े बड़े क्लब्स के ओनर्स को इन्वाइट किया है जिनमें लूसीफर का नाम भी शामिल है और तुम लूसीफर को काफी अच्छे तरीके से जानती हो, तो अगर तुम्हें इस केस के बारे में तहकीकात करनी है तो तुम्हें लूसीफर के साथ वहां पर जाना पड़ेगा। हालांकि मैं तुम्हें करने तो देना नहीं चाहता, लेकिन क्या करूं, अब काम है तो करना ही पड़ेगा। वहीं से सीन शिफ्ट होता है लूसीफर पे, जो कि लिंडा के पास पहुंचता है और लिंडा को कहता है कि मुझे तुम्हें कुछ बताना है। तो लिंडा कहती है कि नहीं अभी नहीं। तो वो कहता है कि क्या तुम्हें पेमेंट चाहिए? और वो अपनी पैंट खोलने लगता है, लेकिन तभी वहां पर लिंडा कहती है कि यहाँ पर एक जना और मौजूद है मगर अभी मैं तुम्हारी मदद नहीं कर सकती। तो लूसीफर कहता है कि बस मुझे इतना बता दो कि अगर कोई लड़की है जो कि मुझसे मिलना नहीं चाहती, मुझसे बात नहीं करना चाहती, तो मुझे उससे क्या करना चाहिए? तो वहां पर वो बताती है कि अगर किसी इंसान के दिल में जगह बनानी हो तो उसे वो सब कुछ खोल के दिखा दो जो तुम देना चाहते हो, यानी कि अपना दिल, उसके साथ मजे करो, रात बिताओ और तब जाकर वो तुम्हारे साथ फेमिलियर होगी। तब जाकर लूसीफर को ये समझ में आता है कि मुझे जरूर क्लोई के साथ में सेक्स करना चाहिए और इस बात को सुनने के बाद में वो सीधा वहां से निकल जाता है। अगले ही मोमेंट पर क्लोई उसे ढूंढते हुए उसके पास पहुंच जाती है और उसे कहती है कि मेरे पास में तुम्हारे लिए एक काम है। तो लूसीफर पहले तो गुस्सा होता है और उसे कहता है कि थोड़ी देर पहले तो तुमने मुझे घर से बाहर निकाला था और अब तुम मुझे आकर मेरे लिए काम दे रही हो, तुमने मुझे समझ के क्या रखा है। तब वहां पर क्लोई से बताती है कि दो भाई बहन थे जिनका नाम था लिंसी और केविन। थोड़े टाइम पहले वो लापता हो गई और उसी की तहकीकात करने के लिए हमें एक शख्स के पास पहुंचना है जिसका नाम है कार्वर क्रू। वो एक प्लेयर्स क्लब का मालिक है और आज रात उसने तुम्हें भी इन्वाइट किया है, इसलिए मैं तुम्हारे साथ उसके क्लब में जाना चाहती हूँ। और इस बात को सुनने के बाद में अब लूसीफर भी उसकी हाँ में हाँ मिला देता है और वहीं पर रात को अब ये दोनों पहुंच जाते हैं उसी क्लब के अंदर जहां पर काफी सारी लड़कियां, दारू और काफी शानदार पार्टी चल रही थी। और तभी वहां पर एक लड़का भागता हुआ आता है और उसका नाम लेता है कि कार्वर तुम ही हो असली कातिल और तुम्हें मैं पकड़ के रहूंगा, जिंदा छोड़ूंगा नहीं और तुम्हें तो सजा मिलेगी। तब वहां पर लूसीफर उसे आके कहता है कि सजा देना तो मेरा काम है, आखिर तुम्हारे साथ क्या हुआ?
तो वो उसे बताता है कि मेरी बहन लिंसी जो कि 3 दिनों से गायब है और मैं जानता हूं कि इसके पीछे इसी कार्वर का हाथ है, उसने इसे जान से मार दिया। उनकी ये बातें चली रही थी, लेकिन तभी वहां पर कार्वर की सिक्योरिटी आ जाती है और वो उस लड़के को बाहर निकाल देती है। थोड़ी देर के बाद में वो सेमिनार स्टार्ट होता है जहां पर कार्वर क्रू अब सभी लोगों के बीच में आता है और वो लोगों को बताता है कि मर्द एक भगवान की सबसे शानदार क्रिएशन है, वो हमेशा भेड़िए की तरह होते हैं और लड़कियां जो कि भीगी बिल्ली की तरह होती है। उनको पटाने के लिए 5 तरीके हैं, उनकी रक्षा करो, ब्रेव बनो, उनका साथ दो और सब कुछ खोल कर दे दो जो वो पाना चाहती है। इन बातों को सुनने के बाद में लूसीफर अपना हाथ खड़ा करता है, उसे कहता है कि ये सारी चीज़ें तो मेरे पास ऑलरेडी है, लेकिन फिर भी मेरे पास में जो लड़की बैठी है वो मेरे साथ सेक्स नहीं करना चाहती, तुम्हारा इस बारे में क्या ख्याल है? तो वहां पर पहले तो वो उसे कहता है कि जरूर तुम में उसे वो नहीं मिल पा रहा होगा जो उसे चाहिए, तुम यहाँ पर बैठकर बस मेरी बातें सुनो और सब कुछ तुम्हें समझ में आ जाएगा। तो लूसीफर उससे कहता है कि जो तुम मुझे बता रहे हो वो ऑलरेडी मेरे पास में है और यहाँ तक कि मुझे लगता है कि शायद तुमसे ज्यादा ही है, लेकिन फिर भी ये मेरी बात नहीं मानती, आखिर मैं करूँ तो क्या करूँ? और बातों ही बातों में लूसीफर सच बता देता है कि ये एक पुलिस वाली है, शायद इसीलिए मेरी दाल नहीं गल रही। और जैसे ही कार्वर को पता लगता है कि यहाँ पर एक पुलिस कमिश्नर मौजूद है, तो वो वहां पर अपनी सिक्योरिटी को बुलाकर उन दोनों को ही अपने सेमिनार से बाहर खदेड़ देता है। और बाहर निकल जाने के बाद में वहां पर उसके पास में उसकी कमिश्नर का कॉल आता है और वो कहती है कि आखिर तुमने ये गड़बड़ क्यों करी, तुमने सारे प्लान को मिट्टी में मिला दिया, कार्वर क्रू को हम पकड़ने वाले थे मगर तुमने सारा काम खराब कर दिया। तो वो कहती है कि इसके अंदर मेरा हाथ नहीं, इसके अंदर लूसीफर का हाथ था। और तभी उन दोनों के बीच के अंदर जंग छिड़ जाती है, वो दोनों ही आपस में एक दूसरे को कसूरवार ठहराने लगते हैं। मगर तभी वहां पर क्लोई से कहती है कि ये बात हमारे सेक्स करने या रात में सोने की नहीं, बल्कि एक लड़की के लापता हो जाने की, और क्या पता वो जिंदा भी है या नहीं। अगर तुमने मेरा साथ दिया तो कम से कम एक इंसान की जान तो बचा पाएंगे। और अब ये बात उसको समझ में आती है। वहीं पर सीन शिफ्ट होता है उनके क्लब में, जहां पर अब मेज़किन के सामने पहुंच जाता है अमेनेडिल और वो उसे कहता है कि अब और कितना समय लूसीफर यहाँ पर बताएगा, शायद मुझे तो लगता है कि तुम भी उसके साथ में मिल गई हो डीमन। तब वहां पर वो कहती है कि वो लूसीफर की मर्जी है, वो चाहे तो यहाँ पर रहे और या फिर चाहे तो सीधा नर्क में पहुंच जाए, तुम उसे कहने वाले कुछ नहीं होते हो। और इसी गर्मा गर्मी के अंदर उन दोनों के बीच में तगड़ी फाइट शुरू हो जाती है। लेकिन मेज़किन चालाक थी और वो अपनी जीभ से अमेनेडिल को चाटने लगती है और उसे कहती है कि मैं जानती हूँ कि तुम्हारी ज़रूरतें क्या हैं। और तभी अमेनेडिल उसे छोड़ देता है और वो उसे कहता है कि मैं चाहूँ तो बहुत कुछ कर सकता हूँ, मैं एक एंजल हूँ और तुम सिर्फ एक डीमन, मगर मैं चाहकर भी कुछ नहीं कर सकता क्योंकि मैं मजबूर हूँ अपने पिता के ऑर्डर्स के थ्रू। और ये कहकर वो वहां से निकल जाता है। वहीं पर सीन शिफ्ट होता है अब क्लोई पर। अब उसे ये बात तो पता थी कि सेमिनार के खत्म हो जाने के बाद में एक आफ्टर पार्टी भी रखी है कार्वर क्रू ने, तो उसी की पार्टी के लिए वो वहां पर पहुंची होती है। और तभी उसके सामने लूसीफर नंगा खड़ा हो जाता है और वो उसे कहता है कि मुझे देखो, आज सुबह मैंने तुम्हें देखकर अपनी आंखें सेक ली थी, अब तुम भी मुझे देखकर अपनी आंखें क्यों नहीं सेक लेती हो। और जैसे ही वो उसे देखती है वो एकदम से अपनी नजरें फिरा लेती है और वो उसे कहती है कि जाकर तुम कुछ पहनते क्यों नहीं हो, तुम यहाँ पर नंगे क्यों घूम रहे हो। तो लूसीफर से कहता है कि आखिर देखने में हर्ज ही क्या है, क्या पता तुम्हें भी मजा आ जाए, और वैसे भी आज रात की पार्टी है, लेकिन उससे पहले हम चाहें तो थोड़ा सा टाइम स्पेंड कर सकते हैं अगर तुम चाहो तो। और तभी वहां पर क्लोई को उसके पीठ पर निशान दिखते हैं, जैसे कि किसी के पंख उखाड़ दिए हों। तो वो उसके पास आकर उससे पूछती है कि आखिर ये तुम्हारा हाल किसने किया।
तो वहाँ पर लूसीफर कहता है कि इसके पीछे मेरे पिता का हाथ है, हालांकि ये पंख तो मैंने ही कटवाए, यानी कि मैंने मेस्किन को बोला था कि कैंची से मेरे पंख काट दो और उसने काट दिए, लेकिन गलती मेरे पिता की थी। और बातों ही बातों में वो दोनों डिसाइड करते हैं कि हमें जल्दी तैयार होकर आफ्टर पार्टी के लिए निकलना चाहिए, क्योंकि अगर ये मौका भी हाथ से निकल गया तो फिर कार्वर क्रू हमारे पकड़ में कभी नहीं आएगा। और तभी वहां पर लूसीफर उसे एक ड्रेस ला कर देता है और उस ड्रेस को पहन लेने के बाद में अब क्लोई और लूसीफर दोनों पहुंच जाते हैं उसी पार्टी के अंदर। क्लोई इतनी सुंदर लग रही थी कि उससे बात करने के लिए वहां पर पार्टी में मौजूद सभी लोग आ जाते हैं और उसे एक एक करके पटाने की कोशिश करते हैं, लेकिन जब लूसीफर जैसा हैंडसम लौंडा उसे नहीं पटा पाया तो वो सब बुढ़े क्या कर पाते। और थोड़ी देर के बाद में उन दोनों की नजर पड़ती है कार्वर पर, वो उसे पकड़ लेते हैं और उसे पूछते हैं कि आखिर तुमने लिंसी का क्या किया। तो वहां पर कार्वर कहता है कि इसके अंदर मेरा हाथ नहीं बल्कि उन किडनैपर्स का हाथ है, उन किडनैपर्स ने ही लिंसी को अगवा कर लिया है और अभी उनको कॉल आता ही होगा। और थोड़ी देर के अंदर एक कॉल आता है और तब वहां पर वो कॉल उठा लेता है लूसीफर और वो पूछता है कि आखिर लिंसी कहाँ पर है। तो किडनैपर्स कहते हैं कि हमें 30 लाख लाकर दो और लिंसी को ले जाओ। तब वहाँ पर लूसीफर कहता है कि ठीक है, डील मंजूर। लेकिन तभी वहाँ पर किडनैपर कहता है कि तुम अगर आओ तो अकेले आना, कोई भी पुलिस साथ में मत लाना। और लूसीफर कहता है कि ठीक है, डेविल के साथ तुम्हारी डील डील रहेगी, मैं तुम्हारी बात को मानूंगा, लेकिन इससे पहले मुझे इस बात का सबूत दो कि लिंसी जिंदा है। और थोड़ी देर बाद में वो किडनैपर अब कार्वर के मोबाइल पर एक वीडियो भेजता है। उस वीडियो के अंदर हमें दिखाई जाती है लिंसी, जिसकी हालत काफ़ी ज़्यादा बुरी थी, उसे काफ़ी पीटा गया था। इसे देखकर कार्वर कहता है कि ठीक है, मैं 30 लाख देने के लिए तैयार हूँ क्योंकि मैं लिंसी से काफ़ी ज़्यादा प्यार करता हूँ। तब वहाँ पर लूसीफर कहता है कि तुम तो बेटे बड़े हैवी ड्राइवर निकले, पहले तो तुम कह रहे थे कि लड़कियों को पटाना कैसा है, हबशी कैसे बनना है, भेड़िए किस तरीके से बनकर लड़कियों का फायदा उठाना है, और अब तुम कह रहे हो कि तुम्हें लिंसी से प्यार हो गया। तब वहाँ पर कार्वर सच्चाई बताता है कि आज से 3 महीने पहले हम मिले थे और इससे मिलने के बाद मैं अपना दिल उसे दे बैठा और उसे बचाने के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ। और अब इसी के साथ लूसीफर 30 लाख लेकर क्लोई के साथ में एक जगह पर पहुंचता है, मगर तब तक वो टाइम नहीं आया था जिस टाइम पर किडनैपर ने उन्हें बुलाया था। तो कार के अंदर बैठे बैठे क्लोई और लूसीफर आपस में बातें करने लगते हैं। तब वहां पर क्लोई लूसीफर को पूछती है कि आखिर तुम बाकी लोगों से अलग क्यों हो। तब वहां पर लूसीफर कहता है कि मैंने तो तुम्हें पहले भी बताया था कि मैं इमॉर्टल हूँ और इसी के साथ ही मेरे पास वो शक्ति है जिससे मैं किसी भी ख्वाहिश को जान सकता हूँ। क्या तुम्हें मेरी बात पर भरोसा नहीं है? चाहो तो मुझे गोली मार कर देख लो। तो क्लोई इससे कहती है कि तुम्हें गोली पड़ने पर कैसा लगता है। तो वो उसे छोटी सी चिमटी काटता है और कहता है कि बस मुझे इतना ही दर्द होता है, गोली तो मानो मुझे जैसे छू कर निकल जाती है। और उन्हीं की बातों के चक्कर में अब वो देखते हैं कि वहाँ पर पहुँच जाता है कार्वर। तब उन दोनों को शक होता है कि पहले तो कार्वर ने मना किया था कि वो नहीं पहुंचेगा, फिर वो यहाँ पर कैसे पहुंच गया। अब वो दोनों वहाँ से उसका पीछा करते करते आगे बढ़ने लगते हैं, मगर तभी वहाँ पर लूसीफर अंदर जाकर गेट बंद कर देता है और कहता है कि डील is deal, मैंने उसके साथ में डील करी थी कि कोई भी पुलिस वाला नहीं आएगा, तो मैं तुम्हें अंदर आने कैसे दे सकता हूँ। और इसके बाद में लूसीफर पहुंच जाता है अब कार्वर के साथ में उस पूरे सेंटर हॉल में जहां पर किडनैपर ने उन्हें बुलाया था। किडनैपर उन्हें कहता है कि मुझे 30 लाख दे दो। तब वहां पर लूसीफर कहता है कि इसके पहले तुम मेरे सामने लिंसी को लेकर आओ, वरना मैं तुम्हें पैसे नहीं दूंगा।
वो उसके हाथ से बैग खींचने की कोशिश भी करता है, मगर लूसीफर तो इतना ताकतवर था कि आखिर वो उसके हाथ से बैग कैसे छुड़वाता। लेकिन तभी यहाँ पर इस कहानी का सबसे बड़ा प्लॉट रिवील होता है। लिंसी को किसी किडनैपर ने नहीं बल्कि लिंसी ने खुद अपने आप को किडनैप करवाया था और वो किडनैपर भी और कोई नहीं बल्कि उसका भाई केविन ही था। और तब वो गन तान देती है कार्वर के सामने और उसे कहती है कि तुमने मेरा मजाक उड़ाया, तुमने मुझे यूज़ किया, मेरा शोषण किया, मैं एक वर्जिन लड़की थी और तुम्हारी वजह से मेरी ज़िंदगी बर्बाद हुई है और तुम यहाँ पर आकर लोगों को क्या शिक्षा देते रहते हो कि लड़की को कैसे पटाना है, मैं तुम्हें जिंदा ही नहीं छोड़ूंगी। और वो उसे जान से मारने लगती है, मगर तब वहां पर लूसीफर बीच में आ जाता है और उसे कहता है हालांकि गलती तो कार्वर ने जरूर की है मगर इसकी सजा सजाए मौत नहीं है, इसको पुलिस के हवाले कर देना चाहिए। लेकिन तभी वहां पर पहुंच जाती है क्लोई और वो भी उस पर बंदूक तान देती है और वो उसे कहती है कि आखिर तुमने मुझे समझ के क्या रखा है, क्या तुम इन किडनैपर्स के साथ में मिले हुए हो? तब वहां पर लूसीफर उसे कहता है कि मैं डेविल हूँ, बंदूक को नीचे कर दो, वैसे भी तुम्हारी गोली का मुझ पर कोई असर नहीं होगा। तो क्लोई कहती है कि मैं सचमुच गोली चला दूंगी। तो लूसीफर कहता है कि अच्छा ठीक है, अगर तुम्हें चलानी है तो चलाओ, मेरी टांग पर चलाओ और फिर तुम्हें पता चल जाएगा कि मैं हूँ कौन। और जैसे ही क्लोई उसकी टांग पर गोली चलाती है तो पहले तो लूसीफर कहता है कि देखा मैंने कहा था तुम्हें, मैं तो इमॉर्टल हूँ, मुझे कुछ नहीं होता। और तभी वो कहता है कि धत तेरी की वाट लग गई। अब उसकी टांग से खून निकलने लगता है और तब लूसीफर सोचता है कि ये क्या हो गया भाई, मेरी टांग से खून कैसे निकल रहा है। और धीरे धीरे वो वहीं पर गिर जाता है। उसी मोमेंट पर वहां पर पुलिस भी आ जाती है और वो कार्वर और साथ ही उसके भाई को गिरफ्तार करके ले जाती है। वहीं पर हमें दिखाया जाता है कि लूसीफर क्लोई की लेफ्टिनेंट से बात कर रहा होता है और वो उसे भी पटाने की कोशिश कर रहा होता है। अब हालांकि नॉर्मली क्लोई ने गोली चलाई थी तो उसे भी सजा मिलनी चाहिए थी, लेकिन लूसीफर ने यह बात घुमा दी कि वो चोरों को पकड़ने के चक्कर में उसकी गोली चली और वो गलती से मुझे लग गई, इसमें क्लोई का कोई भी हाथ नहीं। और लेफ्टिनेंट उसकी बातों से एग्री करके उसे छोड़ देती है। और वहीं पर अब ये दोनों आपस में बातचीत करने लगते हैं। हमने मिलकर एक और मिस्ट्री केस सॉल्व कर दिया। इसके बाद में क्लोई लूसीफर को उसके घर छोड़ देती है और बाद में अपने घर आती है। तब वहां पर ट्रिक्सी जाग रही होती है और तब ट्रिक्सी आकर अपनी मॉम को पूछती है कि आपके कपड़ों पर ये क्या लगा है। तो क्लोई कहती है कि ये केचप है। तो ट्रिक्सी कहती है कि नहीं, मुझे पता है कि ये खून है, मैं जानती हूँ कि आपने ज़रूर अभी कोई केस सॉल्व किया है और उसकी वजह से आपका ये हाल हुआ है, क्या आपके साथ में लूसीफर भी था? तो उसकी मॉम कहती है कि हाँ बेटा, मेरे साथ में लूसीफर भी था। तब वहाँ पर ट्रिक्सी कहती है कि मॉम, एक बार आपने मुझे कहा था कि मेरी स्कूल में एक लड़का पीटर जो मेरे ऊपर ऑरेंज फेंक कर मारता था तो मैं उससे काफी लड़ा करती थी, तो आपने मुझे कहा था कि वो जरूर तुमसे प्यार करता है, इसकी वजह से वो तुम्हारे साथ खेल रहा है। लेकिन मॉम, आपने तो लूसीफर को गोली मार दी, इसका मतलब आप उससे कई ज्यादा प्यार करती है। और इसी सस्पेंस के साथ में ये एपिसोड यहीं पर खत्म होता है।
Welcome everyone, मैं हूं प्रतीक्षा। इस एपिसोड की स्टार्टिंग होती है एक फैशन शो से, जिसका ऑर्गेनाइजर था बेनी जॉय। यहाँ पे मैजिकिन और लूसीफर दोनों ये फैशन शो एंजॉय कर रहे थे और हमारे मस्त मिजाज डेविल हमेशा से लड़कियों के आगे पीछे ही रहते थे। कुछ ही देर के अंदर वहाँ पे एक फायर होता है और सभी लोग वहाँ से भागने लगते हैं। मैजिकीन वहाँ से लूसीफर को निकालने की कोशिश करती है और थोड़ी ही देर में यहाँ पे पता चलता है कि एक मर्डर हो चुका है। सीन शिफ्ट होता है पुलिस स्टेशन में, जहाँ पे क्लोई और बैन आपस में बात कर रहे थे कि तुम अपना ध्यान रखो या फिर हो सकता है कि इस केस से दूर रहो, नहीं तो लूसीफर अगर तुम्हारे साथ में रहेगा तो तुम रोज किसी न किसी मुसीबत में पड़ती रहोगी। तो क्लोई कहती है कि मैंने उसे अपनी लाइफ से निकाल दिया है। ये वर्ड्स खत्म भी नहीं हुए थे कि तभी वहाँ पे लूसीफर आ जाता। लूसीफर क्लोई को कहता है कि मैं इस बार तुमसे नहीं तुम्हारी बॉस से मिलने के लिए आया हूँ। लूसीफर वहाँ क्लोई की बॉस से मिलता है और उसे कहता है कि मुझे ऑफिशियली कंसल्टेंट बनना है। तो वहाँ लेफ्टिनेंट लूसीफर को कहती है कि इसमें मेरा कोई फायदा नहीं है। और इसी के बाद में लूसीफर अपनी आंखों का मैजिक दिखाता है और लेफ्टिनेंट अपने इल्यूजन में चली जाती है, जिससे लूसीफर को पता चलता है कि इस लेफ्टिनेंट को कोई बहुत अच्छा डेजिग्नेशन चाहिए, इस कारण उसे कोई अच्छा केस सॉल्व करना था। और अब इन दोनों के बीच में डील तय हो चुकी थी कि लूसीफर अच्छे केस सॉल्व करके देगा लेफ्टिनेंट को, इसके बदले में लूसीफर को ऑफिशियली कंसल्टेंट बना दिया जाएगा। लूसीफर बाहर आके क्लोई को भी यही कहता है कि अब मैं तुम्हारे साथ में बिल्कुल ऑफिशियली चिपक चुका हूँ। ये दोनों अपने रीसेंट केस को सॉल्व करने के लिए निकलते हैं, जहाँ पे इन्हें बैनी जॉय के पास में जाना था। बैनी जॉय जैसे ही लूसीफर को देखता है तो वो कहता है कि बड़े दिनों बाद मिले हो तुम। इससे क्लोई को पता चलता है कि बैनी जॉय भी उन्हीं लोगों में से एक है जिसके ऊपर लूसीफर ने एक टाइम के अंदर एहसान किया था। बैनी पहले तो कुछ नहीं कहता है, लेकिन बाद में लूसीफर कहता है कि अब ये वही टाइम है जब तुम्हें मेरा एहसान चुकाना है। इसके बाद में बैनी बोलता है कि वहाँ पे शायद लैटिन किंग आए थे और वो लोग मेरे शो देखने के लिए झगड़ा कर रहे थे, अगर वो लोग अंदर नहीं आ पाते तो हो सकता है कि गैंग वॉर छिड़ जाती। और इसी के बाद में बैनी के असिस्टेंट जिसका नाम था हेक्टर, उससे इन्हें पता चलता है कि यहाँ पे डैनी और डिएगो नाम के लोग आए थे, इस केस को आगे सॉल्व करना था। लेकिन लूसीफर कहता है कि तुम कभी थोड़ा चिल भी कर लिया करो क्लोई। और लूसीफर क्लोई को कहता है कि हमें पुलिस स्टेशन बार में जाना चाहिए। क्लोई वहाँ जाने के लिए सख्त मना कर देती है। वो बोलती है कि वहाँ के लोग मुझे बिल्कुल पसंद नहीं करते। अब ये लोग बार में जब पहुंच चुके थे तो वहाँ के सारे इंस्पेक्टर क्लोई को घूर घूर के देख रहे थे। क्लोई वहाँ बताती है कि ये सब पल्मेटो केस से जुड़े लोग हैं और वो जो आदमी मुझे घूर रहा है वो मैल्कम का साथी है। उसे लगता है कि उस रात जो मर्डर हुआ था मैं उसे रोक सकती थी। गाइस, ये पल्मेटो केस ही है जो कि क्लोई को स्टार्टिंग से लेके एंड तक जोड़ती है। इस सीजन के हर एपिसोड में हमें पल्मेटो केस के बारे में कुछ न कुछ पता चलता जाएगा। जब वही इंस्पेक्टर आके क्लोई को कुछ गलत बोल जाता है तो लूसीफर ये चीज बर्दाश्त नहीं करता है और उस इंस्पेक्टर को जाके एक पंच लगा देता है। यहाँ हमें दिखाया जाता है कि मैजिकिन अमेनिडियल से मिलने आती है। अमेनिडियल कहता है कि तुम यहाँ पे कर क्या रही हो, तुम्हें लूसीफर को वापस घर लेके जाना है। तो मैजिकिन कहती है कि वो आजकल मेरी बात कुछ भी नहीं सुनता है, वो मुझसे बात नहीं करता है बल्कि एक खास लड़की से बात किया करता है। इसके बाद अमेनिडियल को पता चलता है कि यहाँ बात डॉक्टर लिंडा की हो रही है। अमेनिडियल अब पहुंच चुका था लिंडा के ऑफिस में, जहाँ पे लिंडा उसे देख के डर जाती है और पूछती है कि तुम अंदर कैसे आए। और अमेनिडियल वहाँ पे सफेद झूठ बोल के बताता है कि मैं डॉक्टर कैनन हूँ, जो कि जस्ट अभी आपके पास वाले ऑफिस में शिफ्ट हुआ हूँ। यहाँ लूसीफर के क्लब के अंदर मैजिकिन लूसीफर से बात करती है कि तुम्हारा खून बहा है, तुम्हें इस चीज के बारे में कुछ नॉलेज भी है या नहीं है। तो लूसीफर कहता है कि तुम्हारा काम ही क्या है फिर, तुम्हें मेरे लिए ही भेजा गया है, बल्कि तुम्हें मेरे लिए ही बनाया गया है, तो तुम हर समय मेरे आसपास रहो, यही तुम्हारा काम है। और अब वहाँ पे डैन भी आ चुका था, यानी कि क्लोई का एक्स हस्बैंड। वो लूसीफर को थ्रेट देता है कि तुम जिसके साथ घूम रहे हो वो मेरे बच्चे की माँ है, तो तुम्हें उसका ख्याल रखना जरूरी है। और लूसीफर उसे कहता है कि बिल्कुल सर। अब लूसीफर और क्लोई पहुंच जाते हैं डैन और डिएगो के घर पे, जहां क्लोई ने लूसीफर को कार में ही बंद कर दिया था और क्लोई खुद अकेली जाके डोर पे नॉक नॉक कर रही थी कि इतने ही देर में घर के अंदर से चीखने की आवाज आती है। क्लोई नॉक नॉक करने के बजाय सीधा दरवाजा तोड़ के अंदर पहुंचती है तो वो देखती है कि एक तरफ तो डैनी और डिएगो बेड पे है और दूसरी तरफ लूसीफर बिना दरवाजे में से एंटर किए सीधा यहाँ पे कैसे बैठ सकता है। ये कपल लूसीफर और क्लोई के ऊपर चिल्लाते हैं, बोलते हैं कि तुम बिना परमिशन के अंदर कैसे आए। तो क्लोई कहती है कि हमें बस थोड़ी पूछताछ करनी है बैनी के शो पे जिसकी डेथ हुई थी उससे रिलेटेड। ये बात सुन के डिएगो वहाँ पे रोने लगता है। तब डैनी कहती है कि आखिर ये इसकी बहन थी, पाओलो को बैनी के शो में जाना था, हम लोगों के पास में 3 ही टिकट थे, इसी कारण हम लोग नहीं गए और पाओलो को वहाँ पे भेज दिया था, लेकिन हमें नहीं पता था कि वहाँ पे ऐसा कुछ हो जाएगा। लूसीफर डिएगो को जब रोता हुआ देखता है तो बोलता है कि ये मर्डर इसने नहीं किया है और वहां से उन्हें पता चलता है येलो वाइपर के बारे में। इसी टाइम क्लोई के फोन पे एक पिंग आता है जहां पे एक और मर्डर हुआ था। जब क्लोई और लूसीफर मर्डर लोकेशन पे पहुंचते हैं तो वहां पे बेनी जॉय रो रहा था जोर जोर से। वो मर्डर किसी इंसान का नहीं बल्कि बेनी के पिग का हुआ था। तब क्लोई वहां पे बेनी को पूछती है कि क्या तुम्हें पता है कि येलो वाइपर वापस से जेल से बाहर आ चुका है? तो बेनी कहता है कि नहीं, मुझे इस बारे में कुछ नहीं पता। क्लोई पूछती है कि आखिर तुमने इतने सालों तक उससे बात क्यों नहीं की? तो बेनी कहता है कि हम दोनों ही आर्टिस्ट थे, एक केस के अंदर वो अरेस्ट हो चुका था, मैंने उससे बहुत बार बात करने की कोशिश की लेकिन मेरी बात नहीं हो पाई उससे। इसके बाद में सीन शिफ्ट होता है लिंडा के ऑफिस में, जहां पे मैनेडियल लिंडा को बोलता है कि क्या तुम मेरे साथ कॉफी पीना पसंद करोगी और अगर तुम चाहो तो किसी पेशेंट से रिलेटेड मुझसे बात कर सकती हो। अमेनेडियल ने यहाँ पे लिंडा को पूरी तरीके से फंसा दिया था अपने पेशेंट के बारे में बात करने के लिए, यानी कि लूसीफर के बारे में बात करने के लिए। अब लूसीफर और क्लोई पहुंचते हैं येलो वाइपर के पास में। येलो वाइपर रियल में एक बहुत ही अच्छा आर्टिस्ट था जो कि अपने स्टूडेंट के साथ में एक वर्कशॉप ले रहा था। जब क्लोई और लूसीफर येलो वाइपर के पास में पहुंचते हैं तो येलो वाइपर इस बात से गुस्सा था कि बिना सर्च वारंट के वो उससे कैसे पूछताछ कर सकते हैं। ये बात अभी चल ही रही थी कि वहाँ पे एक के बाद एक खूब सारी कार्स आ जाती है और उन कार्स में थे डैनी और डिएगो। उन्हें लगता है कि डिएगो की सिस्टर यानी कि पाओलो का मर्डर जो कि बैनी जॉय के कॉन्सर्ट में हुआ था वो येलो वाइपर ने किया था। सभी अपनी गन्स येलो वाइपर पे लगा देते हैं और बोलते हैं कि तुम दोनों पुलिस वाले यहाँ से चले जाओ, नहीं तो इस बीच में तुम भी मारे जाओगे। लूसीफर इन सभी को अपनी बातों में फंसाता है और बाकियों को पीछे से निकलने के लिए इशारा देता है। जब डैनी का ध्यान पड़ता है कि पीछे से येलो वाइपर यहाँ से एग्जिट ले चुका है तो वो गुस्से में आ जाती है और तभी वहाँ पे गन्स चलने लग जाती है। लेकिन एक टाइम ऐसा आता है कि उस पूरी जगह की लाइट्स चली जाती है और डैनी और डिएगो के जितने भी लोग थे एक के बाद एक पिटे जा रहे थे। ये सब कुछ कमाल करने वाली और कोई नहीं बल्कि मैजिकीन थी, क्योंकि अब बात लूसीफर पे आ चुकी थी। मैजिकीन बोल के जाती है कि ये सिर्फ मैंने लूसीफर के लिए किया है। अब जब डैन फिर से क्लोई से मिलता है तो फिर से यही बात होती है कि तुम्हें इन केसेस से दूर रहना चाहिए और लूसीफर हमेशा ही तुम्हें मुसीबत में डाल देता है। ये वॉर खत्म होने के बाद में येलो वाइपर को क्लोई और लूसीफर अपने साथ ले जा रहे थे पुलिस स्टेशन, क्योंकि इन्हें एक गन भी मिली थी। कार में बैठे जब ये लोग बात कर रहे थे तो येलो वाइपर बोलता है कि अगर मुझे बैनी को मारना ही था तो मैं उसे घर जाके सीधा भी मार सकता, उसके फैशन शो में जाके उसे मार के खुद नहीं फंसता। तो लूसीफर सोचता है कि ये बात तो बिल्कुल सच कह रहा है, अगर उसे मारना ही होता तो सीधा करेक्ट शॉट लगाता। और क्लोई कहती है कि हो सकता है कि ये शॉट जान करके लगाया हो, यानी कि बैनी जॉय को कभी मारना ही नहीं था। इसके बाद ये लोग सीधा गाड़ी घुमा के पहुंच जाते हैं बैनी जॉय के घर पे। लूसीफर और क्लोई बैनी से पूछते हैं कि आखिर क्या रीजन था कि येलो वाइपर जेल में गया। तब वहाँ पे बैनी बोलता है कि वो भी एक छोटा मोटा आर्टिस्ट है और वो कुछ खास पॉपुलर हो नहीं पाया, इसी कारण वो मुझसे जलता था। लेकिन तब तक इनके सामने येलो वाइपर भी आ चुका था और उसके बाद में येलो वाइपर बैनी को बोलता है कि तुम झूठ बोल रहे हो, अगर ऐसा ही होता तो 5 सालों में तुम मुझसे एक बार तो मिलने जरूर आते। और तभी वहाँ पे क्लोई और लूसीफर भी बोलते हैं कि निशाने लगाने वाला और कोई नहीं बल्कि शूटर ही हो सकता है, क्योंकि हेक्टर के हाथ पे एक ऐसा टैटू बना था जो कि शार्प शूटर के हाथों पे होता है। तब हेक्टर बोलता है कि मुझसे ये सब कुछ बैनी ने करवाया है, बैनी ने बोला था कि वो मुझे पार्टनर बनाएगा, इसी कारण मुझे अपने सबसे फेवरेट पिक को भी मारना पड़ा। अब लूसीफर यहाँ पे बैनी को एक पंच लगाता है जिससे कि वो खुद ही की पेंटिंग में से निकल के बाहर आ जाता है। और इसके बाद में लूसीफर अपना डेविल फेस बैनी को दिखाता है। बैनी ये फेस अपनी लाइफ में कभी नहीं भूल सकता था। अब ये सभी लोग केस सॉल्व करके बाहर आ चुके थे, जहाँ पे क्लोई फिर से एक बार लूसीफर को thank you बोलती है। और इसके बाद में मैजिकीन और लूसीफर के बीच में बात हो रही थी। मैजिकीन बोलती है कि हाँ, तुमने ही तो मुझे बनाया है, मैं तो हमेशा तुम्हारे पीछे पीछे ही चलूंगी, उन चीजों से भी तुम्हें बचाऊंगी जो चीजें तुम्हें दिखती है और नहीं दिखती है। यह एपिसोड खत्म उस सीन पे होता है जहाँ पे क्लोई सो रही थी और उसे लगता है कि घर में कोई है। घर में और कोई नहीं बल्कि मैजिकीन थी। मैजिकीन क्लोई को बिल्कुल पसंद नहीं करती थी। इसके आगे क्या होता है हम देखेंगे अगले एपिसोड में। लूसीफर के सीजन 1 एपिसोड 6 के बारे में बात करने वाली हूँ, जहाँ पे हमने लास्ट एपिसोड क्राइम के साथ छोड़ा था, यानी कि डिटेक्टिव डेकर और लूसीफर ने मिलकर एक केस सॉल्व किया था। अब इसी के साथ हम एक नया एपिसोड शुरू करने वाले हैं जिसके अंदर बहुत सारी मिस्ट्री है। इसी के साथ हमें लूसीफर के बारे में और जानने को मिलेगा और साथ ही एपिसोड के एंड में हमें ये भी पता चलेगा कि लूसीफर असल में एक डेविल है या फिर एक एंजल। एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं कि एक चोर बहुत बड़े से गोडाउन में एक कंटेनर की चोरी कर रहा था और दूसरी तरफ हम देखते हैं कि लूसीफर अपने क्लब के अंदर सिंगिंग कर रहा था। जिस गोडाउन में चोरी हो रही थी वहाँ का गार्ड उस चोर को रोकने के लिए आता है, लेकिन जिस आदमी ने उस कंटेनर को चुराया था उसने वहाँ की गार्ड को मार दिया था। अब इस कंटेनर में क्या है और ये गोडाउन किन चीजों से भरा है इसके बारे में आपको आगे पता चलेगा। अब यहाँ पे हमें क्लोई दिखाई जाती है जो कि अपनी बेटी ट्रिक्सी से बात कर रही थी और पूछ रही थी कि आखिर चॉकलेट केक किसने खाया है। डैन उससे बातों ही बातों में पूछ लेता है। क्लोई और डैन रात के डिनर के बारे में बात कर रहे थे और तभी इसी टाइम क्लोई के पास में एक नया केस आ चुका था। यहाँ लूसीफर के क्लब में मैजिकिन लूसीफर के लिए दो लड़कियां लेके आई थी, लेकिन लूसीफर जब से कंसल्टेंट बना था उसके पास में अब ड्यूटी के अलावा दूसरा कोई टाइम नहीं था। वो क्लोई की हेल्प के लिए उन दोनों लड़कियों को छोड़ के चला जाता है। अब जब वो क्राइम सीन पे पहुंचता है तो क्लोई उसे सारी डिटेल्स बताने लगती है। लूसीफर उस डेड बॉडी को देख के कहता है कि क्या कुछ और इंटरेस्टिंग चीज है, किसी को मारना है या फिर कहीं पे डकैती करनी है। कुछ इंटरेस्टिंग हो तो मुझे तुम रोका करो क्लोई, नहीं तो मेरे लिए ये सब कुछ बोरिंग है। ये सब कह के लूसीफर उस क्राइम सीन से चला जाता है और वापस से पहुंच जाता है अपने ही क्लब में, जहां पे मैजिकिन लूसीफर को बताती है कि तुम्हारे लिए एक बैड न्यूज है, जो कंटेनर चोरी हुआ है वो और किसी का नहीं बल्कि तुम्हारा ही है लूसीफर। लूसीफर जब ये बात सुनता है तो कोई खास गौर नहीं करता है और इसके बाद में मैजिकिन लूसीफर को कहती है कि ठीक है, अगर तुम्हें ही इस बात से फ़र्क नहीं पड़ रहा है तो मुझे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। तुम धीरे धीरे इंसान बनते जा रहे हो और किसी भी चीज़ को खोने से अब तुम्हें डर नहीं लगता है। लूसीफर को ये बात सोचने पे मजबूर कर देती है और इसके बाद में लूसीफर फिर से उसी क्राइम सीन पे पहुंच जाता है जहाँ पे क्लोई अभी भी इन्वेस्टिगेशन कर रही थी और वो क्लोई को कहता है कि मुझे तुम्हारे साथ काम करना है क्योंकि वो जो कंटेनर चोरी हुआ है वो और किसी का नहीं बल्कि लूसीफर मॉर्निंग स्टार का ही है। अब ये दोनों एक बीच पे पहुंचते हैं जहां पे लूसीफर एक आइसक्रीम वैन के पास रुकता है और फ्रैंकी नाम के आदमी का गला पकड़ लेता है। क्लोई जब पूछती है कि ये आखिर कौन है और तुमने इसे क्यों पकड़ा है, तो लूसीफर बताता है कि जिस गोडाउन से कंटेनर चोरी हुआ है उसके बारे में इसी आदमी को पता है। ये गोडाउन उसी का है, मैजिकिन ने मुझे इसी से मिलवाया था, यानी कि अगर वहाँ कुछ चोरी हुआ होगा तो सबसे पहले इसे ही पता होगा। लेकिन फ्रैंकी मना कर देता है कि मुझे कुछ भी नहीं पता है और लूसीफर जब उसे ज्यादा धमकाता है तो वो लॉस डियाब्लोस के बारे में बताता है। डेकर इस ग्रुप को जानती थी, ये एक बाइकर क्लब का ग्रुप था। क्लोई लूसीफर से पूछती है कि आखिर तुम्हारे कंटेनर में क्या रखा था, तो लूसीफर क्लोई की किसी बात का जवाब नहीं देता है। इसी कारण क्लोई डैन को कॉल लगा देती है और कहती है कि मुझसे आज तक लूसीफर ने कुछ भी नहीं छुपाया है, लेकिन इस कंटेनर में जरूर कोई ना कोई बात है, तुम उसके क्लब जाओ और वहाँ पे कुछ पूछताछ करो। डैन लूसीफर को बिल्कुल पसंद नहीं करता है, इसी कारण वो उसे क्लोई से दूर करने का कोई मौका नहीं छोड़ता है। और अब वो पहुंच जाता है लक्स में, जहाँ पे मैजकीन अकेली बैठी थी। वो मैजकीन से कहता है कि मुझे तुम्हारे अकाउंट्स देखने हैं। मैजकीन उसे बातों में फंसाती है और कहती है कि बुक्स काफी ज्यादा भारी है, तुम्हें मेरे साथ चलना पड़ेगा। कुछ दूर आगे जाने के बाद में मैजकीन एक पंच के साथ में ही डैन को वहीं पे ढेर कर देती है। अब यहाँ पे लूसीफर की थेरेपी का टाइम था, जहाँ पे सीन शिफ्ट हुआ था लिंडा के ऑफिस में। डॉक्टर लिंडा अभी भी अपने उसी क्वेश्चन पे अटकी हुई थी, यानी कि लूसीफर की पहचान के बारे में। लूसीफर अभी भी अपने ही वर्ड्स पे अटका हुआ था कि मैं डेविल हूँ। इन दोनों की कहा सुनी के कारण लूसीफर थोड़ा गुस्सा हो जाता है और वो वहाँ से चला जाता है। लूसीफर को गए हुए कुछ सेकंड ही नहीं हुए थे कि वहाँ पे उसका भाई अमेनेडील पहुंच जाता है और वो फिर से डॉक्टर लिंडा से लूसीफर के बारे में पूछने की कोशिश करता है कि आखिर कोई भी माँ बाप अपने बेटे का नाम लूसीफर क्यों रखेंगे। और इसी के साथ में अमेनेडील लिंडा को बताता है कि उसे बाइबल का हर एक पेज अच्छे तरीके से याद है। यहाँ डैन की आंखें क्लोई के घर में खुलती है जहाँ उसने कोई भी कपड़ा नहीं पहन रखा था। वो जब उठ के अपने आसपास देखता है तो पाता है कि अब क्लोई और ट्रिक्सी भी घर पे आ चुके हैं। वो जिस रूम में था वहाँ पे ट्रिक्सी भी पहुंच जाती है और अब इन दोनों के बीच में ये डील होती है कि ट्रिक्सी को साल भर चॉकलेट केक मिलेगा और तभी वो डैन को कपड़े ला के देगी। अब डैन यहाँ पे एक फीमेल सूट पहन के मैजिकीन के पास में पहुंचता है और मैजिकीन से झगड़ा करता है कि तुमने मेरे साथ ये क्या किया है, इस कारण तुम्हें पुलिस स्टेशन चलना पड़ेगा। मैजिकीन डैन को कहती है कि ठीक है अभी चलो, लेकिन तुम वहाँ पे कहोगे क्या कि तुम्हें एक बारटेंडर ने मार के गिरा दिया और अपनी एक्स वाइफ के घर पे छोड़ दिया। सीन शिफ्ट होता है क्लोई और लूसीफर के पास, जहाँ ये दोनों पहुंच चुके थे लॉस डियाब्लोस के अड्डे पे। वो एक बाइकर क्लब था जहाँ पे खूब सारी बाइक्स रखी थी। क्लोई लूसीफर को फोन में कुछ दिखाती है। वो बताती है कि डेड बॉडी के गले पे एक निशान बना था जो कि एक क्रॉस का है और यहाँ रखी बाइक्स पे भी यही क्रॉस बने हुए हैं। इससे लूसीफर कहता है कि केस इससे ज्यादा और क्या आसान हो सकता है, यानी कि हमें हमारा कातिल यहीं मिल जाएगा। ये दोनों क्लब के अंदर जाते हैं जहाँ लूसीफर बिना किसी से डरे टेबल के ऊपर खड़ा हो जाता है और सभी से पूछता है कि जिसने भी मेरा कंटेनर चुराया है वो मेरे सामने आ जाओ, नहीं तो तुम लोगों के लिए कुछ अच्छा नहीं होगा। हालांकि वहाँ पे जो बाइकर क्लब के लोग थे वो सारे अच्छे खासे तगड़े थे। इसके बाद में एक आदमी सामने भी आता है, लेकिन क्लोई उसे जमीन पे गिरा देती है और कहती है कि अब अगर कोई भी आगे आया तो वो सब सीधा जेल में जाएंगे। इसके बाद में वो आदमी वहाँ पहुँचता है जो कि इस बाइकर क्लब को ओन करता है, यानी कि हैंक। लूसीफर हैंक की आंखों में देख के उससे सच निकलवाता है, लेकिन हैंक अपने मुंह से सिर्फ यही बोलता है कि उसे तो एक कपड़े की शॉप ओपन करनी है। और इसके बाद में हैंक कहता है कि मुझे इसके बारे में कुछ ज्यादा मालूम नहीं है, जबकि क्लोई ने उसे वही क्रॉस वाली पिक्चर दिखाई थी। हैंक कहता है कि मेरा कोई भी आदमी उस गोडाउन में नहीं जाता है, हालांकि हम लोग उसकी निगरानी तो करते हैं लेकिन चोरी से हमारा दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं है, तो तुम लोग यहाँ से जा सकते हो और अब अगर कोई क्वेश्चन पूछना है तो वारंट लेके आओ। क्लोई और लूसीफर उस जगह को तो छोड़ देते हैं, लेकिन कार में बैठ के क्लोई कुछ चीजों का अजम्पशन लगा रही थी। यहाँ सीन शिफ्ट होता है लिंडा और अमेनेडील के पास में, जहाँ अमेनेडील लिंडा को लूसीफर से रिलेटेड कुछ चीजें बता रहा था, यानी कि लूसीफर वो था जिसके फादर ने यानी कि गॉड ने उसे सारे एंजल्स में से बेदखल कर दिया था। तो डॉक्टर लिंडा कहती है कि मेरे पास जो पेशेंट आता है वो कहता है कि सब लोग उसे ही बुरा मानते हैं, उसने किसी को फोर्स नहीं किया था कि कोई गलत काम करे, लेकिन उसे जो उसके फादर से रिस्पॉन्सिबिलिटी मिली है उसके कारण हर एक इंसान लूसीफर को ही डेविल मानता है, जबकि डेविल ने किसी को नहीं कहा है कि वो बुरा काम करे। अब यहाँ पे कार में बैठे हुए क्लोई ने जो अजम्पशन लगाया था कि हैंक अपने किसी भी आदमी को अरेस्ट नहीं होने दे सकता है, तो हो सकता है जिसने भी चोरी की हो वो उसे पर्सनली जाके मिले और उसे पनिशमेंट दे। और बिल्कुल ऐसा ही होता है। हैंक अपनी बाइक उठा के कहीं निकल जाता है। लूसीफर और क्लोई फिर से हैंक के सामने खड़े थे और वेट कर रहे थे कि क्या एक्टिविटी होती है। जहाँ पे क्लोई लूसीफर को कहती है कि मैं बहुत ब्लेस्ड हूँ जो तुम मेरे साथ में हो। ये बात सुन के लूसीफर कहता है कि मैं भी हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगा और ना मैंने कभी तुमसे झूठ बोला है और ना ही कभी बोलूंगा। ये बात सुनते ही क्लोई लूसीफर से फिर से पूछ लेती है कि आखिर तुम्हारे कंटेनर में क्या है, तो लूसीफर कहता है कि रशियन डॉल्स। और अब हैंक के पास में एक बाइक आके रुकती है। जो दूसरी बाइक पे बैठा आदमी था उसका नाम था रेनी और उसने सीधा हैंक को शूट कर दिया था और वहां से चला गया था। क्लोई कार से उतर के हैंक के पास में जाती है, जबकि लूसीफर कार उठा के सीधा रेनी के पीछे भागता है। ये दोनों एक बिल्डिंग में पहुंचते हैं जहां पे रेनी लूसीफर को देखने के बाद में शूट करने लगता है। रेनी भागता भागता टेरेस पे पहुंच जाता है, जहां लूसीफर रेनी से पूछता है कि आखिर तुमने वो सामान क्यों चुराया। तो रेनी कहता है कि क्या वो सामान तुम्हारा था? तो लूसीफर कहता है कि मुझे बताओ कि मेरा सामान तुमने कहाँ रखा है। रेनी काफी ज्यादा डर चुका था, वो बोल रहा था कि मैंने वो सामान देखा है। लूसीफर अब काफी ज्यादा गुस्से में आ चुका था और ऑलमोस्ट उसका डेविल फेस रेनी के सामने ही था। रेनी इतना ज्यादा डर चुका था कि उस बिल्डिंग से जंप लगा देता है। क्लोई जब तक टेरेस पे पहुंचती तब तक काफी देर हो चुकी थी। लूसीफर कहता है कि मैं उसे बचा नहीं सका। इसके बाद में क्लोई लूसीफर को कहती है कि हैंक अभी तक मरा नहीं है, यानी कि उसे गोली लगी है बट वो इंजर्ड है। इसी के साथ में उसने ये भी बताया है कि रैनी ने पैसों के खातिर वो कंटेनर चोरी किया था। उसे हैंक के साथ काम करने में कुछ खास पैसे नहीं मिल रहे थे। और वो लूसीफर को ये भी बताती है कि हम लोगों को एक कंटेनर मिला है जिसके ऊपर नाम लिखा है लूसीफर मॉर्निंग स्टार, तो क्या तुम मुझे वो कंटेनर दिखाओगे? तो लूसीफर कहता है कि जरूर, तुम मेरे साथ चलो। लूसीफर अपने कंटेनर को ओपन करता है जहाँ पे एक बॉक्स रखा था। क्लोई जब उस बॉक्स को ओपन करती है तो उसे बिलीव ही नहीं होता है कि असलियत में इसके अंदर रशियन डॉल्स ही रखी है। क्लोई लूसीफर को कहती है कि तुमने इतनी सारी मुसीबत सिर्फ इन डॉल्स के लिए ही ली थी, और वहां से क्लोई चली जाती है। क्लोई के जाने के बाद में लूसीफर उस कंटेनर की वॉल पे टच करता है और उसके बाद में एक सीक्रेट वॉल ओपन होती है, लेकिन उसके अंदर कुछ भी नहीं था। और लूसीफर कहने लगता है कि वो यहाँ नहीं है, चोरी हो चुके हैं। यहाँ पे डैन भी अब क्लोई के घर आ चुका था डिनर के लिए। और दूसरी तरफ गुस्से के अंदर भरा हुआ लूसीफर जब लिंडा से थेरेपी ले रहा था तो लिंडा फिर से वही बातें करने लगती है कि तुमने कुछ बुरा नहीं किया है, अगर तुम्हारे फादर ने तुम्हारे साथ कुछ किया है तो इसका मतलब है कि तुम्हें कोई जिम्मेदारी दी गई है। तो लूसीफर वहां पे जोर जोर से चिल्लाने लगता है कि ये कोई जिम्मेदारी नहीं थी, मुझसे मेरी असलियत छीन ली गई, मैं जो चीज चाहता भी नहीं था मुझे वो सारी चीज बियर करनी पड़ी। लोग मुझे हमेशा कहते हैं कि सारी बुराइयां मुझसे ही निकली है, आखिर जब मैंने कोई चीज की ही नहीं है तो उन सारी चीजों का टैग मुझ पे क्यों लगे। लूसीफर इतना ज्यादा गुस्सा हो चुका था कि वो लिंडा के ऑफिस के अंदर एक पंच मार के दीवार को तोड़ देता है और वहां से गुस्से में निकल जाता है। इस एपिसोड के लास्ट सीन में लूसीफर बात करता है मैजिकीन से और इसी के साथ में हमें लूसीफर का बैग दिखाया जाता है जिसके ऊपर कुछ वुंड्स बने हुए थे और वो मैजिकीन को कहता है कि मेरे विंग्स चोरी हो चुके हैं। लास्ट सीन हमें दिखाए जाते हैं लूसीफर के विंग्स। गाइज ये व्हाइट कलर के बहुत ही ब्यूटीफुल बड़े बड़े विंग्स थे।
इससे हमें पता चलता है कि लूसीफर के पास में एंजल विंग्स थे। तो चलिए दोस्तों, अब आप सभी लोगों से मैं मिलती हूँ इसके नेक्स्ट एपिसोड में। गाइस, पिछला जो 6th episode हमने लूसीफर का छोड़ा था वो छोड़ा था लूसीफर के जहाँ एंजल विंग्स चोरी हो गए थे। इसी के साथ हम यहाँ पे न्यू एपिसोड चालू करने वाले हैं, जहाँ पे हमें ये पता चलेगा कि लूसीफर के विंग्स उसे मिलते हैं या नहीं मिलते हैं, और अगर मिलते हैं तो लूसीफर अपने विंग्स का क्या करेगा, वो उसे हमेशा के लिए अपना लेगा या फिर उन एंजल विंग्स को हमेशा के लिए अपने से दूर कर देगा। एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं कि मेज अपने क्लब के अंदर बैठी थी, जहाँ पे वो एक लड़के को अपनी तरफ आने का इशारा करती है। इसके बाद मेज पूल के अंदर थी, जहाँ पे वो उस लड़के को भी इनवाइट करती है और कुछ ही सेकंड में हमें पता चलता है कि ये एक ट्रैप था, यानी कि इस लड़के को मेज ने पानी के अंदर ही पकड़ के रख रखा था। जब उसे बाहर निकाला गया तो लूसीफर उससे पूछता है कि बताओ मेरे एंजल विंग्स कहाँ हैं। वो पानी में डूबता हुआ लड़का कहता है कि मुझे इन विंग्स के बारे में कुछ नहीं पता है, यहाँ तक कि मैं तुम्हें भी नहीं जानता हूँ। तो लूसीफर कहता है कि तुम झूठ मत बोलो, मुझे सब पता है कि तुम कुछ फालतू सी चीज को भी काफी ज्यादा महंगा करके बेच देते हो, तो तुम्हें मेरे विंग्स के बारे में पता होगा। और मेज फिर से उसे पानी में डुबा देती है। लेकिन जब वो मरता हुआ आदमी अपने मुंह से कुछ भी नहीं कहता है तब लूसीफर को पता चलता है कि ये आदमी सच बोल रहा है और हो सकता है कि अब तक जो 5 लोगों को हमने ऐसे ही पूछा है वो सभी सच बोल रहे हो, शायद उन्हें मेरे विंग्स के बारे में नहीं पता हो। सीन शिफ्ट होता है पुलिस स्टेशन में, जहाँ पे सभी लोग क्लोई को बुरी नजरों से देख रहे थे। वहाँ पे डैन आता है और क्लोई को कहता है कि आज मैल्कम पे से पंप हट रहा है, क्योंकि तुमने उसके ऊपर जो इल्जाम लगाए यानी कि जो केस किया था, इसी कारण उसकी फैमिली को इंश्योरेंस के पैसे नहीं मिल रहे हैं और आज मैल्कम का आखिरी दिन है, हो सके तो तुम इस पुलिस स्टेशन से आज दूर रहो। इसी के साथ में डैन क्लोई को ये भी कहता है कि तुम्हारे पास सिर्फ आज के 24 घंटे ही है, अगर तुम्हें मैल्कम को पनिशमेंट देनी है तो तुम्हें उसके खिलाफ कुछ न कुछ एविडेंस ढूंढने ही पड़ेंगे। यहाँ पे क्लोई अपने घर पे जाके एविडेंस ढूंढ रही थी और वहाँ पे अभी लूसीफर भी पहुँच चुका था। लूसीफर और क्लोई आपस में बात करने लगते हैं, दोनों ही अपने अपने केसेस में उलझे हुए थे। लूसीफर से बात करने पे क्लोई को पता चलता है कि हो सकता है कि मुझे मेरा नजरिया बदलना पड़े और इसके बाद में क्लोई को एक क्लू मिल जाता है और लूसीफर को क्लोई से बात करने पे पता चलता है कि अगर लूसीफर किसी चीज में फंसा हुआ है तो उसे उस इंसान से बात करनी चाहिए जिससे वो कभी बात नहीं करता है। अब सीन शिफ्ट होता है एक बीच पे, जहाँ पे लूसीफर खड़ा था और अगले ही पल वहाँ पे एमेनेडियल आ जाता है। वो लूसीफर से पूछता है कि तुमने मुझे क्यों बुलाया है यहाँ पे, और इसके बाद में लूसीफर एमेनेडियल से बोलता है कि मेरे विंग्स चोरी हो चुके हैं, तुम मेरे भाई हो, तुम्हें इसमें मेरी मदद करनी चाहिए। और इसके बाद में एमेनेडियल बोलना शुरू करता है कि लूसीफर तुम इतने ज्यादा केयरलेस कैसे हो सकते हो, वो विंग्स कितने ज्यादा प्योर हैं और कितने ज्यादा पावरफुल हैं, वो अगर इंसानों के हाथ लग गए तो कितनी बड़ी तबाही हो सकती है, तुम्हें इस बात का अंदाजा भी है या नहीं है। लूसीफर एमेनेडियल से कहता है कि क्या तुम मेरी मदद करोगे या नहीं करोगे, और इस बार एमेनेडियल लूसीफर को बोलता है कि तुम तुम्हारा मैस खुद सुधारो, तुमने गलती की है तो उसे तुम्हें ही सुधारना पड़ेगा।
यानी कि वो लूसीफर की मदद करने से मना कर देता है। लूसीफर फिर से क्लोई के पास में पहुंचता है और क्लोई से मदद मांगता है कि तुम पुलिस वाले हो, तुम लोग चीजों को ढूंढ निकालते हो, तो तुम लोग मेरी मदद भी करो। तो क्लोई कहती है कि ठीक है, मैं पुलिस स्टेशन में एक बार बता दूंगी, वो लोग तुम्हारे विंग्स ढूंढ निकालेंगे। और इसी के साथ में वो कहती है कि मुझे पल्मेटो केस पे कुछ क्लू मिले हैं, क्या तुम हमारे साथ चलोगे? तो लूसीफर कहता है हमारे साथ। और उसके बाद में वहाँ पे डैन भी था, जिसका मतलब था कि क्लोई ने लूसीफर के जाने के बाद में डैन को वहाँ पे खुद की मदद के लिए बुलाया था। अब ये तीनों पल्मेटो स्ट्रीट पे पहुंच जाते हैं जहाँ पे मैल्कम का केस हुआ था। क्लोई उस केस को वापस रिक्रिएट करती है। वो लूसीफर को ड्रग डीलर बनाती है और डैन को मैल्कम बनाती है। वो कहती है कि ड्रग डीलर ने मैल्कम को पैसे दिए थे और उसके बाद में मुझसे कुछ आवाज हो गई थी, मैल्कम ने मुझे देखा भी था, लेकिन उसके बाद में भी उसने मुझे नजरअंदाज किया, मानो कि जैसे उसने मुझे नहीं देखा हो। और उसके कुछ ही सेकंड बाद में गोलियां चलनी शुरू हो गई। मैं दरवाजे के पीछे थी इसलिए बच गई, लेकिन वो गोलियां कैसे चली? तो लूसीफर कहता है कि बिल्कुल सिंपल केस है, वो ड्रग डीलर मैल्कम को क्यों मारेगा जबकि वो उसी का आदमी था। क्लोई ये बात सुनकर सोचने पे मजबूर हो जाती है कि आखिर ये बात बिल्कुल सच है, ड्रग डीलर अगर मैल्कम के काम आ रहा था तो मैल्कम को वो भला क्यों मारेगा। अब डैन के पास में एक कॉल आता है जिसके अंदर इन्फॉर्मेशन थी कि कहीं पे एंजल विंग्स के बारे में पता चला है। क्लोई और लूसीफर FBI के एजेंट के पास जाते हैं जहाँ पे उन्हें ये पता चलता है कि ये विंग्स एक ऑक्शन में लगे हैं और उस ऑक्शन पे रेट पड़ने वाली है। तो लूसीफर कहता है कि that means ये विंग्स तो आप लोग ले लेंगे। तो क्लोई कहती है कि इन विंग्स को वापस लेने का क्या तरीका है। FBI agent बताता है कि ज्यादा कुछ करना नहीं है, तुम्हें बस अपनी चीज को साबित करनी है कि वो चीज तुम्हारी है और 30 दिन के अंदर वो चीज तुम्हें मिल जाएगी। रात होने पे लूसीफर उसी ऑक्शन में पहुंच जाता है जहां पे सारी एंशिएंट चीजों की बिडिंग होती है, यानी कि नीलामी होती है। लूसीफर वहां पे महसूस करता है कि उसका भाई एमेनेडील भी वहीं पे है। वो दोनों अंदर जाने की कोशिश करते हैं तो गार्ड उन्हें वहीं पे रोक लेता है। लूसीफर की दी हुई रिश्वत भी उस गार्ड को उन दोनों को अंदर जाने नहीं देती है। उसके बाद में लूसीफर अपनी पॉकेट से एक कॉइन निकालता है और कैमरे में दिखाता है और अगले ही पल इन दोनों को अंदर आने की परमिशन मिल जाती है। यहाँ क्लोई हॉस्पिटल में आती है मैल्कम की फैमिली से मिलने के लिए। मैल्कम यहाँ वेंटिलेटर पे था जिसका ऑक्सीजन पंप अब हटाया जाना था। मैल्कम की वाइफ क्लोई को देखते ही गुस्से में आ जाती है और बोलती है कि हमने तुम्हारा अब और क्या बिगाड़ा है, तुम यहाँ से चली जाओ। यहाँ ऑक्शन के ओनर ने एक एक्सपर्ट को बुलाया था उस कॉइन को चेक करवाने के लिए। एक्सपर्ट ने कहा कि ऐसा कॉइन उसने अपनी लाइफ में कभी नहीं देखा है। उस ऑक्शन का ओनर लूसीफर और एमेनेडियल को बोलता है कि इस कॉइन के लिए तो बहुत अच्छी खासी बोली लगेगी। लूसीफर हंसते हुए बोलता है कि माफी चाहूंगा लेकिन ये कॉइन सेल करने के लिए नहीं है। वहाँ पे ओनर बोलता है कि फिर तुम लोग यहाँ पे क्यों आए हो, तुम्हारा यहाँ क्या काम है। लूसीफर कहता है कि मेरे जो विंग्स हैं मुझे वापस लौटा दो। और इसके बाद में यहाँ पे गर्मा गर्मी का माहौल हो जाता है। ऑक्शन का ओनर बोलता है कि तुम यहाँ पे आओगे, मुझसे ये मांगोगे और मैं तुम्हें दे दूंगा, क्या तुम्हें लगता है ये चीज पॉसिबल है? इसके बाद में एमेनेडियल वहाँ पे खड़ा हो जाता है और बोलता है कि करो, मुझ पे शूट करो और उसके बाद देखो कि होता क्या है। लूसीफर अपने भाई को शांत करता है और वहाँ के ओनर को बोलता है कि तुम सिर्फ पैसों से प्यार करते हो ना, तो ठीक है, मुझे इस ऑक्शन में भाग लेने दो। यहाँ ऑक्शन स्टार्ट होता है और ऑक्शन का ओनर वहाँ पे सारी एंशिएंट चीजें दिखाने लगता है। इस ऑक्शन के अंदर क्लोई भी आ चुकी थी लूसीफर की हेल्प करने के लिए। वो लूसीफर को बताती है कि तुम्हारे पास सिर्फ 5 मिनट का टाइम है, FBI यहाँ पे पहुँचने ही वाली है। लूसीफर कहता है कि मैं मेरी विंग्स लिए बिना कहीं नहीं जाऊंगा। और अब वो टाइम आ चुका था कि जब ऑक्शन के ओनर ने वहाँ पे लूसीफर के विंग्स पे बिडिंग लगाने के लिए उसे शो करा था, लेकिन तब तक वहाँ पे FBI rate मार चुकी थी। सभी लोग इधर उधर भागने लगते हैं। ऑक्शन का ओनर भी उस जगह को छोड़ के जा चुका था। क्लोई वहाँ पे उसको पकड़ने के लिए भागती है। लूसीफर अपने भाई को कहता है कि तुम मेरी मदद करो और उसके बाद में एमेनेडियल अपने मुंह से फूंक देता है और हर एक चीज वहीं पे रुक जाती है। लूसीफर अपने विंग्स के पास में जाता है और उन्हें देखता है। उसे पता चलता है कि ये विंग्स असली नहीं है, बल्कि ये मेरे विंग्स की कॉपी है। जब टाइम वापस नॉर्मल होता है तो क्लोई वहाँ पे एक सीक्रेट दरवाजा ओपन करती है जहाँ से वो ऑक्शन ओनर भाग के चला गया था। और इसी के साथ में क्लोई को क्लू भी मिलता है कि हो सकता है कि पल्मेटो स्ट्रीट पे भी ऐसा ही कोई दरवाजा हो। वो लूसीफर को कहती है कि क्या तुम मेरे साथ चलोगे? तो लूसीफर यहाँ पे परेशान था और क्लोई के ऊपर चिल्ला देता है कि तुम्हें समझ में नहीं आता है कि मेरे विंग्स चोरी हो चुके हैं जो कि अभी तक मुझे नहीं मिले हैं। सीन यहाँ पे शिफ्ट होता है पल्मेटो स्ट्रीट पे, जहाँ पे क्लोई डैन को लेके वापस से पहुंच चुकी थी और वो वहाँ पे चेकिंग कर रही थी। और तभी वहाँ उसे जमीन से कुछ आवाज आती है। जब वो कारपेट उठा के नीचे देखते हैं तो उन्हें पता चलता है कि सच में एक और खुफिया रास्ता था। क्लोई सीढ़ियों से उतर के जब नीचे पहुंचती है तो उसे वहाँ एक चीज मिलती है जो कि एक चाबी थी 999 की। क्लोई बताती है कि ये वो चाबी है जो LAPD के ऑफिसर्स को दी जाती है। मैल्कम के पास अपनी चाबी थी, that means कि यहाँ पे एक पुलिस वाला और था जिसकी चाबी यहाँ गिर गई है। डैन बताता है कि ये बहुत बड़ी चीज हो सकती है। क्लोई कहती है कि अब मुझे पता चल चुका है कि यहाँ पे एक आदमी और था, इसका मतलब है कि मैंने अब तक जो सोचा था वो बिल्कुल सही था। यहाँ सीन हमें दिखाया जाता है ऑक्शन ओनर के घर का, जहाँ पे लूसीफर काफी गुस्से में पहुंच चुका था। वो उसे बोलता है कि मेरे विंग्स कहाँ पर है, तुमने उनकी डुप्लीकेट कॉपी बनाने की हिम्मत भी कैसे की। और इसके बाद में लूसीफर अपनी आंखों से देखता है कि उसके विंग इस ऑक्शन ओनर के घर पे एक एग्जीबिशन के जैसे लगे हुए थे। वो ओनर लूसीफर को कहता है कि ये विंग्स मुझसे मत लो, मैं इनसे दूर नहीं रह सकता। लूसीफर कहता है कि इसकी चमक ने तुम्हें अंधा कर दिया है, कि इतने ज्यादा प्योर है कि इनसे कोई भी दूर नहीं रह सकता है। लूसीफर उस ओनर को मारने से पहले ये पूछता है कि तुम मुझे ये बताओ कि तुम्हें इस विंग्स को चोरी करने के लिए किसने कहा था। अब सीन हमें दिखाया जाता है कि लूसीफर बीच पे बैठा था जहाँ पे वो अपने विंग्स को लिए हुए था। वहाँ पे अमेनेडियल भी था। कुछ ही सेकंड्स के बाद में लूसीफर अपने विंग्स को जला देता है। अमेनेडियल कहता है कि तुम्हें पता भी है कि ये विंग्स कितने इंपॉर्टेंट थे, अगर तुम्हें नहीं चाहिए थे तो ये वापस से हेवन में जा सकते थे, तुमने इन्हें जलाया क्यों? और उसके बाद में लूसीफर कहता है कि ये सब कुछ तुमने किया है, तुमने ही उस ऑक्शन के ओनर को बताया था मेरे विंग्स को चोरी करने के बारे में। तुम्हें क्या लगा कि अगर ये विंग्स मेरे पास नहीं रहेंगे तो मुझे इस विंग्स की तलब होगी और मैं वापस से हेल जाने के लिए तैयार हो जाऊंगा, तो तुम मेरी बात सुन लो अमेनेडियल, मैं हेल कभी नहीं लौटने वाला हूँ। ये बात सुन के अमेनेडियल लूसीफर को बहुत मारता है, लेकिन भाई होने के कारण वो लूसीफर को छोड़ देता है और जाने से पहले बोलता है कि तुम्हें हेल ले जाने के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ। यहाँ पे मैल्कम को श्रद्धांजलि दी जा रही थी, इसी कारण सारे ऑफिसर्स खड़े थे जो कि मैल्कम के बारे में बात कर रहे थे। क्लोई वहाँ पहुँचती है और सभी के बीच में अनाउंसमेंट करती है कि मैल्कम एक बहुत ही अच्छा इंसान था और मैं अपना केस वापस लेती हूँ। ये बात सुनते ही सभी लोग हैरान हो जाते हैं और इसके बाद में वो डैन को कहती है कि ये चाल बिल्कुल सही रहेगी, जो भी चोर होगा वो सोचेगा कि केस खत्म हो चुका है और मुझे इसी चीज का इंतजार है। वहाँ लूसीफर अपने क्लब में बैठ के पियानो प्ले कर रहा था। मेज उसकी चोट को देख के बोलती है कि मैं आइस पैक लेके आती हूँ। अब वहाँ पे क्लोई भी आ चुकी थी। क्लोई पूछती है कि आखिर ये चोट कैसे लगी, तो लूसीफर बताता है कि भाई भाई के बीच का झगड़ा है, दोनों एक दूसरे के केसेस से रिलेटेड बात पूछते हैं। क्लोई लूसीफर से पूछती है कि क्या तुम्हें तुम्हारे विंग्स मिले, और लूसीफर क्लोई से पूछता है कि तुम्हारे केस के बारे में क्या हुआ। लूसीफर कहता है कि अब उन विंग्स का कोई काम नहीं है, वो इम्पोर्टेंट नहीं रहे। और क्लोई कहती है कि मुझे मैल्कम के केस में एक बहुत बड़ा क्लू मिला है। आखिरी सीन हमें दिखाया जाता है इस एपिसोड का, हॉस्पिटल के अंदर मैल्कम का वेंटिलेटर पंप हटाया जा रहा था। पंप हटाने के एक सेकंड बाद में ही मैल्कम को वापस से ब्रीथ आने लग जाती है और मैल्कम वापस जिंदा होने लग जाता है। और वहाँ पे हम देखते हैं कि हॉस्पिटल की वॉल पे किसी ने हाथ रखा था, वो हाथ और किसी का नहीं बल्कि एमिनेडील का था और उस हॉस्पिटल से वो मैल्कम को जिंदा करके चला जाता है। आखिर एमिनेडील ने मैल्कम को क्यों जिंदा किया? इस ट्विस्ट के साथ में ही ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। गाइस, जहां हम सभी लोगों ने एपिसोड नंबर 7 खत्म किया था, जहां पे हमने देखा था कि लूसीफर ने अपने एंजल विंग्स को चला दिया था और इसी के साथ में मैल्कम को भी अब होश आ चुका था। तो अब जब मैल्कम वापस जिंदा हो चुका था तो इस एपिसोड में गाइस हम लोग ये देखेंगे कि मैल्कम अब अगर जिंदा हो गया है तो वो क्या करेगा, और इसी के साथ में ये भी पता चलेगा कि पाउलुची स्ट्रीट पे मैल्कम को आखिर शूट किसने किया था। एपिसोड की शुरुआत होती है लूसीफर के लक से, जहां पे ये दिन रोज जैसा दिन नहीं था बल्कि ये शाम थोड़ी स्पेशल थी। ये दिन था लूसीफर के बर्थडे का। मैजिकिन लूसीफर से पूछती है कि डेविल्स का भी बर्थडे होने लग गया क्या, तो लूसीफर कहता है कि मैंने कल ही अपने पंख जलाए हैं और आज से मैं आजाद हूँ, तो हुआ ना आज से मेरा बर्थडे। और इसी के बाद में वहाँ पे क्लोई और डैन दोनों आते हैं लूसीफर को बर्थडे विश करने के लिए। ये लोग साथ में ड्रिंक करते हैं। लूसीफर क्लोई को कहता है कि तुम थोड़ा रुको तो सही। क्लोई कहती है कि हमें थोड़ा जाना है। मैल्कम ने वापस जिंदा होने के लिए पार्टी रखी थी, इसी कारण क्लोई और डैन को वहाँ जाना पड़ा था मैल्कम की पार्टी में। मैल्कम क्लोई और डैन को साथ में देखिए कुछ मजाक करता है कि तुम दोनों अभी तक भी साथ में हो, और इसके बाद में वो कहता है कि मैं तो बस मजाक कर रहा था। यहाँ लूसीफर डॉक्टर लिंडा से अपनी थेरेपी ले रहा था, जहाँ पे वो पिछले इंसिडेंट के कारण डॉक्टर लिंडा से माफी मांगता है कि मैंने आपके लिए चॉकलेट्स और बुके भिजवाए थे, डॉक्टर लिंडा कहती है कि लूसीफर, जो तुमने किया ये एक अच्छी चीज है, इसका मतलब है कि तुम में धीरे धीरे इमोशंस आ रहे हैं और तुम अपने बीच की वॉल हटाते जा रहे हो। लूसीफर फिर इन बातों से गुस्सा होकर वहां से चला जाता है और वो कहता है कि प्रॉब्लम एक्चुअली मुझ में नहीं है, हो सकता है कि क्लोई में हो, जेलिस मैं नहीं हूँ। अब सीन फिर से शिफ्ट होता है क्राइम साइट पे, जहाँ पे एक थेरेपिस्ट का मर्डर हुआ था। इस थेरेपिस्ट की डिटेल देखने पे पता चलता है कि ये एक चीटर थेरेपिस्ट था, यानी कि ये लोगों को चीट करने के लिए कहता था। इसके बाद में जिनकी मौत हुई थी वो थे डॉक्टर शॉन और उनकी वाइफ बाहर बैठ के रो रही थी। क्लोई और लूसीफर जब उनके पास जाके बात करते हैं तो वहाँ उनकी वाइफ के पास में डॉक्टर शॉन के एक कलीग भी थे जिनका नाम था डॉक्टर मडीना। वो कहते हैं कि डॉक्टर शॉन और ये आपस में काफी ज्यादा प्यार करते थे। इसके बाद में क्लोई और लूसीफर के बीच बात होती है कि हो सकता है कि डॉक्टर के सारे के सारे पेशेंट्स अब हमारे निगरानी में हैं, यानी कि इनमें से किसी ने भी डॉक्टर शॉन का मर्डर किया हो सकता है। हमें इनकी फाइल्स देखने के लिए किसी एक्सपर्ट की जरूरत है। लूसीफर क्लोई को डॉक्टर लिंडा के बारे में सजेस्ट करता है, लेकिन क्लोई ये चीज साफ मना कर देती है। वो कहती है कि ये मेरे हाथ में नहीं है बल्कि जज के हाथ में है। लेकिन लूसीफर को तो आप सभी जानते हैं कि वो कितना शौकीन है लड़कियों का, इसी कारण वो जज को ही मना लेता है डॉक्टर लिंडा को इस केस पे काम करने के लिए। डॉक्टर लिंडा जब पेशेंट्स की फाइल चेक कर रही थी तब वहाँ पे क्लोई भी आती है और अब लूसीफर और क्लोई को डॉक्टर लिंडा बताती है कि मुझे एक सस्पेक्ट मिला है, उसने डॉक्टर शॉन को एक बार धमकी भी दी थी जान से मार डालने की। इसी कारण लूसीफर और क्लोई एक रिचर्ड नाम के पेशेंट से मिलने के लिए जाते हैं, जहां रास्ते में लिंडा क्लोई को कॉल करके बताती है कि तुम अपना ध्यान रखना। तो क्लोई कहती है कि मैं सारी बात संभाल लूंगी। तो लिंडा कहती है कि वो एक सन की पेशेंट है, वो तुम्हारे लिए नहीं बल्कि खुद के लिए खतरा है। और तभी वहाँ पे क्लोई और लूसीफर को पता चलता है कि रिचर्ड एक बिल्डिंग पे खड़ा होकर सुसाइड करने के लिए रेडी था। क्लोई वहाँ ऊपर पहुंचने के बारे में सोचती, इससे पहले तो लूसीफर वहाँ रिचर्ड के पास पहुंच चुका था और रिचर्ड को कहता है कि मैं तुम्हें यहाँ कुछ बचाने के लिए नहीं आया हूँ, बल्कि ये पूछने के लिए आया हूँ कि तुमने शॉन का मर्डर क्यों किया, तुम उससे जेलस थे? तो शॉन कहता है कि मैं कभी डॉक्टर को मार ही नहीं सकता, उन्होंने मेरे बुरे टाइम में मेरी हेल्प की थी, जब ना तो मेरे पास मेरी वाइफ थी ना ही मेरे पास पैसे थे, फिर भी डॉक्टर शॉन ने हमेशा मेरी मदद की थी। इसके बाद में लूसीफर रिचर्ड को वहीं से धक्का देने की कोशिश करता है और रिचर्ड को तब ये बात समझ में आती है जब ऑलमोस्ट उसकी जान जाने वाली थी और फिर वो लूसीफर को कहता है कि मुझे बचा लो, मुझे मरना नहीं है। बिल्डिंग से नीचे आने के बाद में क्लोई और लूसीफर रिचर्ड से बात करते हैं तो रिचर्ड कहता है कि उनकी वाइफ सैंडी पे कितना बुरा असर पड़ा होगा, शॉन और सैंडी आपस में बहुत प्यार करते हैं। तो क्लोई कहती है कि क्या उनकी वाइफ का नाम सैंडी है, हमने वहाँ कुछ नोट्स देखे थे जिसपे कुछ वर्ड्स लिखे थे SS करके। तो रिचर्ड कहता है कि मैं जस्ट अभी उनसे 2 दिन पहले ही मिलके आया हूँ। तो क्लोई वहाँ कहती है कि हमसे मिसेस शॉन ने झूठ क्यों बोला, उन्होंने हमसे कहा था कि मैं शहर से बाहर फिनिक्स में हूँ। अब यहाँ पे सीन शिफ्ट होता है लूसीफर के क्लब में, जहाँ पे डॉक्टर लिंडा मिलने के लिए आई थी लूसीफर से। वहाँ पे मेज उसका welcome करती है। लिंडा कहती है कि तुम मेज बिल्कुल वैसी ही दिखती हो जैसा कि लूसीफर ने बताया था, एक स्ट्रॉन्ग और स्मार्ट पर्सनालिटी। तो मैजकीन वहाँ पे लिंडा की कुछ इंसल्ट करती है। वो बोलती है कि तुम जैसी लड़कियों को मेरे बॉस कचरा समझते हैं। तो लिंडा कहती है कि जो लोग चुगलियां करते हैं वो अंदर से काफी ज्यादा कमजोर होते हैं। ये बात सुन के मैजकीन को पता चलता है कि ये एक स्मार्ट डॉक्टर है। और वहाँ पे अब लूसीफर और क्लोई भी आ चुके थे। वो दोनों लिंडा को बताते हैं कि हमसे सैंडी ने झूठ बोला था कि वो शहर में ही थी, लेकिन जब हमने उससे क्वेश्चंस पूछे थे तो उसने कहा था कि वो शहर से बाहर है। यहाँ पे क्लोई को एक मैसेज आता है जो कि डैन का था कि वो घर पे क्लोई का वेट कर रहा है। क्लोई जब अपने घर पे जाके देखती है तो वहाँ पे डैन नहीं बल्कि मैल्कम था। मैल्कम को देखते ही क्लोई हाथ में गन ले लेती है। मैल्कम बोलता है कि मैं तुम्हें कोई नुकसान पहुँचाने नहीं आया हूँ और ना ही मेरे पास में कोई गन है। मैं बस तुम्हें ये आगाह करने के लिए आया हूँ कि मुझे जिसने शूट किया था वो कोई पुलिस वाला है। ये बात तुम्हें भी पता है। तुम हो सके तो इस केस से दूर ही रहो, नहीं तो ये तुम्हारे लिए काफी ज्यादा नुकसान वाला है। क्लोई कहती है कि तुम्हें इस चीज से क्या लेना देना है। तो मैल्कम कहता है कि मैं जहाँ पे था ये चीज दो लोगों को पता थी, या तो तुम्हें या फिर जिसने मेरे ऊपर शूट किया था। मैल्कम फिर कहता है क्लोई को कि मैं अगर पलमेटो स्ट्रीट गया था तो इसके बारे में तुम्हें कैसे पता था। तो क्लोई कहती है कि ये बात मुझे पहले से ही पता थी कि तुम गद्दार हो, मैं बस तुम्हारा पीछा कर रही थी। और फिर लास्ट में मैल्कम क्लोई को ये बात कह के चला जाता है कि हो सकता है कि मुझे कोई और भी फॉलो कर रहा था। अब जब रास्ते में क्लोई, लूसीफर और लिंडा जा रहे थे तो लिंडा यहाँ पे क्लोई की साइड लेती है और लूसीफर इस बात से परेशान था कि जहाँ पे दो लड़कियां साथ में हो जाती है वहाँ पे मैं कभी नहीं जीत सकता। ये लोग अब पहुंच चुके थे सैंडी के पास में, जहाँ पे ये सभी लोग पूछते हैं कि आखिर तुमने शॉ को क्यों मारा। तो सैंडी कहती है कि मैंने मेरे हस्बैंड को कभी नहीं मारा था। और इसके बाद में लूसीफर ने सैंडी के ऊपर अपने आंखों का जादू दिखाया, जिससे कि सैंडी बोलती है कि मैं शर्मिंदा हूँ। और लूसीफर पूछता है कि तुम आखिर किस चीज से शर्मिंदा हो। तो सैंडी वहाँ पे अपनी कार की डिक्की ओपन कर देती है, उसमें और कुछ नहीं बल्कि गोबर पड़ा था। सैंडी बताती है कि मेरे हस्बैंड का चक्कर टिफनी नाम की एक पेशेंट से चल रहा था, ये दोनों आपस में नोट्स शेयर करते थे। तो क्लोई कहती है कि इस चीज के बारे में तुम्हें किसने बताया था। तो सैंडी कहती है कि मेरे पास में डॉक्टर मटिंडा का कॉल आया था। तो क्लोई कहती है कि क्या तुम्हें इस बारे में उन्होंने ही बताया था। तो सैंडी कहती है कि नहीं, उन्होंने बस मुझे मेरे हस्बैंड से मिलने के लिए बुलाया था और वहां मैंने उन दोनों को रंगे हाथों पकड़ा। इसी टाइम वहां पे डैन भी क्लोई से मिलने आता है। वो क्लोई को कहता है कि तुम ठीक तो हो ना, मुझे तुम्हारा मैसेज मिला था कि मैल्कम तुमसे मिलने के लिए आया था, मैं मैल्कम को जान से मार डालूंगा, वो मेरी फैमिली से दूर क्यों नहीं रह रहा है। अब यहाँ पे पहली बार क्लोई और डॉक्टर लिंडा आपस में बात करते हैं, जिससे वो दोनों फील करते हैं कि दोनों ही अपनी अपनी जगह पे बिल्कुल सही हैं, यानी कि ये दोनों एक दूसरे को पहले अच्छा नहीं समझते थे, लेकिन जब इन्होंने आपस में बात की तो ये एक दूसरे को समझने लग गई थी। यहाँ लूसीफर उस थेरेपी में पहुंच जाता है जो कि डॉक्टर मटिंडा ले रहे थे। यहाँ पे वो सारे पेशेंट्स थे जो कि डॉक्टर शॉ के थे। लूसीफर वहाँ पे सभी को अपनी कहानी बताने लगता है। वहाँ पे बैठा कोई भी पेशेंट लूसीफर की डेविल की कहानी पे बिलीव नहीं करता है और आखिर में लूसीफर डॉक्टर मटिंडा को पकड़ लेता है कि तुम ही जेलस थे और तुमने ही डॉक्टर शॉ को मारा था। लेकिन मटिंडा ये बात मानने से इनकार कर देता है और लूसीफर के गले के ऊपर चाकू रख देता है। वो बोलता है कि मैं सैंडी को पसंद करता था, लेकिन वो डॉक्टर शॉ शॉ को ही पसंद करती थी। लूसीफर कहता है कि इसमें सैंडी की क्या गलती है, वो दोनों हस्बैंड वाइफ है और खुद को पसंद करते हैं, तो इसमें तुम क्या कर सकते हो। तो डॉक्टर मटिंडा कहता है कि शॉ टिफनी के साथ में था और वो सैंडी को धोखा दे रहा था, मैं सैंडी को इस हालत में नहीं देख सकता था। फिर लूसीफर कहता है कि हम दोनों बिल्कुल डिफरेंट है, मैं पहले सोचता था कि हम दोनों की स्टोरी सेम है। और इसके बाद में वहाँ पे क्लोई आ जाती है और डॉक्टर मटिंडा को अरेस्ट कर लेती है। यहाँ केस खत्म होने के बाद में जब लूसीफर और क्लोई बात कर रहे थे तो लूसीफर क्लोई से पूछता है कि क्या तुम्हें तुम्हारे केस के बारे में कुछ आगे के क्लू मिले क्या, और ये भी कहता है कि मैल्कम की पार्टी कैसी रही। तो क्लोई वही बात वापस से अपने दिमाग में दोहराती है कि मैल्कम ने कहा था कि उस सीन पे दो जने हो सकते थे, एक तो मुझे पता था कि मैल्कम कहाँ गया है, दूसरा उसी इंसान को पता हो सकता है जिसने मैल्कम के ऊपर ट्रैकर लगाया हो। तो लूसीफर पूछता है कि ट्रैकर से तुम्हारा मतलब क्या है। तो क्लोई बताती है कि LAPD एक ऐसा ट्रैकर देता है जो कि पार्टनर्स के पास में होता है, जिससे एक पार्टनर दूसरे पार्टनर को ढूंढने के लिए ट्रैकर को देख सके। और मैल्कम का पार्टनर था पाउलोची, that means पाउलोची को पता था कि मैल्कम कहाँ गया है और पाल्मेटो स्ट्रीट पे वो ही पहुंचा था और उसी ने ही मैल्कम को शूट किया था। और अब लूसीफर और क्लोई पाउलोची को ढूंढने के लिए निकल जाते हैं। जहां पाउलोची की कार का लोकेशन ट्रैक किया जा रहा था वो एक बार था जहां पे पाउलोची की डेड बॉडी मिलती है। उस बॉडी को देखने से लगता है कि पाउलोची ने खुद को शूट किया है। जब बाकी सारी टीम वहां पे पहुंचती है तो क्लोई डैन को एक सुसाइड नोट देती है। डैन क्लोई को कहता है कि चाहे पाउलोची बहुत बुरा आदमी क्यों ना हो, उसने भले ही मैल्कम को क्यों ना शूट किया हो, लेकिन उसके साथ इतना बुरा तो नहीं होना चाहिए था। यहाँ लूसीफर डॉक्टर लिंडा के ऑफिस में पहुंचता है और लिंडा से बातों ही बातों में पूछता है कि जो तुम्हारे पास में डॉक्टर कैनन आए हैं, क्या उनकी पर्सनालिटी तुम मुझे बता सकती हो, यानी कि वो एक धार्मिक किस्म के आदमी है और करीबन 6.2 इंचेस लंबे हैं। तो लिंडा कहती है कि क्या तुम उससे पहले मिले हुए हो। यहाँ रात में डैन क्लोई के घर पे था। कुछ समय स्पेंड करने के बाद में जाते टाइम डैन के पास में एक मैसेज आता है। ये मैसेज किसका था जिससे डैन के चेहरे के सारे रंग उड़ गए थे। डैन जब उस मैसेज वाली जगह पे पहुंचता है तो वहाँ पे उसे मिलता है मैल्कम। और अब यहाँ पे पल्मेटो स्ट्रीट पे हुए केस की सारी बात सॉल्व होती है। मैल्कम कहता है कि अगर मैंने सभी को बता दिया कि मुझे शूट तुमने किया था तो सोचो तुम्हारा क्या होगा। इससे गाइस हमें पता चलता है कि मैल्कम को उस दिन और किसी ने शूट नहीं बल्कि खुद डैन ने शूट किया था। ये दोनों ही आपस में मिले हुए थे। डैन मैल्कम से गुस्सा हो जाता है और उसका गला पकड़ लेता है। उसे बोलता है कि मेरी फैमिली को इस केस से बिल्कुल दूर रखना। तो मैल्कम कहता है कि मैं तो दूर रखूंगा, लेकिन तुम्हारी जो स्मार्ट वाइफ है वो इस केस को क्लियर करते करते तुम तक एक दिन जरूर पहुंच जाएगी, लेकिन मैं अपना मुंह कभी नहीं खोलूंगा और आज से हम दोनों पार्टनर हुए, नहीं तो मैं अपना मुंह खोल दूंगा और सभी को बता दूंगा कि तुमने ही मुझे शूट किया था। लूसीफर यहाँ मैजिकिन के पास में पहुंचता है और उसे कहता है कि एमिने डील लिंडा के पास में कैसे पहुंचा, लिंडा के बारे में उसे इन्फॉर्मेशन किसने दी। लूसीफर को पता था कि इसके बारे में सिर्फ और सिर्फ मैजिकिन को पता था और किसी को भी नहीं।
और उसी ने ही एमिनेटियल को इसके बारे में इन्फॉर्मेशन दी। वो मैज़कीन के ऊपर काफी ज्यादा चिल्लाता है। वो बोलता है कि इंसान मैं नहीं बनता जा रहा हूँ बल्कि तुम बनती जा रही हो। मैज़कीन कहती है कि ये सिर्फ और सिर्फ मैंने तुम्हारे लिए किया है। तो लूसीफर कहता है कि ये तुमने मेरे लिए नहीं बल्कि खुद के लिए किया है। लूसीफर मैज़कीन से गुस्सा था, इसी कारण वो बोलता है कि आज से तुम्हारा मेरा हर रिश्ता खत्म। और इसी के साथ में गाइज ये एपिसोड यहाँ पे खत्म होता है।
Lucifer series का 9th episode देखने वाले हैं, जहां पे हमें ये पता चलेगा कि क्या डेविल के पास में भी फीलिंग्स हैं, यानी कि अगर उसके सामने कोई मर जाए तो उसे इस चीज से फर्क पड़ेगा या नहीं पड़ेगा। इसी के साथ में हमें ये भी पता चलेगा कि एमिनेटियल ने मैल्कम को क्यों वापस से दूसरी चांस दी। और तीसरी चीज, क्या कभी डेविल को अर्थ पे आने के बाद कोई असली दोस्त मिल पाएगा। तो चलिए इसी के साथ में हम आज का एपिसोड स्टार्ट करते हैं। एपिसोड के स्टार्टिंग में लूसीफर जैसे कि लक्स के अंदर हमेशा से पार्टी करता है रंग बिरंगी, वैसे ही पार्टी चल रही थी कि तभी वहाँ पे एक पिज्जा बॉय आता है, जिसे लूसीफर देख के सोचता है कि शायद इसने ये पार्टी कभी नहीं देखी होगी। और उसके बाद में वो उस पिज्जा बॉय को अपनी पार्टी में इंक्लूड कर लेता है। वहाँ पे लूसीफर को इन्वाइट भी किया जाता है, लेकिन लूसीफर वहाँ इनकार कर देता है। अपनी थेरेपी में जब लिंडा को वो ये बात बताता है तो लिंडा लूसीफर को कहती है कि हो सकता है तुम्हारे आसपास बहुत लोग हो, लेकिन तुम यहाँ पे अपनापन ढूंढ रहे हो, तुम्हारा अपना यहाँ पे कोई भी नहीं है। तो लूसीफर कहने लगता है कि तुम मेरी अपनी हो, तुम मेरी बहुत अच्छी दोस्त हो। तो लिंडा कहती है कि मैं मेरी बात नहीं कर रही। तो लूसीफर कहता है कि मेज से मेरा झगड़ा हो चुका है। और उसके बाद में लिंडा कहती है कि क्लोई का तुम्हारे साथ क्या रिलेशन है। ये बात सुन के लूसीफर खुद सोचता है कि आखिर हम दोनों के बीच में रिश्ता क्या है। सीन आगे शिफ्ट होता है लक्स में, जहाँ पे मैजिकीन लूसीफर को कहती है कि आज तुमसे मिलने कोई ऐसा इंसान आया है जिसके बारे में तुम कभी सोच भी नहीं सकते, उसे तुमसे फेवर चाहिए और शायद ये मौका वापस नहीं आएगा। लूसीफर ना चाहते हुए भी नीचे आए हुए गेस्ट के पास में जाता है। ये गेस्ट और कोई नहीं बल्कि एक फादर थे, यानी कि प्रीस्ट। ये है फादर फ्रैंक। लूसीफर कहता है कि आपके और मेरे बीच में तो सालों से दुश्मनी है, यानी कि लूसीफर एक डेविल है जो कि प्रीस्ट के ऊपर कभी बिलीव नहीं करता है। लूसीफर फादर से पूछते हैं कि आपको ऐसी क्या मजबूरी आन पड़ी जो आप डेविल के घर पे आए हैं। इन दोनों की बातों के डिस्कशन से हमें ये पता चलता है कि फादर लूसीफर के पास में एक फेवर लेने आए थे, जिसमें था कि एक बच्चा जो कि एक ड्रग डीलिंग के अंदर फंस चुका है उसे वहां से बचाना है। बच्चे की कोई गलती नहीं है, लेकिन जो लोग उसे तंग कर रहे हैं वो उसे इस रैकेट से कभी बाहर नहीं निकलने देंगे। लूसीफर फादर की बातों पे विश्वास नहीं करते हैं और कहते हैं कि ये काम आप खुद करिए, मैं आपकी कोई हेल्प नहीं करने वाला हूँ। लेकिन लूसीफर गॉड को ये बताना चाहता था, यानी कि अपने फादर को बताना चाहता था कि जैसा कि आप कहते हैं कि कुछ लोग दुनिया में अच्छे भी हैं, यानी कि प्रीस्ट, ऐसा हमेशा नहीं होता है, प्रीस्ट भी बुरे हो सकते हैं। इस चीज को वो साबित करने के लिए उसी जगह पे पहुंच जाता है जो कि फादर फ्रैंक ने बताई थी। ये एक यूथ सेंटर था। लूसीफर और क्लोई यहाँ के यूथ सेंटर के डायरेक्टर से मिलने आते हैं। काफी देर नॉक नॉक करने के बाद में भी जब कोई दरवाजा नहीं खोलता है तो क्लोई उस रूम के अंदर देखती है जहाँ पे हर सामान बिखरा हुआ था।
इसी कारण क्लोई दरवाजा तोड़ के अंदर पहुंच जाती है, जहां पे हमें दिखती है एक डेड बॉडी। ये डेड बॉडी इस यूथ सेंटर के डायरेक्टर लेनी की थी। वहां पे पूछताछ करने पे वहां के वाइस प्रेसिडेंट आते हैं जो कि थे हेनरी। वो कहते हैं कि डायरेक्टर लेनी एक बहुत ही अच्छे आदमी थे, उन्हें कोई भला क्यों मारेगा। लूसीफर जब हेनरी से पूछता है कि आप आज 11 से लेकर 12 बजे तक के बीच में कहाँ थे, तो वो कहता है कि मैं कॉर्नर के पास में था। लूसीफर जब इस बच्चे का नाम सुनता है तो उसे पता चलता है कि फादर फ्रैंक भी इसी लड़के के बारे में बात कर रहे थे। अब कॉर्नर को बुलाया जाता है। इसके साथ में एक लड़की और खड़ी थी। कॉर्नर को जब पता चलता है कि डायरेक्टर लेनी की डेथ हो गई है तो उसे बिलीव नहीं होता है। लूसीफर ये जताने की कोशिश कर रहा था कि डायरेक्टर को प्रीस्ट ने मारा है। इसके बाद में कॉर्नर कहता है कि हाँ, आज सुबह डायरेक्टर से मिलने के लिए फादर फ्रैंक आए तो थे, लेकिन वो कभी किसी को मार नहीं सकते हैं। ये बात सुन के क्लोई अब फादर फ्रैंक की हिस्ट्री निकालने लगते हैं, यानी कि उनका क्रिमिनल रिकॉर्ड। फादर फ्रैंक ने ये नहीं बताया था कि वो आज सुबह ही डायरेक्टर से मिलने के लिए आए थे। इसी कारण लूसीफर और क्लोई इन्वेस्टिगेशन करने के लिए चर्च जाने वाले थे और तभी वहाँ पे क्लोई को डैन मिलता है, लेकिन डैन का ध्यान क्लोई की बातों पे नहीं था। इसी कारण क्लोई कहती है कि ठीक है, हम किसी और दिन बात कर लेंगे। क्लोई के जाते ही वहाँ पे मैल्कम पहुँच जाता है और वो डैन को कहता है कि डैन, मैंने तुम्हें काफी दिनों से पुलिस स्टेशन नहीं देखा, आखिर तुम हो कहाँ पे? और जो मैंने अप्रूवल लगाया था हम दोनों के लीगल पार्टनर बनने का, वो भी अब अप्रूव हो चुका है, यानी कि आज से हम दोनों लीगल पार्टनर्स हैं। तुम अगर नहीं चाहते हो कि मैं तुम्हारी सारी सच्चाई सब लोगों के सामने कह दूं, तो मैं जैसा कहता हूं तुम्हें बस वैसा ही करना है, नहीं तो मेरे साथ साथ में तुम्हें भी जेल जाना पड़ेगा। और इसके बाद में मैल्कम डैन को कहता है कि तुम्हें एविडेंस रूम से मेरे लिए एक चीज लेके आनी है। अब यहाँ पे सीन शिफ्ट हो जाता है चर्च के अंदर, जहाँ पे लूसीफर मॉर्निंग स्टार को एक मजाक सूझता है। जब वहाँ एक लेडी कन्फेशन करने के लिए बैठी थी तो फादर की जगह पे लूसीफर खुद जाके कन्फेशन सुनने के लिए बैठ जाता है। यहाँ दूसरी तरफ मैल्कम के सामने अब इमैनुएल आ चुका था और फिर वो मैल्कम को धमकाता है कि क्या तुम मेरा काम कर भी रहे हो या नहीं कर रहे हो। तो मैल्कम कहता है कि हाँ, मैं तुम्हारा काम कर रहा हूँ। आखिर ये क्या काम हो सकता है ये हमें एपिसोड के एंड में पता चलेगा। यहाँ लूसीफर और क्लोई फादर फ्रैंक से पूछते हैं कि आज सुबह आप डायरेक्टर लेनी से मिलने के लिए आए थे, ये बात आपने पहले क्यों नहीं बताई? और आपके हाथ पे लगी चोट से ये साफ साफ समझ में आता है कि आपने ही लेनी को मारा है। तो फादर फ्रैंक कहते हैं कि मैंने उन्हें कभी भी नहीं मारा था, हाँ आज सुबह हमारे बीच में बहस जरूर हुई थी, लेकिन मैंने उन्हें मारा नहीं था। इस बात से क्लोई फादर फ्रैंक को कहती है कि आपको ये बात साबित करने के लिए हमारे साथ पुलिस स्टेशन चलना पड़ेगा। अब जब फादर फ्रैंक, क्लोई और लूसीफर बाहर निकल चुके थे पुलिस स्टेशन जाने के लिए, तभी वहाँ पे फायरिंग होना स्टार्ट हो जाती है और सभी लोग नीचे झुक जाते हैं। क्लोई वहाँ उस गाड़ी के कुछ नंबर नोट कर लेती है। सीन आगे शिफ्ट होता है जहाँ लूसीफर फादर फ्रैंक को कहते हैं कि आप तो गॉड के सबसे फेवरेट इंसानों में से एक हैं, तो फिर आपकी जान कैसे नहीं बचाई आपके गॉड ने?
क्लोई फादर फ्रैंक को कहती है कि जस्ट अभी अभी आपके ऊपर शूटिंग हुई है, आखिर इसका रीजन क्या हो सकता है, ऐसी क्या बात है जो आप छुपा रहे हैं। उसके बाद में फादर फ्रैंक बोलना स्टार्ट करते हैं कि ड्रग रैकेट एक और है जिसका मेन हेड है स्पाइडर। मैंने जैसा कि बताया था कि कॉर्नर को लेनी नाम का आदमी अपने रैकेट में फंसा रहा है, जबकि वो फंसा नहीं रहा है। कॉर्नर ऑलमोस्ट उसके रैकेट में फंस चुका है। कॉर्नर एक बुरा लड़का नहीं है, बल्कि उसे समझाने की जरूरत है। उसके बाद में फादर को कहा जाता है कि आपको पुलिस सिक्योरिटी मिल जाएगी। तो फादर कहते हैं कि मेरे लिए चर्च से ज्यादा सेफ जगह और कोई नहीं है। लेकिन लूसीफर के दिमाग में तो कुछ और ही था। वो फादर के ऊपर एलिगेशन लगाना चाहते थे कि फादर अच्छे इंसान नहीं हो सकते हैं, इसी कारण लूसीफर फादर को लेके अपने साथ लक्स में आ जाते हैं। अब आप सब लोग तो लक्स का माहौल जानते ही हैं, लेकिन इन सब चीजों से भी फादर फ्रैंक के ऊपर कोई असर नहीं पड़ता है। फादर फ्रैंक इन लोगों को कहते हैं कि मैं पैदा होते ही फादर नहीं बना था, इससे पहले मेरी भी एक लाइफ थी। और उसके बाद में फादर फ्रैंक अपनी स्टोरी बताते हैं कि आज से कई सालों पहले कॉर्नर के मॉम डैड, मैं और मेरी बेटी, हम सभी लोग एक कार में थे। उस कार का बहुत बुरा एक्सीडेंट हो गया था। कॉर्नर के मॉम डैड भी नहीं रहे थे। इसी के साथ में मैंने अपनी बेटी को भी खो दिया। लूसीफर फादर फ्रैंक को इन्फ्लुएंस करने की कोशिश करता है कि आपके साथ इतना कुछ बुरा हो गया, इसके बावजूद आप क्यों आखिर गॉड पे इतना बिलीव करते हैं। तो फादर फ्रैंक कहते हैं कि वही इंसिडेंट था जिसके बाद से मुझे गॉड के ऊपर और ज्यादा बिलीव होने लग गया। फादर फ्रैंक को पियानो प्ले करना आता था और वो अब लूसीफर का पियानो प्ले कर रहे थे, लेकिन लूसीफर को थोड़ा लाउड म्यूजिक पसंद था। और अब यहाँ पे डेविल प्रीस्ट के साथ में बैठ के एक बहुत ही शानदार म्यूजिक प्ले करने लगते हैं। ये दोनों ही एक दूसरे की कंपनी पसंद कर रहे थे, यानी कि लूसीफर जैसा कि फादर के बारे में बुरा सोचता था, अब उसका नजरिया बदलने लग रहा था। वहाँ क्लोई पहुंचती है और लूसीफर को बताती है कि जो मैंने गाड़ी के नंबर नोट किए थे उससे एक जगह के बारे में पता चला है, हो सकता है कि हमें स्पाइडर वहीं मिल जाए। ये दोनों एक ऐसी जगह पे पहुंचते हैं जहाँ पे वो कॉर्नर को देखते हैं और इन दोनों ने कॉर्नर को अपने आंखों से देखा ड्रग डीलिंग करते हुए, लेकिन ये अपने पास में से पैसों की भी हेराफेरी कर रहे थे। इन्हें पता चलता है कि ये लोग पैसे इसलिए नहीं रखते कि ड्रग के केसेस में कभी भी ये लोग पकड़े जा सकते हैं। अब यहाँ क्लोई और लूसीफर वापस से फादर फ्रैंक के पास में पहुंच के उन्हें वो फुटेज दिखाते हैं जो कि कैमरे में कैप्चर हुई थी, यानी कि जिसने शूटिंग करी थी वो और कोई नहीं बल्कि कॉर्नर था। वो ही अपने फादर फ्रैंक को मारना चाहता था। लूसीफर उन्हें बहुत समझाता है कि ये लड़का ठीक नहीं है, लेकिन फादर फ्रैंक अभी भी इस बात पे अड़े हुए थे कि ये लड़का बस इन्फ्लुएंस हुआ है, ये वापस से संभल सकता है। और इसके बाद में लूसीफर और फादर फ्रैंक के बीच में ये बात होती है कि आप आखिर गॉड के ऊपर इतना भरोसा कैसे करते हैं, आपकी आखिर उनसे क्या बात हुई है। तब फादर फ्रैंक लूसीफर को समझाते हैं कि हर किसी के लिए गॉड ने एक प्लान सोच रखा है, हो सकता है तुम्हारे लिए भी हो। और लूसीफर सरकास्म में कहता है कि मेरे लिए तो उन्होंने बहुत ही बुरा सोच रखा था, यानी कि लूसीफर को हेल भेज दिया था, इसी कारण लूसीफर उनसे बहुत नाराज था। यहाँ फादर फ्रैंक के पास एक कॉल आता है और वो वहाँ से चले जाते हैं। इधर हमें एक छोटा सा सीन दिखाया जाता है कि डैन एविडेंस रूम से एक गन लेके आया था, एक ऐसी गन जिसका कोई अता पता नहीं था, और वो गन मैलकम ने मंगाई थी।
अब यहाँ लूसीफर और क्लोई देखते हैं कि काफी देर से फादर फ्रैंक यहाँ पे नहीं है और जब वो नीचे जाते हैं तो उन्हें नीचे भी फादर फ्रैंक नहीं मिलते हैं। ये दोनों मैजिकीन से पूछते हैं कि फादर फ्रैंक कहाँ गए हैं। मैजिकीन कहती है कि वो फोन पे किसी कॉर्नर नाम के लड़के से बात कर रहे थे और शायद वो कॉर्नर से मिलने के लिए ही गए हैं। लूसीफर और क्लोई को समझ में आता है कि वो कॉर्नर से मिलने के लिए और कहीं नहीं बल्कि चर्च ही गए होंगे। अब जब लूसीफर और क्लोई चर्च पहुंचते हैं तो वो अपनी आंखों से देखते हैं कि कॉर्नर ने फादर फ्रैंक के ऊपर निशाना लगा रखा था और वो फादर फ्रैंक को शूट करने वाले थे। फादर फ्रैंक अभी भी कॉर्नर को समझा रहे थे कि बेटा तुम ऐसा मत करो, ये तुम नहीं कर रहे हो बल्कि ये आदमी तुमसे ऐसा करवा रहा है। और इसी के बाद में पीछे से निकल के एक आदमी आता है। यह आदमी और कोई नहीं बल्कि हेनरी था, जो हमें स्टार्टिंग में यूथ सेंटर के अंदर वाइस प्रेसिडेंट दिखाया गया था। हेनरी कॉर्नर को बार बार में इन्फ्लुएंस कर रहा था कि तुम शूट करो, यही आदमी है जिसने तुम्हारा ब्रेन वॉश किया है, इसे खत्म कर दो। लेकिन कॉर्नर ऐसा नहीं कर पाता है क्योंकि फादर फ्रैंक ने बचपन से कॉर्नर को बड़ा किया था, इसीलिए कॉर्नर अपने हाथ से गन नीचे कर देता है। लेकिन ये बात हेनरी को बर्दाश्त नहीं होती है। यहाँ पे लूसीफर और क्लोई को पता चलता है कि स्पाइडर और कोई नहीं बल्कि ये हेनरी ही है। जब कॉर्नर फादर फ्रैंक को शूट नहीं कर पाता है तो हेनरी आगे होके गन लेके आता है और वो जैसे ही गन चलाने वाला था फादर फ्रैंक कॉर्नर के सामने आ जाते हैं और अब ये शूट कॉर्नर को नहीं बल्कि फादर फ्रैंक को लग जाता है। यहाँ पे क्लोई ने भी हेनरी के ऊपर गन चला दी थी, इसी कारण हेनरी वहीं गिर जाता है। लूसीफर फादर फ्रैंक को इस हालत में देखते हुए उनकी तरफ भागता है और उन्हें अपने पास बिठा लेता है। लूसीफर पहली बार अपनी लाइफ में इतना ज्यादा इमोशनल हुआ था। डेविल ने हेल में रोज आत्माएं देखी होती है, जबकि डेविल का तो काम ही टॉर्चर करना था, लेकिन ये पहली बार था जब डेविल को ये फील हो रहा था कि आखिर ये इंसान बिल्कुल इनोसेंट था, इसकी कोई गलती नहीं थी, तो फिर गॉड ने इसे अपने पास क्यों बुलाया। फादर फ्रैंक जाते जाते भी लूसीफर को बोल के जाते हैं कि तुम्हारे गॉड ने तुम्हारे लिए कुछ सोच रखा है, और फादर फ्रैंक वहीं पे खत्म हो जाते हैं। ये चीज देख के लूसीफर को जो गुस्सा आता है उसके बाद वो हेनरी को सीधा गले से पकड़ के सीधा हवा में उठा देता है और उसके ऊपर बहुत गुस्सा करता है कि आखिर तुम्हें ऐसा करके क्या मिला, इस इनोसेंट आदमी को मार के तुम्हें क्या मिला, अब तुम्हें इस चीज की सजा मैं दूंगा। क्लोई वहाँ पे लूसीफर को बहुत समझाती है कि ऐसा मत करो, अगर फादर फ्रैंक यहाँ होते तो वो तुम्हें ऐसा कभी नहीं करने देते। ये बात सुन के लूसीफर हेनरी को वहीं छोड़ देता है। लूसीफर इतना इमोशनल था कि क्राइम सीन पे वो ज्यादा देर रुकता ही नहीं है और सीधा अपने घर को लौट आता है। वो अपनी बैल्कनी में खड़ा होके गॉड को बहुत बुरा भला बोलता है। वो बोलता है कि आपने ऐसा क्यों किया, आखिर फादर फ्रैंक तो आपके ही आदमी थे, वो तो सबके लिए हमेशा अच्छा काम करते थे, तो फिर आपने उन्हें अपने पास क्यों बुलाया। और इसके बाद में लूसीफर खुद का मन हल्का करने के लिए पियानो प्ले कर रहा था और तभी वहाँ पे हम देखते हैं कि क्लोई आ जाती है। क्लोई को ये फील हो चुका था कि लूसीफर आज ठीक नहीं है, उसे किसी की जरूरत हो सकती है। जब वो लूसीफर के पास आके बैठती है तो वो लूसीफर को यही कहती है कि आखिर दोस्त कब काम आएंगे, आज नहीं तो फिर कभी नहीं। इस बात से हमें ये पता चलता है कि लूसीफर को अब एक फ्रेंड भी मिल चुकी है। इसके बाद हमें सीन दिखाया जाता है कि मैल्कम को मिली दूसरी लाइफ को वो फुल टू एंजॉय कर रहा था, जितना मन आ रहा था उतना खा रहा था।
और तभी वहाँ पे एमिनेडील पहुंच जाता है और वो मैल्कम को कहता है कि दूसरी जिंदगी तुम्हें कैसी लग रही है। मैल्कम एमिनेडील से ढंग से बात नहीं करता है और एमिनेडील को ही उल्टा जवाब दे देता है। इसके बाद में एमिनेडील मैल्कम को बोलता है कि तुम्हें अच्छी तरीके से पता है कि हेल के अंदर 30 सेकंड भी 30 सालों जैसा है, तुम वहां जाके आ चुके हो, तो क्या तुम वापस से वहीं जाना चाहते हो? ये बात सुन के मैल्कम फिर से लाइन पे आ जाता है और वो एक अलग ही इमेजिनेशन में चला जाता है। इसके बाद में वो एमिनेडील के सामने एक गन निकालता है और बोलता है कि जैसा कि तुमने कहा था मैंने वैसा ही किया है, अब बताओ कि मुझे करना क्या है। एमिनेडील के लास्ट वर्ड्स थे कि इससे तुम्हें जिसे मारना है उसका नाम है लूसीफर मॉर्निंग स्टार। इसी के साथ में गाइस बहुत ही सस्पेंस के साथ में ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। Welcome everyone, मैं हूं प्रतीक्षा। गाइस अब तक हमने लूसीफर के सीजन में देखा है कि कैसे हेल का डेविल अपने डीमन यानी मैजिकीन के साथ में अर्थ पे वेकेशंस के लिए आया है, जिसका एंजल ब्रदर यानी कि एमिनेडियल उसे वापस से हेल ले जाना चाहता है। और इन्हीं सब के बीच में लूसीफर मॉर्निंग स्टार अर्थ पे रह के केसेस सॉल्व कर रहा है। अब तक हम इस सीरीज के 9 एपिसोड्स देख चुके हैं, तो चलिए आज हम 10th episode में देखते हैं कि लूसीफर कौन सा केस सॉल्व करता है। एपिसोड के स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि लूसीफर कभी भी लड़कियों से दूर नहीं रह सकता है। उसे जहाँ भी कोई लड़की दिखती है वो वहीं पे फ्लर्ट करना स्टार्ट कर देता है, फिर चाहे वो कोई क्राइम सीन ही क्यों ना हो। क्लोई जब लूसीफर को आवाज देती है तब हमें पता चलता है कि लूसीफर जिससे फ्लर्ट कर रहा था वो एक क्राइम लोकेशन थी जहाँ पे एक शेफ का मर्डर हुआ था। ये शेफ इस सिटी का काफी नामी गिरामी शेफ था और कहा जाता था कि ये हर रोज ब्रेकफास्ट करने के बाद में यहाँ पे वेजिटेबल्स और फ्रूट्स लेने के लिए इसी शॉप में आया करता था। इसका मतलब है कि सस्पेक्ट इस रेस्टोरेंट का हर एक मेंबर है, यानी कि जिसने डिश को बनाया था, जिसने सर्व किया था या फिर जिसने डिशेस लगाई थी या धोई थी। रेस्टोरेंट में सभी लोग क्लोई और लूसीफर को कहते हैं कि हम उनको कभी नहीं मार सकते, वो हमारे पॉप के जैसे हैं। और इसके बाद में लूसीफर के दिमाग में यही सब चलने लगता है कि तुम सब लोग तो फादर के पीछे ही पड़े हो। रेस्टोरेंट का हर एक मेंबर इस शेफ को पॉप कहा करता था। क्लोई लूसीफर को समझाती है कि तुम तुम्हारे पर्सनल मैटर या ऑफिशियल काम के बीच में मत लाया करो। इसके बाद में हम देखते हैं कि क्लोई से मिलने कोई आया था जिसे क्लोई की सिस्टर बताया गया था। जब एक लेडी क्लोई से आके मिलती है तो क्लोई कहती है कि मेरी कोई बहन नहीं है, और तब हमें पता चलता है कि ये लेडी क्लोई की मॉम थी। इसी कारण क्लोई की मॉम की भर भर के तारीफें करने लगा था। क्लोई की मॉम इससे खुश हो गई थी और उन्होंने कहा कि क्यों ना हम सब आज फैमिली डिनर पे मिलते हैं, और इसी के साथ में वो लूसीफर को भी इनवाइट कर देती है। क्लोई की अपनी मॉम से बिल्कुल भी नहीं बनती थी। वो लूसीफर को बताती है कि हमारे बीच में इसलिए नहीं बनती थी क्योंकि वो हमेशा मुझ पे ऑर्डर करती थी, जो कि मुझे नहीं पसंद था। अब यहाँ पे ये लोग फिर से केस के ऊपर आ जाते हैं जहाँ पे इन लोगों को इन्वेस्टिगेशन करनी थी अब रेस्टोरेंट के हर एक मेंबर से। लूसीफर और क्लोई वहाँ पे हर एक एम्प्लॉय को बुला के पूछ रहे थे, तो वहाँ पे सभी एम्प्लॉयज का कहना था कि शेफ बहुत गुस्से वाले आदमी थे, अगर उन्हें कभी भी गुस्सा आ जाता था तो उनके हाथ में जो भी चीज होती थी वो उठा के फेंक दिया करते थे।
इससे उनकी पर्सनैलिटी का पता चलता था कि शेफ काफी शॉर्ट टेम्पर्ड इंसान थे, इतने शॉर्ट टेम्पर्ड कि उन्होंने अपने एक एम्प्लॉय की उंगली तक काट दी थी। लेकिन सभी एम्प्लॉय आखिरी में एक ही बात कहते हैं कि आखिर थे तो वो हमारे पॉप, यानी कि वो हमारे फादर जैसे थे। इसके बाद में एक और लड़का आता है जिससे पूछताछ हो रही थी। हमें बताया जाता है कि वो लड़का और कोई नहीं बल्कि शेफ का बेटा था, जो कि आज ही सुबह अपने फादर से मिलने के लिए आया था और इन लोगों ने साथ में ही ब्रेकफास्ट किया था। क्लोई और लूसीफर पूछते हैं कि तुम्हारा आज ही इस जगह पे आना कैसे हुआ? तो वो लड़का कहता है कि मेरे और मेरे फादर के बीच में कुछ अनबन चल रही थी, मैं उसे ही सॉल्व करने के लिए आज ही सिटी में आया था और हम लोगों ने आज सुबह ही ब्रेकफास्ट किया था, लेकिन उसके बाद में ये सब क्या हो गया मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा। क्लोई उस लड़के को कहती है कि हम तुमसे और पूछताछ कर सकते हैं, इसलिए तुम यहीं रहना। क्लोई और लूसीफर के बीच में बात होती है कि रेस्टोरेंट में शेफ के मरने के बाद में तो ये सारी प्रॉपर्टी शेफ के बेटे यानी जूनियर के नाम ही होने वाली थी, तो आखिर वो अपने फादर को क्यों मारेगा। इसके बाद में सीन शिफ्ट होता है लिंडा के ऑफिस में, जहाँ पे मैजिकीन आज थेरेपी लेने के लिए आई थी। वो लिंडा को बताती है कि मैं एक ऐसी जगह पे फंस चुकी हूँ जहाँ से मैं कभी भी नहीं निकल सकती, लेकिन अब मुझे इस जगह पे रहने की आदत डालनी पड़ेगी, यानी कि मुझे नॉर्मल होना पड़ेगा। तो मुझे बताओ कि ये करना कैसे है। तो लिंडा कहती है कि ये थेरेपी ऐसे काम नहीं करती है। मैजिकीन कुछ दूसरी तरीके से लिंडा को मनाने की कोशिश करती है, लेकिन लिंडा तब भी उसे बिठा देती है कि तुम बात समझो। और उसके बाद में लिंडा मैजिकीन को यही कहती है कि तुम भी यहाँ पे काफी अकेली हो, तुम तब तक नहीं खुल पाओगी जब तक कि तुम्हारे कोई दोस्त नहीं बन पाएंगे। ये बात सुनते ही मैजिकीन वहाँ से भड़क के चली जाती है, क्योंकि मैजिकीन ऐसी पर्सनैलिटी थी ही नहीं कि उसके कोई दोस्त बन सके। यहाँ डैन मैल्कम से पूछता है कि आखिर तुमने वो गन क्यों ली थी? तो मैल्कम कहता है कि तुमने ये बात पूछने में काफी देरी नहीं लगा दी। और इसके बाद में मैल्कम डैन को भड़काता है कि कोई अगर मेरी बीवी के साथ में इतना टाइम स्पेंड करता तो मैं तो उसे कब का मार डालता। डैन इस बात से समझ चुका था कि मैल्कम का ध्यान लूसीफर पे है। तो डैन पूछता है कि तुम लूसीफर को क्यों मारना चाहते हो? तो मैल्कम कहता है कि मैं तुम्हें अगर बताऊंगा तो भी तुम कभी बिलीव नहीं करोगे। उसके बाद में लूसीफर और क्लोई उस रेस्टोरेंट के सीनियर शेफ के पास में जाते हैं जिसका नाम था एन। ये दोनों कहते हैं कि अगर शेफ मर जाता है तो सभी को पता था कि उसके बाद ये प्रॉपर्टी तुम्हारी हो जाएगी, तो तुमने ही शेफ को मारा होगा। तो एन बताती है कि हाँ ये बात सच है, लेकिन मुझे शेफ को मारने से कुछ भी नहीं मिलता। इन लोगों की आपस में बहस चली रही थी कि तभी क्लोई के पास में रिपोर्ट आती है शेफ के पोस्टमार्टम की, जिसमें पता चलता है कि उनके ब्रेकफास्ट के अंदर मर्क्यूरी था और इसी के साथ में ड्रग्स भी थे। ये बात सुन के एन कहती है कि क्या सच में उनके ब्रेकफास्ट में इतना कुछ था? और उसके बाद में एन के पेट में कुछ दर्द होने लगता है जिससे वो अनकॉन्शियस होने लगती है और इसके बाद में वो लूसीफर के ऊपर ब्लड की वॉमिट कर देती है। इससे हमें समझ में आता है कि एन ने भी वही ब्रेकफास्ट किया था जो कि शेफ ने सुबह किया था। अब यहाँ पे लूसीफर अपने कपड़े बदल लेता है और क्लोई को कहता है कि क्या तुम्हें अब भी एन के ऊपर शक है जो कि खुद हॉस्पिटल में एडमिट है। और इसके बाद में यहाँ पे डैन पहुंचता है एक रिपोर्ट लेके, जिसके अंदर एक लड़की की रिपोर्ट थी। उस लड़की का नाम था नायोमी। ये लोग बताते हैं कि ये पहले इसी रेस्टोरेंट में एक शेफ हुआ करती थी, लेकिन कुछ टाइम पहले ही इसका शेफ से झगड़ा हुआ था। डैन अपनी रिपोर्ट के अंदर उस लड़की का एड्रेस भी साथ ही में लेके आता है जो कि क्लोई का अगला क्वेश्चन था।
और अब क्लोई और लूसीफर पहुंच जाते हैं नायोमी के घर पे इन्वेस्टिगेशन करने, जहां कांच में देखने से क्लोई को पता चलता है कि घर के अंदर तो पहले से ही ड्रग्स और इंजेक्शन्स रखे हैं। और हमेशा की तरह लूसीफर बिना दरवाजे को खोले सीधा ही अंदर पहुंच जाता है। या तो लूसीफर सच में जादूगर है या फिर यह दीवारों से आर पार हो सकता है। क्लोई जब दरवाजा खोल के अंदर आती है तो लूसीफर को कहती है कि हमारे पास में सर्च वारंट नहीं है, हम ऐसे ही किसी के घर में तलाशी नहीं ले सकते। लेकिन लूसीफर कहाँ रुकने वाला था, वो वहाँ पे पड़े बैग को देखने लगता है जिसके अंदर से एक टैग मिलता है और ये टैग था जूनियर का। इसका मतलब है शेफ का बेटा नायोमी के घर पे रुका था। इस बात पे डाउट होने के कारण अब ये दोनों मिलके घर को सर्च करने लगते हैं, जहाँ पे सामने लगी एक वॉल पेंटिंग कुछ टेढ़ी थी। क्लोई जब उसे देखती है तो उसके पीछे उसे वही ड्रग्स का पैकेट मिलता है। इससे अब ये लोग बिल्कुल श्योर हो चुके थे कि शेफ का मर्डर उसके बेटे ने ही किया था। और इसके बाद में अब नायोमी भी अपने घर पे पहुंच चुकी थी, जहाँ पे वो लूसीफर और क्लोई को देखती है। उसके पास भागने का कोई चांस नहीं था। वो लूसीफर और क्लोई को बताने लगती है कि हाँ, मैं और जूनियर डेट कर रहे थे, लेकिन जूनियर के फादर को हम दोनों का रिश्ता मंजूर ही नहीं था। जूनियर काफी टाइम से ड्रग्स लेता था, इसी कारण उसने अपने फादर का घर भी छोड़ दिया था। मैं उनसे अपना रिलेशन सही करने के लिए ही गई थी, इसीलिए हम दोनों के बीच में झगड़ा हुआ था, लेकिन मैंने उन्हें नहीं मारा है। लूसीफर और क्लोई पूछते हैं कि आज सुबह ब्रेकफास्ट पे तुम भी गई थी ना जूनियर के साथ में? तब नायोमी मना कर देती है कि नहीं, आज सुबह के ब्रेकफास्ट पे सिर्फ और सिर्फ जूनियर ही गया था अपने फादर से मिलने के लिए। वो कह रहा था कि वापस से उसे अपने फादर से बात करनी है और सब कुछ ठीक करना है, इसलिए वो वहाँ अकेला ही गया था। ये बात सुन के लूसीफर क्लोई को कहता है कि अब मेरा शक बिल्कुल सही है, यानी कि जूनियर ने ही अब फादर का मर्डर किया था। और अब पुलिस नायोमी को अरेस्ट करके चली जाती है। इसी टाइम पे क्लोई के पास एक कॉल आता है, जिसके कारण वो अपनी कार एकदम तेजी से निकाल के निकल जाती है, हमेशा के जैसे लूसीफर को अकेला छोड़ के। क्लोई को जिसका कॉल आया था वो ट्रिक्सी की बेबी सिटर थी। क्लोई की मॉम ने ट्रिक्सी का खतरनाक वाला मेकअप कर दिया था, एक बारबी डॉल जैसा। क्लोई ये चीज देख के गुस्सा हो चुकी थी, क्योंकि जो चीज उसने बचपन में अपने साथ होते हुए देखी थी वो अपनी बेटी के साथ नहीं देखना चाहती थी। इसी कारण वो अपनी मॉम को साइड में बुलाती है और कहती है कि आप इसे इतनी छोटी उम्र के अंदर ऑडिशन के लिए नहीं लेके जा सकती है, यह मेरा डिसीजन है कि मुझे ट्रिक्सी के साथ क्या करना है। क्लोई जब बाहर आके देखती है तब तक ट्रिक्सी घर में ही नहीं थी। क्लोई हैरान परेशान होकर डैन को भी कॉल लगाती है और हर जगह ट्रिक्सी को ढूंढने की कोशिश करती है। और तभी क्लोई के मोबाइल पे एक मैसेज आता है कि ट्रिक्सी ने क्लोई के अकाउंट से एक टैक्सी बुक की है। यहाँ पे सीन शिफ्ट होता है ट्रिक्सी पे, जो कि पहुंच चुकी थी लक्स लूसीफर को ढूंढते ढूंढते, जहाँ पे उसे मिलती है मैजिकीन। मैजिकीन उससे पूछती है कि तुम कौन हो और यहाँ क्यों आई हो। ट्रिक्सी खुद का नाम बताती है और इसी के साथ बताती है कि मुझे लूसीफर से मिलना है। लूसीफर मेरा बहुत अच्छा दोस्त है जो मुझे हमेशा हंसाता है, लेकिन मेरे घर वाले लड़ रहे हैं मुझे लेकर कि मुझे करना क्या है। तो मैजिकीन ट्रिक्सी से पूछती है कि तो फिर तुम्हें बनना क्या है। तो ट्रिक्सी मैजिकीन को बताती है कि मुझे मार्स की प्रेसिडेंट या फिर जू कीपर बनना है। तो मैजिकीन डेविल स्माइल देती है और बोलती है कि मैं भी एक टाइम पे जू कीपर थी। मैजिकीन का मतलब था कि वो हेल की जू कीपर थी, जहाँ पे एनिमल्स की जगह सोल्स हुआ करती थी।
क्लोई भी अब लक्स पहुंच चुकी थी ट्रिक्सी को लेने के लिए और वो मैजिकिन को जाने से पहले thank you भी बोल के जाती है। यहाँ पे लूसीफर नायोमी के घर पे ही था और वेट कर रहा था कि जूनियर यहाँ पे 100% आएगा और होता भी यही है। जूनियर रात के अंधेरे में इस घर में चोरी छुपे पहुंचता है। लूसीफर कहता है कि हमें पता है कि मर्डर तुमने ही किया है और तुम यहाँ पे अपने मर्डर वेपन लेने के लिए आए हो। तो जूनियर कहता है कि तुम गलती कर रहे हो, मैं यहाँ पे अपने फादर का दिया हुआ नाइफ लेने के लिए आया हूँ, मैंने उनका मर्डर नहीं किया है, मैं तो सारी चीजें ठीक करना चाहता था। और ये कहने के बाद में जूनियर रोने लगता है, जिससे लूसीफर को लगता है कि इसने शायद अपने फादर को नहीं मारा है। इसके बाद सीन शिफ्ट होता है क्लोई के घर पे, जहाँ पे अब ऑलमोस्ट सब लोग पहुंच चुके थे। क्लोई, ट्रिक्सी और साथ ही साथ में डैन। ये लोग अपनी मॉम से पूछते हैं कि खाना आपने बनाया है या फिर कहीं से ऑर्डर किया है। तो क्लोई की मॉम कहती है कि मेरी हेल्प करने के लिए लूसीफर कब से आ चुका है और इसके साथ में इसका फ्रेंड भी आया है। क्लोई और डैन जब देखते हैं कि आज के मर्डर का सबसे बड़ा सस्पेक्ट उसका बेटा हमारे घर के अंदर कुकिंग कर रहा है, तो वो दोनों लूसीफर के ऊपर बहुत गुस्सा करते हैं। क्लोई कहती है कि तुम्हें समझ में भी आ रहा है कि जिसने आज मर्डर किया है वो मेरे घर के अंदर खाना बना रहा है। तो लूसीफर उसे समझाता है कि ये इन्वेस्टिगेशन करने का सबसे बेस्ट तरीका है, अगर हमने उसे अरेस्ट किया तो वो अपने लॉयर को बुला लेगा और हमें कभी नहीं पता चलेगा कि मर्डर किसने किया था। डिनर टेबल पे सभी लोग बैठे थे, जहाँ पे लूसीफर ने सबको एक साथ बोल दिया कि हमारे बीच में ये लड़का बैठा है जिसने अपने फादर का मर्डर किया है। यहाँ पे सभी के बीच में गर्मा गर्मी हो जाती है और सभी लोग आर्ग्यूमेंट करने लगते हैं। ये चीज देख के जूनियर इमोशनल हो जाता है और बोलता है कि मैं भी मेरे फादर के साथ कुछ ऐसा ही बिहेव किया करता था और वो मुझे आज सुबह कुछ बात भी बताने वाले थे, लेकिन मुझे नहीं पता था कि वो हमारा लास्ट ब्रेकफास्ट होगा। मैंने अपने फादर को नहीं मारा है, अगर आप चाहते हैं तो मुझे अरेस्ट कर लीजिए, नहीं तो मुझे छोड़ दीजिए। इस डिनर टेबल पे हुए आर्ग्यूमेंट से वैसे ही किसी का डिनर करने का मूड नहीं था, इसी कारण डैन जूनियर को अरेस्ट कर लेता है और बाकी लोग भी डिनर नहीं करते हैं। रात होने पर अभी भी क्लोई इसी केस के ऊपर काम कर रही थी। लूसीफर जब वहाँ आता है तो क्लोई उसे बताती है कि सच में जूनियर ने शायद अपने फादर का मर्डर नहीं किया है, क्योंकि पोस्टमार्टम के अंदर जो ड्रग्स मिले हैं वो नायोमी के घर पे मिले ड्रग्स से मैच नहीं करते हैं। तो लूसीफर और क्लोई आपस में बात करते हैं कि अगर जूनियर ने अपने फादर को नहीं मारा है तो फिर किसने मारा होगा। ये लोग एन के बारे में बात करने लगते हैं जो कि अभी हॉस्पिटल में एडमिट है। ये लोग सोचते हैं कि शायद एन ने इतना ही वेनम डाला हो जिससे कि वो सिर्फ फेंट हो सके, खुद को हार्म नहीं पहुंचा सके। इसके बाद में क्लोई हॉस्पिटल लगा के एन के बारे में पूछती है तो क्लोई को पता चलता है कि एन नाम की पेशेंट ने तो डिस्चार्ज ले लिया है, जबकि उसे डिस्चार्ज लेने के लिए मना किया गया था। अब यहाँ पे सारी मिस्ट्री सॉल्व हो चुकी थी। इन लोगों को पता चल चुका था कि वो ड्रग्स और किसी ने नहीं बल्कि एन ने शेफ के खाने में डाले थे। एन यहाँ पे वही ड्रग्स चुराने के लिए वापस पहुंचती है रेस्टोरेंट के अंदर, लेकिन वहाँ पे क्लोई और लूसीफर पहले से ही मौजूद थे। वो लोग एन को कहते हैं कि तुम पे कोई शक नहीं करता, इसी कारण तुमने सारी चीजें ऐसी की कि सारा शक जूनियर पे चला जाए, आखिर तुमने शेफ को क्यों मारा? तो एन कहती है कि मैं शेफ को कभी मारना ही नहीं चाहती थी। इससे क्लोई कहती है कि that means अगर तुम शेफ को कभी मारना ही नहीं चाहती थी तो ये खाना जूनियर के लिए था, लेकिन जूनियर ने तो नॉनवेज छोड़ दिया था, इसलिए सारा ब्रेकफास्ट शेफ ने कर लिया था।
That means तुम शेफ को नहीं जूनियर को मारना चाहती थी। तो एन कहती है कि मैं उन दोनों को ही मारना चाहती थी, जूनियर का इस रेस्टोरेंट पे कोई हक नहीं था, लेकिन शेफ अपने बेटे के नाम पे सब कुछ करने वाला था, इसी कारण मैंने दोनों को ही मारना चाहा। ये बात कहने के बाद में एन ने वहाँ पे ऑयल का कंटेनर गिरा दिया था और इसी के साथ में उसने वहाँ लाइटर भी फेंक दिया था। इस कारण पूरे रेस्टोरेंट में बहुत बुरी तरीके से आग लग जाती है। क्लोई लूसीफर से हेल्प मांगती है बाहर निकलने के लिए और उसके बाद में हम देखते हैं कि एक डेविल जो कि सुपर हीरो की तरह रेस्टोरेंट से क्लोई को गोद में लेके बाहर निकलता है। क्लोई लूसीफर को बताती है कि एन को अरेस्ट कर लिया गया है और इसी के साथ में उसे thank you भी बोलती है कि तुमने तुम्हारी जान पे खेल के मुझे बचाया है। क्लोई जूनियर को कहती है कि मैं बताती हूँ कि तुम्हारे फादर तुम्हें आज क्या कहने वाले थे, जब तुम तुम्हारे फादर से मिलने वाले थे तो वो भी तुम्हें हमेशा के लिए माफ कर देते और ये सारा रेस्टोरेंट तुम्हारे नाम करने वाले थे, तो क्या अब तुम इस रेस्टोरेंट को लेना चाहोगे? तो जूनियर कहता है कि हाँ जरूर, अब शायद मैं इस पे अपना रेस्टोरेंट बना सकता हूँ। यहाँ पे हम देखते हैं कि मैजिकिन लिंडा के पास में पहुंची थी और वो लिंडा को कहती है कि मैं तुम्हें एक गुड न्यूज देना चाहती हूँ, मैंने आज एक फ्रेंड बनाई है। तो लिंडा पूछती है कि ये तो बड़ी अच्छी बात है, कौन है आखिर? तो मैजिकिन बताती है कि एक 8 साल की बच्ची है और लिंडा कहती है कि शुरुआत तुम्हारी बहुत ही अच्छी है, हो सकता है तुम्हें कुछ दिनों बाद में कोई तुम्हारी उम्र की भी दोस्त मिल जाए। और इसी के साथ में मैजिकिन हाथ आगे बढ़ाती है लिंडा के साथ में दोस्ती करने का। यहाँ क्लोई के मॉम भी क्लोई से बात करती है और कहती है कि मेरी कल सुबह की फ्लाइट है, लेकिन मैं तुमसे मिले बिना नहीं जा सकती थी। मैंने बचपन में जो भी किया हो तुम्हारे साथ, लेकिन मैं तुम्हें हमेशा खुशी देखना चाहती हूँ। इसके बाद में हम देखते हैं कि मैल्कम और डैन मिलते हैं, जहाँ पे डैन मैल्कम को कहता है कि तुम बिल्कुल सही कह रहे थे कि लूसीफर को तो मरना ही चाहिए, लेकिन वो मैल्कम को कहता है कि लूसीफर को तुम नहीं मारोगे। जब डैन मैल्कम को हैंडकफ्स देता है तो मैल्कम वो हैंडकफ्स पहन भी लेता है और डैन के साथ में जब वो कार में बैठने वाला था तभी वहाँ पे वो डैन को गिरा देता है और उसे बहुत बुरी तरीके से फाइट करता है। डैन को फर्क नहीं पड़ रहा था कि किसी को उसके केस के बारे में पता चले या ना चले, डैन बस यही चाहता था कि लूसीफर मैल्कम के हाथों से ना मरे। लेकिन यहाँ तो उल्टा हो गया था, मैल्कम ने ही डैन को इतनी बुरी तरीके से इंजर्ड कर दिया था कि डैन वहीं पे फेंट होके गिर जाता है। डैन के पास में एक मैसेज आता है जो कि क्लोई का था और मैल्कम कहता है कि इसका रिप्लाई मैं अच्छी तरीके से कर दूंगा। यहाँ हम देखते हैं कि लूसीफर के घर पे क्लोई बिल्कुल ड्रंक होके पहुंचती है और लूसीफर के साथ में और ड्रिंक करने लगती है। लूसीफर मजाक में कहता है कि क्या डैन के साथ तुम्हारा कोई सीन हुआ है? तो क्लोई बताती है कि अभी तक हमारा दूसरी बार रिश्ता शुरू भी नहीं हुआ था और इससे पहले उसने टेक्स्ट करके सब कुछ बिगाड़ दिया। इसका मतलब था कि मैल्कम ने डैन के फोन से कुछ उल्टा सीधा मैसेज किया था क्लोई को। क्लोई नशे की हालत में थी और इसी कारण वो थोड़ी बहक भी रही थी, लेकिन लूसीफर ने इस चीज का कोई फायदा नहीं उठाया और क्लोई को अपने से दूर कर दिया। क्लोई इस चीज से काफी गिल्ट फील कर रही थी।
लूसीफर क्लोई को समझाता है कि इसमें कुछ गलत नहीं है। वो कुछ और बात बोलता तभी उसे क्लोई के खराटों की आवाज आती है, यानी कि क्लोई वहीं पे सो चुकी थी। और इसी के साथ में गाइज ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है।
गाइज हम सभी को पता है कि लूसीफर की स्टार्टिंग में हमें बताया गया था कि डेविल इमॉर्टल है, यानी कि वो मर नहीं सकता है। लेकिन इसी के साथ में सीजन्स के बीच में हमने देखा था कि एक बार खुद पे ट्राई करने की वजह से जब लूसीफर ने क्लोई से अपने ऊपर गन चलवाई थी तो लूसीफर को उससे चोट लग चुकी थी और खून बहने लगा था। तो क्या डेविल सच में मॉर्टल है या इमॉर्टल? और इसी के साथ में मैल्कम को भी अब अपना काम पूरा करना था। क्या होगा जब डेविल को गोली लग जाएगी? तो चलिए स्टार्ट करते हैं लूसीफर सीजन के 11th episode को, जहाँ पे हमने लास्ट एपिसोड में देखा था कि नशे की हालत में क्लोई लूसीफर के घर पे ही सो गई थी। सुबह आंख खुलने पे वो खुद को लूसीफर के बेड पे देखती है, जहां लूसीफर उसकी लेग पुलिंग कर रहा था। लूसीफर क्लोई को कहता है कि जो तुम सोच रही हो वो बिल्कुल ठीक है, यानी कि हमारे बीच में बहुत कुछ हुआ है। तो क्लोई कहती है कि तुम ये सब कुछ भूल जाओ, मैं सिर्फ नशे की हालत में थी इसलिए ही सब कुछ हुआ होगा। और आखिर में लूसीफर क्लोई को बताता है कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था, तुम रिलैक्स रहो। इसके बाद में लूसीफर और मैजिकीन के बीच में बात होती है, जहाँ पे लूसीफर अभी भी मैजिकीन से नाराज ही था। सीन एक क्राइम लोकेशन पे शिफ्ट होता है, जहाँ पे लूसीफर क्लोई को मिलके कुछ एम्बेरस करता है। लेकिन इसके बाद में ये उस इंसान पे पहुंचते हैं जिसका मर्डर हुआ था। वो एक बास्केटबॉल प्लेयर था। इसी के साथ में बहुत सारे पैसे होने के कारण वो एक अय्याश आदमी भी था। लेकिन कुछ समय के बाद में उसने सब कुछ छोड़ दिया था और एक चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन का फाउंडर बन चुका था। उसने बहुत सारे लोगों के लिए अच्छा काम किया था। एक छोटे लड़के को बुलाया जाता है जिसने सबसे पहले इस लाश को देखा था। जिसका मर्डर हुआ था उसका नाम टिम था। लूसीफर और क्लोई जब पूछते हैं कि तुम कौन हो, तो वो लड़का कहता है कि मुझे टिम ही लेके आए थे हेटी के डिजास्टर के बाद में। मैं इस ऑर्गेनाइजेशन का वॉलंटियर ही हूँ और मुझे टिम ही रखता है। इसके बाद में हमें दिखाया जाता है कि जहाँ पे मैल्कम ने लास्ट एपिसोड के अंदर डैन को बहुत बुरी तरीके से इंजर्ड किया था, इसी के साथ में वो अब डैन के हाथ पैर बांध के उसे एक अंधेरे कमरे में बांध देता है। और मैल्कम डैन को ये भी बता के जाता है कि तुम्हारे फिंगरप्रिंट मैंने इस गन पे ले लिए हैं, यानी कि मैं जाऊंगा सीधा लूसीफर को ढिशक्याऊं करूंगा और साफ साफ इल्जाम आएगा तुम्हारे ऊपर। लूसीफर और क्लोई अब टिम के घर पे थे, जहाँ पे वो पूछताछ कर रहे थे टिम की वाइफ से, जिसका नाम था वेनेसा। उन्हें पता चलता है कि यहाँ पे एक बड़ा सा चैरिटी इवेंट होने वाला था, लेकिन टिम की डेथ के बाद में वो चैरिटी इवेंट अब नहीं हो रहा है। लूसीफर को यहाँ पे दरियादिली बनने का शौक चढ़ा था, इसी कारण वो वेनेसा को अपना लक्स ऑफर करता है और बोलता है कि आप ये चैरिटी इवेंट मेरे लक्स में कर सकती हैं। लूसीफर अपनी थेरेपी के अंदर डॉक्टर लिंडा को बताता है कि मुझे ये चैरिटी करके काफी अच्छा लगता है, मानो कि जैसे नशा सा होने लगता है। तो डॉक्टर लिंडा लूसीफर को बताती है कि तुम ये काम कर तो रहे हो, ये बहुत अच्छा काम है, लेकिन तुम्हें इसे मजाक नहीं समझना चाहिए, बल्कि ये काम दिल से होना चाहिए। लेकिन लूसीफर चैरिटी तो कर रहा था, लेकिन वो इसे एक मजाक और गेम ही समझता था। जब टिम की बॉडी को देखा गया था तो उसके हाथ से ही वॉच और गोल्ड रिंग्स चोरी थी। तो क्लोई ने सोचा कि जिसने भी इसे चुराया होगा आसपास जरूर इसे सेल किया होगा, और तभी उन्हें एक पॉन शॉप से कॉल आता है जहाँ पे टिम की रिंग्स को बेचने के लिए एक आदमी आया था। वो आदमी क्लेम करता है कि टिम मेरा बहुत पुराना दोस्त था और वो मुझे ये चीजें ऐसे ही दे देता। तब क्लोई उन सामानों में से एक वॉलेट भी निकालती है। क्लोई को उस वॉलेट में एक रूम की की भी मिलती है। लूसीफर जब उस आदमी की हालत देखता है तो उसे वहाँ पे दरियादिली करने की इच्छा हो जाती है और वो सोचता है कि टिम अगर यहाँ पे तुम्हें सारी चीजें दे देता तो मैं क्या उससे कम हूँ, और वो अपने सारे ब्रांडेड कपड़े उतार के उस आदमी को दे देता है। क्लोई यहाँ पे बड़ा पछता रही थी कि लूसीफर को पता नहीं क्या हो गया है। यहाँ लूसीफर और क्लोई को अभी भी वेनेसा के ऊपर डाउट था कि अगर टिम की मौत हो जाती है तो वेनेसा अपनी लग्जरियस लाइफ कैसे जिएगी। इसी कारण वो फिर से एक बार वेनेसा के पास में जाते हैं, लेकिन इस बार वहाँ पे वेनेसा का लीगल लॉयर भी था जिसका नाम था विल, और ये लॉयर वेनेसा को क्लोई और लूसीफर से बात नहीं करने देता है। तो लूसीफर यहाँ कहता है कि मैं तो वेनेसा से बस इस चैरिटी इवेंट के बारे में बात करने आया हूँ। यहाँ वो लॉयर will Chloe को कहता है कि आप लोग गलत इंसानों से बातें कर रहे हैं। टिम एक बहुत बड़े ऑर्गेनाइजेशन का फाउंडर था, उससे मिलने के लिए काफी लोग आया करते थे और खासकर जरूरतमंद लोग। विल का इशारा उस छोटे लड़के पे था। क्लोई जब फिर से उस छोटे लड़के को बुला के बात करती है तो वो लड़का बताता है कि हाँ, मेरी कुछ बहस हुई थी टिम से, क्योंकि उन्होंने मुझसे scholarship का वादा किया था। scholarship मुझे नहीं मिलने पे मैं उनके ऊपर चिल्लाया भी था और कुछ बुरा भला भी बोला था, लेकिन जब मैं अगली सुबह उनसे माफी मांगने के लिए आया तब तक वो इस दुनिया में नहीं थे। अब यहाँ पे सस्पेक्ट तीन लोग थे, इनका ऑफिशियल लॉयर will और तीसरा ये छोटा लड़का। लूसीफर और क्लोई अभी भी इस बात का पता लगा रहे थे कि आखिर अगर वेनेसा के पास में ये प्रॉपर्टीज नहीं जाती। क्लोई उस छोटे लड़के से बात करने पे ये भी पता लगा लेती है कि वेनेसा और टिम के बीच में कुछ अच्छा रिलेशन नहीं था, और इसके बाद में ये दोनों अजम्पशन लगाते हैं कि हो सकता है कि टिम वापस से अय्याशी करने लग गया हो और इसी बात का पता वेनेसा को चल गया हो। हो सकता है इसी कारण वेनेसा ने अपने हस्बैंड को मारा हो। तब लूसीफर कहता है कि आज मुझे डिनर के लिए चैरिटी डोनर्स के यहाँ पे जाना है, जो कि इस फाउंडर के सबसे बड़े डोनर्स हैं। इसके बाद में क्लोई और लूसीफर एक ऐसे इवेंट पे पहुंचते हैं जो कि इस ऑर्गेनाइजेशन के चैरिटी डोनर थे। तब वहाँ पे माहौल को हल्का करने के लिए लूसीफर खड़ा हो जाता है और वहाँ पे सिंगिंग स्टार्ट कर देता है। क्लोई वहाँ पे टिम के असिस्टेंट को नोटिस कर रही थी और कुछ ही समय के अंदर टिम का असिस्टेंट खड़ा होकर जोर जोर से चिल्लाने लगता है कि यहाँ पे एक इंसान की मौत हो गई है और आप सब लोग गाना गा रहे हैं, आप लोगों को शर्म आनी चाहिए। और अब क्लोई और लूसीफर के पास में उनका फोर्थ सस्पेक्ट था, यानी कि टिम का असिस्टेंट। जब वो दोनों से बात करने जाते हैं तो टिम का असिस्टेंट बोलता है कि हम दोनों एक दूसरे को चाहते थे। That means Tim और उसका असिस्टेंट आपस में रिलेशनशिप रखते थे। वो बताता है कि टिम ने मरने से पहले मुझे एक पिक्चर भेजी थी और इसी के साथ में वो ये भी बताता है कि हम लोग पब्लिकली नहीं मिला करते थे और ये बात वेनेसा को भी पता थी, लेकिन वेनेसा को इस चीज से कोई प्रॉब्लम नहीं थी। यहाँ पे सीन शिफ्ट होता है मैल्कम और डैन के पास में, जहाँ मैल्कम डैन को बताता है कि क्या कभी तुम हेल में गए हो, इसलिए मुझे ये दूसरी जिंदगी इतनी प्यारी है और मैं वापस से कभी भी उस जगह पे नहीं जाना चाहता हूँ। इन्हीं बातों के अंदर डैन मैल्कम के खाने पे एक किक मार देता है, जिससे कि डैन एक स्टिक अपने पास में ही रख लेता है। क्लोई यहाँ पे बैठ के टिम के चैरिटी वीडियोस देख रही थी कि शायद उस पिक्चर का उसे कोई क्लू मिल जाए।
और तभी वहाँ पे क्लोई के घर पे इनका ऑफिशियल लॉयर will पहुँचता है और वो क्लोई को अभी भी समझाता है कि तुम हम लोगों पे गलत शक कर रहे हो, हमारी सारी डिटेल्स यानी कि डोनेशन का हर एक पैसा पब्लिकली होता है, तो फिर यहाँ पे कुछ गलत हो ही नहीं सकता है। इसके बाद में लूसीफर अपने लक्स के अंदर चैरिटी इवेंट की पूरी तैयारी कर चुका था और क्लोई लूसीफर को बताती है कि मुझसे घर पे मिलने के लिए विल आया था और वो अभी भी यही बात कह रहा था कि हम लोग किसी गलत इंसान के ऊपर शक कर रहे हैं। तो लूसीफर कहता है कि हाँ, हो सकता है वो बिल्कुल सच कह रहा हो, हम किसी गलत इंसान को ही नोटिस कर रहे हो। तो क्लोई कहती है कि तुम ये बात समझ नहीं रहे हो, यहाँ पे जरूर कोई चीज मिस हो रही है। अब यहाँ पे हमें एमिनिडील दिखाया जाता है जो कि एक रेस्टोरेंट के अंदर अकेला बैठा डिनर कर रहा था और वहाँ पे मैजिकीन उसका पता लगा के वहीं पहुंच जाती है। मैजिकीन एमिनिडील को इस चीज के बारे में बताती है कि मेरे साथ जो भी हो रहा है यानी कि लूसीफर से झगड़ा, वो तुम्हारे कारण हो रहा है। एमिनिडील मैजिकीन को कहता है कि तुमने ही तुम्हारे बॉस से गद्दारी की थी, इसमें मेरी कोई फॉल्ट नहीं है। ये दोनों ही आपस में बात करने लगते हैं कि तुम्हारे पास में कोई दोस्त नहीं है, इसलिए तुम यहाँ पे बैठ के अकेले डिनर कर रहे हो। और वहीं एमिनिडील मैजिकीन को कहता है कि तुम्हारे पास में भी कोई दोस्त नहीं है, इसीलिए तुम किसी से बात नहीं कर पाती और आज यहाँ पर हो। इसी के साथ ही अपने कोई पुराने किस्से भी शेयर करते हैं जहाँ पे एमिनिडील मैजिकीन को बताता है कि कैसे उसने हजारों साल पहले लूसीफर को एक बार तंग किया था। यहाँ क्लोई टिम के असिस्टेंट के साथ में बैठ के टिम के रिकॉर्ड्स चेक कर रहे थे कि टिम कहाँ पे आता था और कहाँ पे जाता था। उन्हें टिम के लास्ट रिकॉर्ड से पता चला था कि वो उस जगह पे जाने वाले थे जहाँ पे अभी एक न्यू स्कूल बनने वाला था बच्चों के फाउंडेशन में आए हुए पैसों से। और तब क्लोई वापस से उसी पिक्चर को देखती है जिसके अंदर टिम खड़ा था, विल खड़ा था और टिम का असिस्टेंट भी था। क्लोई को लगता है कि हो सकता है कि टिम तुम्हें कुछ बताने की कोशिश कर रहा हो, यानी कि जो वो स्कूल बनने वाला था वो स्कूल कभी बना ही ना हो और आने वाला पैसा बीच में ही कहीं और चला गया हो। ये बात प्रूफ करने के लिए क्लोई will के पास में पहुंचती है और विल को सारी बात समझाने की कोशिश करती है। विल कहता है कि मैं सिर्फ और सिर्फ काम लोगों के भले के लिए करता हूँ, तुम अभी भी गलत शक कर रही हो। क्लोई कहती है कि टिम ये चीज देखने के लिए खुद अपनी आंखों से गया था कि जो वो ऑर्गेनाइजेशन के पैसों से स्कूल बनाने वाला था वो स्कूल कभी बना ही नहीं था। और ये बात जब टिम को पता चली कि वेनेसा ने इस चीज के पैसे खुद के अकाउंट में डाल लिए हैं तो वेनेसा ने टिम को मार डाला। इसके बाद में क्लोई will को कहती है कि तुम्हें बस वेनेसा के अकाउंट्स चेक करने हैं। तो विल कहता है कि मैं ये काम नहीं कर सकता, खुद के क्लाइंट्स के अकाउंट में कैसे चेक करूं। तो क्लोई कहती है कि ये काम सिर्फ तुम ही कर सकते हो, अगर तुम लोगों की भलाई चाहते हो और चाहते हो कि टिम का ऑर्गेनाइजेशन आगे भी बच्चों के लिए ही काम करे तो तुम्हें ऐसा करना पड़ेगा। इसके बाद हम देखते हैं कि डैन भी अब उस जगह से अपनी हाथ छुड़ा के भाग चुका था। यहाँ लूसीफर इवेंट में जाने के लिए रेडी था कि तभी वहाँ पे मैल्कम पहुंच जाता है और लूसीफर को गन पॉइंट पे ले लेता है। लूसीफर उससे पूछता है कि तुम यहाँ पे क्यों आए हो और भला मुझे क्यों मारने आए हो। तो मैल्कम उसे बताता है कि मेरी एक एंजल से डील हुई है कि वो मुझे कभी भी नहीं मारेगा और ना ही कभी हेल भेजेगा। इससे लूसीफर कहता है कि ओ मेरा भाई, ये भी क्या कमाल चीजें करता है।
और इसी के साथ में वो मैल्कम को अपना डेविल फेस भी दिखाता है, लेकिन मैल्कम नहीं डरता है। तब लूसीफर को पता चलता है कि मैल्कम तो इससे पहले हेल जाके आ चुका था, यानी कि इसने वो दर्दनाक जिंदगी देखी थी। इसी कारण वो मैल्कम को पागल बनाता है और मैल्कम को अपने पॉकेट से हेल का एक कॉइन निकाल के दिखाता है और बोलता है कि एंजल्स कभी भी किसी इंसान को मार नहीं सकते और इसी के साथ में उन्हें हेल भी नहीं भेज सकते। ये नियम गॉड ने ही बनाया है, यानी कि मेरे फादर ने। अमानेडील ने तुमसे झूठ बोला है, लेकिन मैं तुम्हें अभी भी बचा सकता हूँ। ये जो कॉइन है ये हेल से आने और जाने का टिकट है, मैंने इसे अपने लिए बचा रखा था ताकि मैं हेल जा सकूँ। तुम इसे ले सकते हो ताकि अगर तुम चले भी गए हेल और मर भी गए तो तुम हेल से वापस आ सकते हो। मैल्कम खुशी खुशी वो कॉइन ले लेता है और वहाँ से चला जाता है। लूसीफर यहाँ पे कुछ परेशान था ये सोच के कि लूसीफर के भाई ने किसी को भेजा था लूसीफर को मरवाने के लिए। और तभी वहाँ पे वेनेसा पहुंच जाती है, जो कि लूसीफर से बातों ही बातों में कहती है कि मैं वेकेशंस के लिए कुछ दिन के लिए बाहर जाना चाहती हूँ, ब्रूस आयरिस में मेरा एक फार्म हाउस है। लूसीफर कहता है कि काफी सालों पहले हमारे भी रिश्तेदार वहाँ जाया करते थे, लेकिन उन्होंने तो कोई गलत काम किया था और वो वहाँ छुपने के लिए गए थे। और इसी के साथ में लूसीफर वेनेसा की बात भी पकड़ लेता है। वो वेनेसा को कहता है कि तुमने ही टिम को मारा है, अपने हस्बैंड को मार के वहाँ तुम छुट्टियां बिताने जा रही हो। वेनेसा कहती है कि मैं मेरे हस्बैंड से बहुत प्यार करती थी और वो भी मुझे प्यार करते हैं। और इसके बाद में लूसीफर कहता है कि हमें सब पता है कि टिम तुमसे नहीं बल्कि उसके असिस्टेंट से प्यार करता है और ये सारी बातें तो क्लोई पता लगा ही लेगी, चलो हम इवेंट में चलते हैं। और इसके बाद में वेनेसा लूसीफर को शूट कर देती है। लूसीफर का मरना तो तय था, या तो आज वो मैल्कम के हाथों से मरता या फिर आज वेनेसा के हाथों से मरता। भागते भागते डैन यहाँ पे लक्स पहुंचता है सबसे पहले कि मैल्कम ने कहीं लूसीफर को शूट नहीं कर दिया। जब वो लूसीफर को जमीन पे गिरा हुआ देखता है तो उसे लगता है कि उसने आने में देर कर दी है, लेकिन तभी वहाँ पे लूसीफर फिर से उठ खड़ा होता है। डैन उसे देख के चौंक जाता है कि तुम जिंदा कैसे हो गए। तो लूसीफर कहता है कि ये बहुत लंबी स्टोरी है और डैन की हालत देख के उसे लगता है कि शायद ये काफी दिनों से काम कर रहा है बहुत सारा। और उसके बाद में लूसीफर इस चैरिटी इवेंट का हिस्सा बनने के लिए चला जाता है, जहाँ पे वेनेसा अनाउंस कर ही रही थी कि तभी वहाँ पे लूसीफर पहुंच जाता है और वो वेनेसा की सच्चाई सबके सामने लाना चाहता था उसे हिप्नोटाइज करके। लेकिन इससे पहले क्लोई पहुंच चुकी थी और क्लोई कहती है कि तुमने ही टिम को मारा है और उस ऑर्गेनाइजेशन की चैरिटी अमाउंट को तुमने रख रखा है। तो वेनेसा कहती है कि तुम्हारे पास में कोई प्रूफ नहीं है। और तभी वहां पे पीछे से will Vanessa के बैंक डिटेल्स दिखाता है और बोलता है कि सारे पैसे इसी के अकाउंट में है। यानी कि फाइनली केस सॉल्व हो चुका था। वेनेसा ने ही अपने हस्बैंड को मारा था पैसों के लिए। यहाँ पे रात होने पे मैजिकीन जब लक्स के अंदर पहुंचती है तो लूसीफर मैजिकीन से बात करने लगता है, लेकिन लूसीफर ये भी कहता है मैजिकीन को कि मैं तुम पे कभी बिलीव नहीं कर सकता। और मैजिकीन उसे कहती है कि तुम कर सकते हो, मैं पिछली रात एमेनेडील के साथ में थी, तुम्हारे भाई के साथ। मैं पहले ही उसकी जासूस थी और अब मैं तुम्हारी जासूस बन सकती हूँ। ये चीज सुन के लूसीफर कहता है कि ये कुछ इंटरेस्टिंग है, तुम मेरे काम आ सकती हो। इसी के साथ में लूसीफर मैजिकीन को ये भी बताता है कि आज उसके ऊपर गन्स चली थी लेकिन वो फिर भी बच गया।
मैजिकिन ये चीज सुन के लूसीफर को कहती है कि ये हो क्या रहा है तुम्हारे साथ में, कभी तुम मॉर्टल हो और कभी तुम इमॉर्टल हो। लूसीफर कहता है कि ये बात तो मुझे भी पता लगानी है। और इसके बाद में हमें सीन दिखाया जाता है क्लोई के घर का, यानी कि लूसीफर इस चीज को चेक करने के लिए क्लोई के घर आया था। क्लोई लूसीफर को कहती है कि मैं जब भी तुम्हारे साथ होती हूँ तो सेफ फील करती हूँ और बिल्कुल खुश रहती हूँ। लूसीफर उस टाइम अपना हाथ काटता है, उसे लगता है कि शायद मैं अभी भी इमॉर्टल हूँ, लेकिन जब उसका हाथ अपनी आंखों के सामने आता है तो वो अपना हाथ फिर से पीछे कर लेता है और क्लोई को कहता है कि हाँ क्लोई, मैं भी तुम्हारे सामने आते ही कमजोर पड़ने लगता हूँ। और इसके बाद में हमें आखिरी सीन दिखाया जाता है कि लूसीफर का हाथ कट चुका है और उसके हाथ में से खून निकल रहा है। इससे हमें ये पता चलता है कि डेविल के आसपास अगर क्लोई रहती है तो डेविल की इमॉर्टलिटी खत्म हो जाती है, यानी कि वो वापस से मॉर्टल होने लगता है और हो सकता है कि उसकी जान भी चली जाए। इसी के साथ में ये एपिसोड यहीं पे खत्म होता है। गाइस, हम सभी लोगों ने अब तक लूसीफर के सीजन में लूसीफर मॉर्निंग स्टार यानी कि हेल के डेविल का मॉर्टल या इमॉर्टल होना देखा था, जो कि डिपेंड करता था क्लोई के आसपास रहने से। इसी के साथ हमने ये भी देखा था कि मैजिकिन अब लूसीफर के लिए काम कर रही थी। इसी के साथ हम आज एपिसोड नंबर 12 स्टार्ट करते हैं, जिसमें हम देखते हैं कि एक थिएटर प्ले हो रहा था जहाँ पे एक लड़की को ब्लाइंड फोल्ड लिटा रखा था और उसके बाद में कोई आके उस लड़की पे अटैक कर देता है। इसके बाद में इस लड़की को उठा के कहीं और ले आए, जहाँ पे हम देखते हैं कि ये लड़की मरी नहीं थी, लेकिन तभी वहाँ पे वो लड़का खड़ा था जिसे ये लड़की जानती थी। वो फिर से इस लड़की की आंखें बंद करता है और हाथ भी बांध देता है। लड़की जब डरने लगती है और अपने हाथ और अपनी आंखें खोलती है तो वो देखती है कि सच में उसे किसी ने मार दिया था। सीन आगे शिफ्ट होता है जहाँ पे हम देखते हैं कि मैजिकिन ने हेल में बने हुए सारे डैगर्स को यानी कि खंजर को लूसीफर के ऊपर ट्राई कर लिए थे। लूसीफर ये देखना चाहता था कि उसे कोई नुकसान पहुंच रहा है या नहीं पहुंच रहा है, और तभी मैजिकिन लूसीफर के ऊपर डीमन डैगर यूज करती है जो कि हेल में खास डीमंस के लिए बना था। लूसीफर वहां से जाने लगता है और तभी उसका पैर वहां के स्टेप यानी कि इटालियन मार्बल के स्टेप से टकरा जाता है और उसके पैर में से खून आने लगता है। लूसीफर को लगता है कि शायद कुछ चीजें और भी है जो मुझे नुकसान पहुंचा सकती है, लेकिन उसकी ये बात बिल्कुल गलत थी क्योंकि वहां पे क्लोई आ चुकी थी, इसी कारण लूसीफर को चोट लगी थी। लूसीफर क्लोई से कहती है कि ये जो केस आज आया है वो तुम्हारे बिना सॉल्व नहीं हो सकता है, ये तुमसे रिलेटेड है और तुम्हें चल के देखना पड़ेगा। लूसीफर जब क्लोई के साथ में क्राइम सीन पे जाने वाला था तो वो क्लोई से काफी दूरी बनाए हुए था। लूसीफर को डर था कि वो जब भी क्लोई के पास आता है तो उसके साथ कुछ बुरा हो जाता है। क्राइम सीन पे पहुंचने से पहले लूसीफर देखता है कि कुछ लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे जिसका लीडर एक प्रीस्ट था। जब सभी लोग थिएटर की क्राइम लोकेशन पे पहुंचते हैं तो लूसीफर कहता है कि बड़ी ही दर्दनाक मौत मिली है इस लड़की को, हालांकि ऐसा होना तो नहीं चाहिए था लेकिन तुम लोग पता लगा लोगे। क्लोई कहती है कि तुम्हें आगे देखना चाहिए। इसके बाद जब बॉडी को पलटा जाता है तो लूसीफर देखता है कि उसके बैग पे लिखा था हेल लूसीफर।
ये चीज देख के तो डेविल का भी दिमाग खराब हो जाता है। वो प्रीस्ट थिएटर के अंदर आके लूसीफर को बुरा भला बोलने लगता है, लेकिन मैल्कम आके उस प्रीस्ट को वहां से बाहर निकाल देता है और लूसीफर के साथ में कुछ फ्रेंडली होने की कोशिश करता है। क्लोई देखती है कि उस लड़की के हाथ पे इम्प्लांट्स बने हुए थे। डैन वहां पे उस लड़की की डिटेल्स लेके आता है। इस लड़की का नाम था रोज और अब लूसीफर और क्लोई मिलने जाते हैं रोज के घर पे उनके फादर से मिलने। रोज के फादर क्लोई और लूसीफर से कहते हैं कि ये लड़की समझदार थी, लेकिन कभी भी ये खुद की कुर्बानी नहीं दे सकती है। इसके बाद में क्लोई को वहाँ एक सीक्रेट रूम मिलता है रोज के घर में, जो कि एक ऐसा रूम था जहाँ पे ब्लैक मैजिक से जुड़ी चीजें रखी हुई थी। इसी के साथ में ऐसी चीजें जो कि कुर्बानी देने के काम आती है। क्लोई को वहाँ एक बुक मिलती है जिसके ऊपर लिखा था फॉर क्रॉजॉन। लूसीफर बताता है कि इटालियन के अंदर इसे बोला जाता है डियरेस्ट या फिर दिल का टुकड़ा। हो सकता है कि ये रोज का बॉयफ्रेंड हो। इसके बाद में क्लोई के पास में डैन का कॉल आता है। डैन बताता है कि हमने उस लड़की को पकड़ा है जिसने रोज के ऊपर इम्प्लांट्स किए थे। वो लड़की बताती है कि रोज के साथ में उसको एक बॉयफ्रेंड भी आया था जिसके ऊपर खूब सारे टैटू बने हुए थे। यहाँ पे हम एक सीन देखते हैं कि बेसमेंट में मैल्कम को अमेनेडियल ने पकड़ लिया था और वो मैल्कम को गले से पकड़ के पूछता है कि तुमने आके मेरा काम क्यों नहीं किया। तो मैल्कम उसे बोलता है कि एंजल, मुझे तुम्हारे बारे में सब कुछ पता चल चुका है। तुम्हारे भाई लूसीफर ने मुझे बताया है कि एंजल्स कभी भी इंसानों को नहीं मार सकते हैं और इसी के साथ में मुझे लूसीफर ने हेल से लौटने का भी एक कॉइन दिया है। तुम्हारे पास अगर इससे कुछ अच्छी डील है तो मेरे पास आना, नहीं तो तब तक के लिए मैं लूसीफर की टीम में हूँ। यहाँ क्लोई पुलिस स्टेशन में बैठ के कुछ लेटर्स अरेंज कर रही थी जो कि उससे अरेंज नहीं हो पा रहे थे। लूसीफर जब उन लेटर्स को देखता है तो देखते ही बता देता है कि ये लिखा हुआ है फिली हरकस, जो कि लैटिन लैंग्वेज में लिखा हुआ था, जिसका मतलब था चिल्ड्रन ऑफ गोट, यानी कि बकरी का बच्चा। लूसीफर को इसी नाम से बुलाया जाता है। क्लोई जब इस चीज को इंटरनेट पे सर्च करती है तो उसे एक पेज मिलता है जो कि कल्ट के मेंबरशिप का था। ये लोग उसकी मेंबरशिप लेते हैं और उसी जगह पे पहुंच जाते हैं जहाँ का एड्रेस था। वहाँ पहुंचने के बाद में क्लोई लूसीफर को कहती है कि तुम मेरे साथ ऐसा बिहेव क्यों कर रहे हो? उस रात के बाद जिस रात मैंने तुम्हें कहा था कि तुम मेरे लिए इंपॉर्टेंट हो, तो लूसीफर क्लोई का मजाक उड़ा देता है और बोलता है कि तुम इतनी भी खास नहीं हो। जब ये लोग दरवाजे को नॉक नॉक करते हैं तो एक आदमी बाहर निकल के आता है, लेकिन ये पासवर्ड पूछता है। क्लोई स्टाइल मारते हुए फिली हरकस बोलती है, लेकिन तब भी वो आदमी इन्हें अंदर नहीं आने देता है। लूसीफर भी वहाँ पे कुछ दूसरी लैंग्वेजेस ट्राई करता है। फिर वो आदमी कहता है कि आज यहाँ पे प्राइवेट पार्टी चल रही है, पासवर्ड तो तुम्हारा ठीक है लेकिन तुम अंदर नहीं आ सकते। इसके बाद में वो इन दोनों की आईडी मांगता है तो लूसीफर कहता है कि क्लोई तुम प्लीज जाके मेरी आईडी कार में से ले आओ। क्लोई पीछे मुड़ी ही थी कि लूसीफर ने अपनी डेविल आईज उस आदमी को दिखाई और वो डर के मारे वहाँ से भाग गया। लूसीफर और क्लोई एक ऐसी जगह पे पहुंचते हैं जहाँ पे सभी लोगों ने ब्लैक ड्रेसेस पहन रखी थी और वहाँ पे बीच में खड़ा आदमी रोज को याद कर रहा था। तो लूसीफर और क्लोई कहते हैं कि ये लोग उसे मारने का जश्न नहीं मना रहे हैं, बल्कि ये लोग तो शोक मना रहे हैं रोज की डेथ का। लेकिन तभी वहाँ पे सभी लोग डेविल को याद करने लगते हैं और बोलते हैं कि आज हमें लूसीफर को इस जगह पे बुलाना ही है। और कुछ ही देर के अंदर एक बकरी का सर पहना आदमी अंदर पहुंचता है। ये चीज देख के लूसीफर सह नहीं पाता है और वो इन लोगों के बीच में पहुंच जाता है। लूसीफर वहाँ सभी लोगों को कहता है कि मैंने कभी तुम लोगों को नहीं कहा कि तुम किसी को जान से मारो, ना ही मैंने तुम्हें ये कहा कि कोई बुरे काम करो। लूसीफर का मतलब है बगावत करना। वहाँ पे सभी लोग लूसीफर को देख के अपना मानने लगे। उन्हें लगा कि ये लीडर हमारे लिए परफेक्ट है। ये सारा ड्रामा सुन के वहाँ से एक आदमी कहीं दूसरी तरफ चला गया। लूसीफर और क्लोई जब उसका पीछा करते करते कल्ट के ऑफिस में पहुंचते हैं तो उस आदमी से पूछा जाता है कि क्या तुमने ही रोज को मारा है? तो उस आदमी ने बोला कि मैं रोज को कैसे मार सकता हूँ, मुझे तो शक उसके पागल बॉयफ्रेंड पे है। लेकिन क्लोई को अभी भी डाउट था कि तुम्हारे हाथ में जो नाइफ है ये ही रोज के ऊपर बना था। तब वो आदमी बताता है कि ये एक टॉय नाइफ है और इसी के साथ में वो बताता है कि हमारे पास में ओरिजिनल भी है, मैं वो आपको दिखाता हूँ। जब वो आदमी ओरिजिनल नाइफ लेने के लिए जाता है तो वो अपनी जगह से मिसिंग था। इससे पता चलता है कि रोज का मर्डर तो इसी नाइफ से हुआ है जिसका इल्जाम यहाँ के लोगों पे डाला जा रहा है। क्लोई रोज के बॉयफ्रेंड का पता पूछती है। लूसीफर और क्लोई वहाँ पे खड़े होकर पेंटिंग्स देखते हैं, जहाँ पे क्लोई कहती है कि लूसीफर तुमने डेविल बनना इसीलिए चूज किया क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग और पावरफुल है। इसके साथ में वो ये भी कहती है कि एंजल ही एंजल को मार सकते हैं। और तभी लूसीफर को क्लिक होता है कि हो सकता है कि क्लोई एक एंजल हो, इसी कारण वो जब भी मेरे पास आती है तो मेरा ब्लड निकलने लगता है। यहाँ पे क्लोई को रोज के बॉयफ्रेंड का पता चलता है, यानी कि क्रोजोन का। इसका नाम था माइक कैरी। यहाँ पे मैजिकिन और अमेनिटील भी एक साथ थे, जहाँ पे अमेनिटील को लग रहा था कि मैं सिर्फ एक काम के लिए ही इस दुनिया में आया था और मैं ये काम भी पूरा नहीं कर पाया गॉड का। मैं वापस हेवन कैसे जा पाऊंगा जब तक कि मैं लूसीफर को हेल नहीं भेज दूं। मैजिकिन अमेनिटील को शांत करती है। यहाँ क्लोई और लूसीफर क्लोई के घर पे थे, जहाँ पे क्लोई लूसीफर को कह के जाती है कि ट्रिक्सी सो रही है और उसे उठाना मत। लेकिन लूसीफर हमेशा वही काम करता है जिसके लिए उसे मना किया गया है। वो ट्रिक्सी को नींद में से उठा देता है। ट्रिक्सी जब बाहर आके पूछती है कि आपने मुझे नींद से क्यों उठाया, तो लूसीफर ट्रिक्सी से पूछता है कि क्या तुम्हें गोद लिया गया है या तुमने कभी तुम्हारे मॉम के ऊपर कोई निशान देखा है या फिर उनके पास में कोई विंग्स हैं। तो ट्रिक्सी डेविल के साथ में डील करती है और इस बार ये चॉकलेट केक की नहीं बल्कि कैश डील थी। कैश लेने के बाद में ट्रिक्सी लूसीफर को बताती है कि एक मार्क तो है लेकिन वो किसी और का है। क्लोई आके बात क्लियर करती है कि वो मार्क मेरी मॉम के डॉग ने मुझे दिया है, यानी कि क्लोई को एक डॉग ने काटा था। इसके बाद में क्लोई लूसीफर को कहती है कि तुम्हें मना किया था ना कि ट्रिक्सी को मत उठाना, तो तुमने उसे क्यों उठाया। लूसीफर कहता है कि मुझे बस तुमसे एक छोटा सा काम है, मुझे तुम्हारी बैग देखनी है। लूसीफर जब क्लोई की बैग देखता है तो उसे कोई भी निशान नहीं मिलता है, ना ही कोई विंग्स का ना ही कोई दूसरा निशान। क्लोई कहती है कि मैं तुम्हारी बात समझ सकती हूँ कि तुम्हें जो निशान मिले हैं वो मुझे नहीं पता कि किस कारण हुए हैं। अब माइक कैरी की गाड़ी का जहाँ पता मिला था वहाँ पे डैन और मैल्कम पहुँचते हैं और इसी के साथ में क्लोई और लूसीफर भी। इन चारों को जब कुछ भी नहीं मिलता है कि तभी क्लोई के हाथ पे आके कुछ ब्लड की ड्रॉप्स गिरती है। ये लोग जब ऊपर देखते हैं तो माइक कैरी की बॉडी हवा में झूल रही थी।
ये लोग बॉडी को नीचे उतारते हैं। तब लूसीफर सोचता है कि ये तो टॉर्चर की हद हो चुकी है, मैंने इतना बुरा टॉर्चर काफी टाइम बाद देखा है। इसके बाद में क्लोई और डैन को वहाँ पे रखे कार्टून पे लिखा हुआ दिखता है मॉर्निंग स्टार, जिसका पूरा पूरा मतलब था लूसीफर से कनेक्ट होने का। क्लोई लूसीफर को कहती है कि अभी तुम अपने घर चले जाओ। लूसीफर इस बात से गुस्सा हो चुका था कि तुम सब लोग मुझे सस्पेक्ट मान रहे हो, जबकि मैं ऐसा कुछ भी नहीं कर रहा हूँ। हो सकता है कि तुम पूरे वर्ल्ड को मुझसे बचा रही हो। यहाँ लूसीफर को कुछ समझ नहीं आ रहा कि वो ये बात किससे करे। इसी कारण वो आधी रात को लिंडा के पास में जाता है और उसे सारी बात बताता है। यहाँ पे मैजिकीन ने जैसा कि लूसीफर से वादा किया था कि एमिनेडील को खत्म कर देगी, वो यही ट्राई करती है, लेकिन एमिनेडील उसे नींद में भी पकड़ लेता है। और अब एमिनेडील को पता चल चुका था कि मैजिकीन उसके साथ में चीट कर रही है। यहाँ लूसीफर वापस घर की तरफ जाने वाला था, लेकिन जो लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे उन्हीं में से प्रीस्ट निकल के आता है और लूसीफर को बुरा भला बोलने लगता है। वो बोलता है कि मैं जानता हूँ कि तुम ही डेविल हो। लूसीफर कहता है कि मैंने किसी को नहीं बोला है कि तुम बुरे काम करो और ना ही मैंने किसी को कोई सजा दी है। वो प्रीस्ट अभी भी चुप नहीं हुआ था, इसी कारण लूसीफर उसको गले से पकड़ के ऊपर उठा देता है। ये सारी चीजें कैप्चर भी हो रही थी। मैल्कम वहाँ पे पहुंचता है और सारा माहौल ठीक करता है। डैन भी क्लोई से बात करता है और उसे समझाता है कि वो जो मैसेज तुम्हें मिला था उसके बारे में हम बात कर सकते हैं। इधर यहाँ पुलिस स्टेशन में हर जगह यही न्यूज चल रही थी कि लूसीफर ने एक प्रीस्ट के ऊपर हाथ उठाया। इधर मैल्कम और लूसीफर साथ में बैठ के ड्रिंक कर रहे थे और मैल्कम फालतू की बकवासें कर रहा था कि तभी वहाँ पे लूसीफर मैल्कम के हाथ को देखता है जिसके ऊपर कुछ रेड कलर लगा था। लूसीफर कहता है कि तुम्हारे हाथों पे ये कलर कैसा है। मैल्कम कहता है कि वहाँ इन्वेस्टिगेशन करते हुए लग गया होगा। तो लूसीफर कहता है कि सभी ने वहाँ पे ग्लव्स पहन रखे थे, that means कि अब तक जितने भी मर्डर हुए हैं वो तुमने किए हैं। मैल्कम कहता है कि मतलब तुम समझ गए हो। और मैल्कम पागलों की जैसे हंसता हुआ बोलता है कि लूसीफर ये सब मैंने तुम्हारे लिए किया है ताकि तुम खुश हो जाओ। लूसीफर ये बात सुन के तो और ज्यादा भड़क जाता है और मैल्कम को मारने लगता है। और तभी मैल्कम लूसीफर को कहता है कि तुम मुझे हेल नहीं भेज सकते, मेरे पास में ये कॉइन है। लूसीफर मैल्कम को कहता है कि मैं तुम्हें हेल कभी नहीं भेजूंगा, बल्कि तुम्हारी जिंदगी हेल से भी बदतर बना दूंगा। और इसके बाद में अब एमेनेडील भी वहां पहुंच चुका था, जो कि लूसीफर को कहता है कि इससे क्या लड़ रहे हो, लड़ना है तो सीधा मुझसे लड़ो। और इसके बाद में हमें दिखाई जाती है एंजल और डेविल की फाइट। इन दोनों के मन में एक दूसरे को लेके बहुत ज्यादा गुस्सा भरा था। वहाँ पे सारी रखी हुई अच्छी चीजें एक के बाद एक टूटती जा रही थी और तब वहाँ पे मैजिकीन भी ये सारी चीजें सुन रही थी। और अब वो इन दोनों के सामने आके बोलती है कि तुम दोनों ने मेरा यूज किया है, तुम दोनों ने एक दूसरे के काम के लिए मुझे एक दूसरे के पास में भेजा। सारी लड़ाई खत्म होने के बाद में लूसीफर अपने लिए एक ड्रिंक बना रहा था और तभी क्लोई वहाँ पे आ जाती है। लूसीफर क्लोई से कहता है कि तुम्हें भी मुझे जो भी कहना है बोलती रहो, आज सभी मेरे साथ में कुछ बुरा ही कर रहे हैं। क्लोई वहाँ पे कुछ बोलती इससे पहले कि वो आगे बढ़ के कुछ देखती है और तब वो लूसीफर को हैंड्स अप करने के लिए कहती है। क्लोई अपने आंखों के सामने एक डेड बॉडी देखती है। ये डेड बॉडी प्रीस्ट की ही थी जिसके सर के ऊपर शूट किया गया था। अब भला लक्स के अंदर एक बॉडी मिलेगी और ऊपर से लूसीफर की ऐसी हालत, और इससे जस्ट पहले दो मर्डर भी हुए थे।
सीधा सीधा शक सब कुछ लूसीफर के ऊपर जा रहा था कि ये तीनों मर्डर लूसीफर ने किए हैं। इसी के साथ में ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। हम सभी लोगों ने मिलकर लूसीफर का सीजन स्टार्ट किया था, जहां पे हमने देखा था हेल का king Lucifer morning star earth पे अपने वेकेशंस मनाने के लिए आया था, जहां पे हमने हर एपिसोड के अंदर खूब सारे ट्विस्ट एंड टर्न्स देखे थे। इसी के साथ में डेविल, एंजल और गॉड से रिलेटेड स्टोरीज भी हमने देखी थी। और इसी के साथ में हम सभी लोग पहुंच चुके हैं एपिसोड 13 पे, जहां पे हमें खूब सारा सस्पेंस तो मिलेगा ही मिलेगा। इसी के साथ हमें सीजन 2 का मेन बेस भी मिल जाएगा कि सीजन 2 किससे रिलेटेड होने वाला है। तो चलिए बिना प्रतीक्षा कराए मैं आपको ले चलती हूँ लूसीफर the devil के पास में। यह एपिसोड वहीं पे शुरू होता है जहाँ पे हमने एपिसोड नंबर 12 खत्म किया था, यानी कि लूसीफर के सामने सारे पुलिस वाले और इसी के साथ में क्लोई, ये सभी लोग गन लेके खड़े थे। लूसीफर को किसी और से फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन जब क्लोई ने भी लूसीफर का बिलीव नहीं किया तो लूसीफर इस चीज से बहुत ज्यादा हर्ट हो चुका था। वो क्लोई को भी बुरा भला बोलता है कि तुम्हें ही अगर मुझ पे ट्रस्ट नहीं है तो मैं और तो किसी के बारे में सोच भी नहीं सकता। इस कारण वहां पे खड़े सारे पुलिस वालों को वो प्रवोक करने लगता है खुद को शूट करने के लिए। एक टाइम ऐसा आता है कि जब एक पुलिस वाले ने लूसीफर के ऊपर गन चला दी थी और इस मोमेंट पे क्लोई की ब्रीथ रुक चुकी थी, लेकिन हम देखते हैं कि वहां पे लूसीफर नहीं था, लूसीफर वहां से गायब हो चुका था। लूसीफर को बचाने वाला और कोई नहीं बल्कि उसका भाई अमेनेडील था, जो कि उसे बचा के एक टेरेस पे ले आया था। लेकिन लूसीफर अपने भाई से कहता है कि ये दुनिया बहुत बुरी है, मुझे लगा था कि यहाँ पे लोग मुझे समझते होंगे, लेकिन अब मुझे यहाँ एक पल भी नहीं रहना है, तुम मुझे अपने साथ वापस ले चलो। तुम यही चाहते थे ना कि मैं हेल चला जाऊं, तो अब यही ठीक है, मुझे यहाँ पे नहीं रुकना है। इसके बाद में सीन शिफ्ट होता है लूसीफर की लक्स में, जहाँ पे मैल्कम डैन से पूछता है कि लूसीफर कहाँ गया, उसका कोई अता पता है? तो डैन कहता है कि वो फरार है और उसके लिए वारंट निकल चुका है। वहाँ लक्स के अंदर जो एविडेंस कलेक्ट किए जा रहे थे उसी में से मैल्कम को डैगर मिलता है और ये डैगर था मेस का, यानी कि मेस का हेल में बना खंजर। यहाँ क्लोई डैन को कहती है कि मुझे शक है कि लूसीफर ने ये मर्डर नहीं किया है, मैं जितना लूसीफर को जानती हूँ वो एक बहुत जुनूनी आदमी है, वो किसी को इतनी आसान मौत नहीं दे सकता है। प्रीस्ट के सर पे सिर्फ एक गोली लगी है और ऐसी मौत लूसीफर कभी किसी को नहीं देगा। डैन वहाँ पे क्लोई को कहता है कि क्लोई मुझे तुमसे कोई बात करनी है, लेकिन मैं यहाँ पे तुमसे कोई बात नहीं कह सकता हूँ। यहाँ हमें फिर से सीन दिखाया जाता है उसी टेरेस पे जहाँ पे एमेनेडियल और लूसीफर बात कर रहे थे। लूसीफर एमेनेडियल को कहता है कि मुझे ले चलो अपने साथ में हेल, कि हम जाएंगे तो सही, लेकिन मुझसे एक बहुत बड़ी गलती हो चुकी है, मुझे मैल्कम को ये दूसरी लाइफ देनी ही नहीं चाहिए थी। वो अब खुद के लिमिट से ज्यादा बाहर आ चुका है और अब यहाँ पे सभी लोगों को मार रहा है। हमें जाने से पहले एक काम खत्म करना पड़ेगा जो कि हमें साथ मिलके करना पड़ेगा। और इसके बाद में एंजल और डेविल ब्रदर साथ थे। ये दोनों पहुंच जाते हैं एमेनाडील के ऑफिस में, वही फेक ऑफिस जो कि डॉक्टर केनन के नाम से एमेनाडील ने बनाया था। इसी टाइम पे लिंडा भी पहुंच जाती है। लूसीफर की शक्ल देखते ही वो एमेनाडील को कहती है कि तुम मेरे क्लाइंट्स क्यों चोरी कर रहे हो। और इसके बाद में हमें दिखाया जाता है कि डैन ने बहुत अच्छा खासा थप्पड़ खाया था क्लोई से, ये बात छुपाने के लिए कि पल्मेटो स्ट्रीट पे उस दिन गोली डैन ने चलाई थी। और अब तक क्लोई को जो पागल माना जा रहा था, डैन ने ये चीज चलने दी थी। उसने किसी को नहीं बताया था कि क्लोई सच बोल रही है। क्लोई डैन को कहती है कि तुम अभी भी हर चीज सॉल्व कर सकते हो लूसीफर को इनोसेंट साबित करके। यहाँ पे हमें अगले सीन में दिखाया जाता है कि एमेनाडील और लूसीफर दोनों हेल्प लेने के लिए डॉक्टर लिंडा के सामने बैठे थे। यहाँ डॉक्टर लिंडा पहले ही गुस्से में थी कि तुम दोनों ने मुझसे झूठ बोला, पहली बात तो तुम दोनों आपस में ब्रदर्स नहीं लगते हो, दूसरी बात एमेनाडील कि तुमने मेरे साथ मेरे प्रोफेशन को लेके मजाक किया है, तुम मुझसे डॉक्टर बन के बातें करते रहे और लूसीफर के बारे में बात जानते रहे। और तभी वहाँ पे लूसीफर और एमेनाडील के बीच में भी आर्ग्यूमेंट्स होने लगते हैं। इसके बाद में फिर से लिंडा इन दोनों को अपनी पहचान के बारे में बताने लगती है और तुम लोग यहाँ पे कर क्या रहे हो। ये बात सुनते ही लूसीफर को एक चीज क्लिक होती है कि मैं जब 5 साल पहले एलए आया था तो सबसे पहले अपनी पहचान बदली थी और अगर वापस से किसी इंसान को पहचान बदलनी होगी तो मुझे पता है कि वो कहाँ जाएगा। अब यहाँ पे लक्स में अकेली मेज बैठ के ड्रिंक कर रही थी और क्लोई वहाँ पे मेज के पास पहुंचती है हेल्प के लिए। क्लोई मेज को कहती है कि लूसीफर ने किसी का भी मर्डर नहीं किया है, वो मैल्कम ने किया है। तो लूसीफर कहाँ है, अगर तुम्हें पता है तो मुझे बता दो। तो मेज कहती है कि अगर मुझे पता भी होता तो मैं तुम्हें कभी भी नहीं बताती। क्लोई कहती है कि लूसीफर इनोसेंट है, ये बात मुझे पता है, लेकिन अगर उसके हाथ में मैल्कम लग गया तो वो उसे मार देगा और इसी के कारण उसे जेल जाना पड़ेगा। ये बात सुन के मेज को लगता है कि शायद उसे क्लोई की हेल्प करनी चाहिए और इसी के बाद में अब ये दोनों निकल जाते हैं लूसीफर को ढूंढने। यहाँ पे लूसीफर को पता था कि अगर उसने अपनी पहचान चेंज करवाई है तो इस चीज का पता मैल्कम को भी होगा कि सही आदमी इस चीज के लिए कौन हो सकता है। लूसीफर किसी के फ्यूनरल के बीच में ही पहुंच जाता है और उस आदमी से बात करने लगता है जिसने उसकी पहचान चेंज की थी। वो उस आदमी से पूछता है कि क्या मैल्कम तुम्हारे पास में आया था? तो वो आदमी डर के मारे पहले तो कुछ भी नहीं कहता है, लेकिन लूसीफर जब उस फ्यूनरल में तमाशा करने लगता है तो वो आदमी बताता है कि मैल्कम यहाँ पे आया था, लेकिन उसके पास में इतने पैसे नहीं थे कि वो मुझे चुका सके, इसीलिए वो पैसों का अरेंजमेंट करने के लिए किसी टॉमी नाम के आदमी के पास गया है। यहाँ लूसीफर सोचता है कि टॉमी नाम के इस एली शहर में बहुत लोग होंगे, लेकिन मुझे इस चीज की हेल्प सिर्फ और सिर्फ एक आदमी कर सकता है जो कि है डैन। यहाँ पे क्लोई और मे सोचते हैं कि हमें मैल्कम के घर पे जाना चाहिए। जब ये लोग मैल्कम के घर पे पहुंचते हैं तो वहाँ पे हर एक सामान पैक पड़ा था और इसके बाद में इन दोनों के ऊपर शूटिंग होने लगती है। क्लोई कहती है कि हम LAPD से हैं, अपनी गन नीचे करो। शूटिंग इनके ऊपर मैल्कम नहीं बल्कि मैल्कम की वाइफ कर रही थी। क्लोई के पूछने पे मैल्कम की वाइफ बताती है कि जब से उसे दूसरी लाइफ मिली है तब से मैल्कम पागल हो गया है, मैं उसके साथ और नहीं रह सकती हूँ। आज भी वो मेरे पास में आके काफी सारे पैसे मांग रहा था। क्लोई उससे पूछती है कि मैल्कम तुम्हें कहाँ बता कर गया है? तो मैल्कम की वाइफ बताती है कि मुझे कुछ खास नहीं पता है, बस उसने यही बताया है कि वो बियर पीने के लिए जा रहा है।
यही बात क्लोई डैन को बताती है कि मैल्कम बियर पीने के लिए कहाँ जाता है, क्या तुम्हें ये बात मालूम है? डैन जैसे ही ये बात सुनता है तो उसके दिमाग में कुछ हिंट्स तो आते हैं कि मैल्कम बियर पीने के लिए किस आदमी के पास में गया होगा, लेकिन तब उसे ऑफिस में कोई दिखता है। जब वो अपने ऑफिस में आके देखता है तो सामने बैठे थे लूसीफर और एमेनेडील। डैन कहता है कि तुम दोनों यहाँ पे कैसे आए? लूसीफर तुम्हें प्रीस्ट की मर्डर के लिए ढूंढा जा रहा है। लूसीफर डैन से पूछता है कि मैं यहाँ पे इन बातों के लिए नहीं आया हूँ, तो मुझे बस ये बताओ कि मैल्कम कहाँ पे जाता है बियर पीने के लिए किसी टॉमी नाम के आदमी के पास में। और तभी डैन को क्लिक होता है कि यही बात अभी अभी क्लोई ने भी कही थी, यानी कि टॉमी वही इंसान है जो कि ड्रग डीलिंग करता है। डैन लूसीफर को एड्रेस तो नहीं बताता है, इसी कारण लूसीफर अपने आंखों का मैजिक डैन पे यूज करता है और डैन नहीं चाहते हुए भी टॉमी का सारा एड्रेस बता देता है। अगले ही सेकंड लूसीफर और एमेनेडील डैन की आंखों के सामने से गायब हो चुके थे। यहाँ पे डैन क्लोई को बताता है कि लूसीफर मैल्कम के पीछे निकल चुका है। यहाँ पे हमें सीन दिखाया जाता है टॉमी का। ये एक ड्रग डीलर था जिससे कि मैल्कम पैसे लेने के लिए आया था। मैल्कम वहाँ पे बोलता है कि मैं तुम्हारे पास में माल लेके आया हूँ, that means drug की डीलिंग करने। वहाँ पे टॉमी अपने कैमरा के अंदर देखता है और उसे पता चलता है कि बाहर उसके सिक्योरिटी गार्ड्स मर चुके हैं, इसी कारण वो अपने पास में खड़े सिक्योरिटी गार्ड्स को बाहर भेजता है। तभी मैल्कम वहाँ पे टॉमी को गन पॉइंट पे ले लेता है और उसे कहता है कि सारे पैसे बैग में डालो। यहाँ हम देखते हैं कि एंजल और डेविल ब्रदर पहुंच चुके थे एक टीम बना के टॉमी के गोडाउन में, जहाँ पे सामने बहुत सारे लोग खड़े थे गन्स लेके। लूसीफर और एमेनेडील अभी भी सोच रहे थे कि क्या हमें हमारा गेम खेलना चाहिए, यानी कि अगर हम यहाँ पे टाइम रोक देते हैं तो इसमें कोई मजा नहीं है, तो चलो इन लोगों के साथ में थोड़ा खेल लिया जाए। ये दोनों जैसे ही आगे बढ़ते हैं कि सभी लोग इनके ऊपर शूटिंग करना स्टार्ट कर देते हैं, लेकिन एंजल और डेविल को मार कोई भी नहीं सकता है। ये दोनों वहाँ पे एक के बाद एक सबको हरा देते हैं और इसके बाद में अलग अलग मैल्कम को ढूंढने निकलते हैं। एमेनेडील के सामने अब खड़ा था मैल्कम। एमेनेडील को सोचने का कुछ टाइम भी नहीं मिला कि तभी वहाँ पे मैल्कम ने अपने हाथ में रखा डीमन डैगर, यानी कि डीमन डैगर से एमेनेडील के ऊपर अटैक कर दिया था। इस खंजर से एंजल्स को भी मारा जा सकता था, इसी कारण एमेनेडील से खूब सारा खून निकलने लगता है। लूसीफर भी इसी जगह पे पहुंच चुका था। वो मैल्कम के पीछे भागता लेकिन अपने भाई को छोड़ के कहीं नहीं जा सकता था। और तभी वहाँ पे मेज भी पहुंच गई थी। मेज लूसीफर को कहती है कि तुम जाके मैल्कम को पकड़ो, मैं एमेनेडील को संभाल लूंगी। अब मैल्कम को लूसीफर से कोई भी नहीं बचा सकता था, लेकिन तभी वहाँ पे लूसीफर के सामने क्लोई आ चुकी थी। लूसीफर कहता है क्लोई को कि मैंने वो मर्डर नहीं किया है और यहाँ पे मैं मैल्कम को पकड़ने आया हूँ। तो क्लोई कहती है कि ये बात मुझे पता है कि तुमने मर्डर नहीं किया है, तो चलो हम दोनों ही मिलके उसे पकड़ते हैं। यहाँ पे मैल्कम का बैग छूट गया था और वो खुद वहाँ से भाग गया था। क्लोई ने उसका पैसों से भरा बैग उठा लिया। अब यहाँ पे इन दोनों के सामने डैन आया था और इन दोनों को बोलता है कि मुझे तुम्हें कुछ बताना है, मुझे कुछ मिला है। यहाँ नेक्स्ट सीन शिफ्ट होता है लूसीफर के घर पे, जहाँ एमेनेडील बहुत बुरी तरीके से घायल था। तभी मेज अपने पास में से एक एंजल फेदर निकालती है। ये फेदर लूसीफर का था। आप सभी लोगों को याद होगा कि लूसीफर ने अपने एंजल विंग्स जला दिए थे, लेकिन मेज ने एक फेदर अभी भी बचा रखा था। ये फेदर इतना पावरफुल था कि किसी की वुंड्स भी ठीक कर सकता है। और इसके बाद मेज एमेनेडील को बताती है कि ये फेदर मैंने इसलिए रख रखा था ताकि मैं हेल जा सकूं, लेकिन ये मैं अभी तुम पे यूज करने वाली हूँ। और इसके बाद में मेज एंजल फेदर रख देती है एमेनेडील की वुंड पे और वहाँ पे काफी तेज रोशनी आने लगती है। यहाँ पे हम देखते हैं कि क्लोई और डैन मिलकर लूसीफर को पुलिस स्टेशन ले आए थे, लेकिन वहाँ पे जाते ही डैन सरेंडर कर देता है। पुलिस वालों को बोलता है कि जिस गन से प्रीस्ट को मारा गया है वो गन मैंने ही चुराई थी और मैंने चुरा के मैल्कम को दी थी। ये कन्फेशन सुनने के बाद में लूसीफर डैन की काफी ज्यादा रेस्पेक्ट करने लगा था कि इतना बड़ा कन्फेशन करना कोई आसान बात नहीं है। वहां से डैन को अरेस्ट कर लिया गया था। क्लोई के पास एक कॉल आता है जो कि ट्रिक्सी का था, लेकिन वो कॉल ट्रिक्सी ने नहीं बल्कि मैल्कम ने किया था। मैल्कम ने ट्रिक्सी को किडनैप कर लिया था और वो क्लोई को कहता है कि तुम्हारे पास मेरी चीज पड़ी है जो कि मुझे अकेली ला के दे दो, और अगर किसी और को साथ में लेके आई तो फिर ट्रिक्सी भी तुम्हें नहीं मिल पाएगी। क्लोई एविडेंस रूम के अंदर से जाके वही पैसों से भरा बैग ले आती है और वहाँ से अकेली ही चल देती है। लेकिन लूसीफर यहाँ पे कुछ हंसी मजाक करके क्लोई को रोक लेता है और चीजें पूछने की कोशिश भी करता है। क्लोई कहती है कि मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है मेरी बेटी को बचाने के लिए, अगर तुम साथ गए तो वो ट्रिक्सी को नुकसान पहुंचा देगा, तो मुझे प्रॉमिस करो कि मेरे साथ नहीं चलोगे। और इसके बाद हमें सीन दिखाया जाता है जहाँ पे क्लोई उस एड्रेस पे पहुंचती है जहाँ पे मैल्कम ने उससे बुलाया था। मैल्कम कहता है कि मेरे पैसे कहाँ पे है। क्लोई कहती है कि पहले ट्रिक्सी को भेजो। गन्स लेने के बाद में मैल्कम ट्रिक्सी को भेज देता है और क्लोई कहती है कि कार के डिक्की के अंदर पैसे रखे हैं। क्लोई वहाँ पे ट्रिक्सी को कहती है कि हम दोनों एक गेम खेलेंगे बेटा, मैं तुम्हें जब तक नहीं बुलाती हूँ तुम तब तक बाहर मत निकलना और ऐसी जगह पे छुपना ताकि तुम्हें कोई भी ढूंढ ना सके। ट्रिक्सी के जाने के बाद में मैल्कम क्लोई को गन पॉइंट पे ले लेता है और बोलता है कि तुम क्लोई बहुत अच्छी हो, लेकिन मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ सकता। और तभी मैल्कम के पास में एक रॉकेट आके गिरता है जिसके ऊपर डेविल फेस बना था। यहाँ पे पहुंच चुका था लूसीफर। लूसीफर को लगा था कि वो अपने आंखों की मैजिक से मैनिपुलेट कर सकता है। मैल्कम जब लूसीफर की आंखों में देख के बोलने लगता है तो हमें लगता है कि मैल्कम मैनिपुलेट हो चुका है, लेकिन असल में जैसे ही लूसीफर मैल्कम के पास में आता है मैल्कम वहाँ पे गन चला देता है और लूसीफर के आसपास क्लोई होने से हम सभी को पता है कि ये डेविल कमजोर पड़ जाता है और यहाँ लूसीफर को गन लगने के कारण असलियत में उसे चोट लग चुकी थी। यहाँ लूसीफर अपनी आखिरी सांसें गिन रहा था और मैल्कम कहता है कि मैं तुम सब लोगों से ऊपर हूँ, अगर मुझे कुछ हो भी जाएगा तो ये तुम्हारा कॉइन मेरे बहुत काम आएगा। और इसके बाद में मैल्कम लूसीफर को कहता है कि तुम अकेले नहीं मरोगे, तुम्हारे पीछे पीछे मैं क्लोई को भी भेज रहा हूँ। इसके बाद में मैल्कम क्लोई को ढूंढने लग जाता है। लूसीफर अपने आखिरी वर्ड्स बोल रहा था। लूसीफर कहता है कि डैड यानी कि गॉड, आप जैसा कहेंगे मैं वैसा करूंगा, आप जो कहेंगे मैं वो ही काम करूंगा, मैं एक अच्छा बेटा बन के दिखाऊंगा, आप बस प्लीज मुझ पे एक एहसान कर दीजिए, आप क्लोई को बचा लीजिए। ये कहने के बाद में लूसीफर ने वहीं अपनी सांसें रोक दी थी। इसके बाद में हम देखते हैं कि लूसीफर पहुंच चुका था हेल में। इस सीजन में हमने स्टार्टिंग में हेल देखा था और उसके बाद में हमने आज हेल देखा है। इन काली दीवारों के अंदर काफी सारी सोल्स बंद थी। और इसके बाद में लूसीफर एक ऐसे दरवाजे को देखता है जो कि टूटा हुआ था, जिसके अंदर में से एक सोल भाग चुकी थी। और अगले ही सेकंड लूसीफर वापस जिंदा हो जाता है और अपनी इसी बॉडी में फिर से आ जाता है। जिंदा होने के बाद वो सबसे पहले मैल्कम के पास में जाता है। जब मैल्कम लूसीफर को देखता है तो उसके होश उड़ चुके थे। मैल्कम फिर से लूसीफर को शूट करने ही वाला था, लेकिन इस बार क्लोई पीछे ही खड़ी थी और इसके बाद में क्लोई ने बिना सोचे समझे मैल्कम को शूट कर दिया। मैल्कम कहता है कि मेरे पास में वो कॉइन है, मैं फिर से वापस आ जाऊंगा। लूसीफर वो कॉइन दिखा के मैल्कम को बोलता है कि इसका सिर्फ एक बार यूज हो सकता है और इस बार तो ऊपर वाला भी चाहता है कि मैं यहीं रहूं। That means God ने वापस से लूसीफर को अर्थ पे भेज दिया था। आखिर गॉड ने ऐसा क्यों किया, इसके बारे में मैं आपको आगे बताती हूँ। लूसीफर के पास में जो हेल का कॉइन था अब वो भी मैल्कम के कोई काम नहीं आया और मैल्कम यहीं पे खत्म हो चुका था। क्लोई लूसीफर को कहती है कि मैंने तुम्हें मेरे पीछे आने के लिए मना किया था ना, तो लूसीफर कहता है कि तुमने मुझे साथ आने के लिए मना किया था, पीछे आने के लिए मना नहीं किया था। यहाँ पे एमेनेडील को जब होश आता है तो उसके सामने लूसीफर ड्रिंक्स बना रहा था। एमेनेडील कहता है कि हमें मैल्कम को पकड़ने जाना है, तो लूसीफर कहता है कि उसे अपनी जगह भेज दिया गया है और इसी के साथ में मुझे गोली भी लगी थी, मैं हेल जाके आया और मैंने आज डैड से बात की, हेल से एक कैदी फरार है। ये कह के एमेनेडील लूसीफर को कहता है कि तुम बहुत डरे हुए लग रहे हो भाई, आखिर बात क्या है, हेल से कौन भाग गया है? और इसके बाद में लूसीफर कहता है कि मैंने डैड से एक एहसान मांगा था, मैंने मेरी जान के बदले में कहा था कि क्लोई को बस बचा लेना और हेल से जो भागा है वो है हमारी मॉम। अब मैं आपको इसके बारे में कुछ डिटेल से बताती हूँ। लूसीफर ने अपने डैड यानी कि गॉड से जो एहसान मांगा था, इसके बदले में गॉड ने लूसीफर को हेल में नहीं रोका, बल्कि जब गॉड को पता चला कि उनका एक कैदी जो कि हेल से फरार है, लूसीफर को उसे ढूंढने के लिए भेजा गया वापस से अर्थ पे। और यही हमारे सीजन 2 का मेन बेस है, यानी कि जो फरार हुआ है वो और कोई नहीं एंजल और डेविल की मॉम है, यानी कि गॉड मदर। और इसी के साथ गाइस हम लोगों का ये एपिसोड नंबर 13 यहीं पे खत्म होता है। और सीजन 2 में क्या होगा ये तो हमें सीजन 2 के एपिसोड शुरू करने पे ही पता चलेगा। गाइस आप सभी से मैं कुछ बात करना चाहती हूँ। पहली बात तो ये कि लूसीफर सीजन खत्म होने के बाद में अब मनी हाइस्ट फैंस का टाइम है, यानी कि अब मेरे ब्रदर यानी कि Hitesh Nagar आप लोगों के लिए मनी हाइस्ट का सेकेंड सीजन स्टार्ट करने वाले हैं। लेकिन लूसीफर फैंस आप लोग बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा, हम लोग कोशिश करेंगे कि लूसीफर सीजन भी साथ में ही चालू रहे। लेकिन मुझे आप लोगों से कुछ चीज पूछनी है। आप सभी लोगों में से कुछ लोग चाहते थे कि ये सीजन Hitesh Nagar ही कंटिन्यू करे, तो आप लोग बता दीजिएगा कि ये सीजन कौन कंटिन्यू करे। आप लोग Hitesh Nagar की वॉइस में ये कंटिन्यू देखना चाहते हैं या मेरी वॉइस में? आप जैसा भी हमें बताएंगे हम लोग उसी के अकॉर्डिंग आगे कंटिन्यू कर पाएंगे। अगर आप लोग मुझे देखना चाहते हैं तो मैं आप सब लोगों के लिए जरूर सेकेंड सीजन भी ले आऊंगी। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट सीजन में, तब तक के लिए टाटा।